हलो दोस्तों मैं उसूरज और स्वाग करता हूँ आपका आपके अपने चैनल देशी पड़ा कुपे आपने थमनल देखा होगा हम इस वीडियो में कबर करने वाले हैं इससे पहले हमने वन वर्ट सप्ट्यूशन किया इससे पहले हमने इडियम और फ्रेजिस की और उसके बाद आप लोगों की जो है कमेंट्स की बाढ़ा आ गई कि सब साइनो करवा दो और एंटो करवा दो क्योंकि एक्जाम में कुश्चन्स आ रहे हैं और जो भी मैंने आपको वन वर्ट सप्ट्यूशन करवा हैं उससे भी कुश्चन्स आ रहे हैं एक्जाम में सीजियल के और इडियम से तो डेफिनेटली आ ही रहे हैं तो इसलिए जो है आपकी बातों पे गौर रखते हुए मैं ये वीडियो बनाने जा रहा हूँ जो की पूरी जो है 4-34 synonyms और antonyms की होने वाली है और ये पूरी की पूरी black book से है तो अगर आपके पास black book है तो आप उसको खोल ले और मैं जैसे जैसे पढ़ा रहा हूँ बस वैसा है आप पढ़ लें आपको ये सारे words जो है याद हो जाएंगे आपकी मुठ़्ी में हो जाएंगे सारे के सारे words तो और एक बात अगर आपको जो है मैं गलत यूज करूँगा परनेंसेशन गलत पढ़ूँगा तो वह आपके लिए नहीं है बस यह है कि आपको एक्जाम बस पास करना है उनके लिए है तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को फर्स जो वर्ड है हमारा है candidate, candidate का मतलब होता है असपस्ट या फिर निसकपट होना, मैं सच्चा होना, आप बोल सकते हो कि बहुत ज़्याला क्या होना, सच्चा होना, ओनेस्ट होना, फ्रैंक होना, तो उसको हम कहते हैं candidate, याद करने का तरीका क्या है देखे, कि candidate चाहे किसी party का हो, मैं उसी को vote दूँगा, जो क्या होगा, सच्चा होगा, honest होगा, frank होगा, उसी को दूँगा मैं vote चाहे किसी भी party का हो, तो candidate का मतलब होता है सच्चा, ठीक है, honest, frank, और forthright, right है right का मतलब भी आपको इध्यान में आकना है, right का मतलब सही होता है, तो इसका synonyms हो गया है बाकि इसके Antonin's पर आप फोकस करेंगे तो वो भी आपको याद हो जाएंगे देखिएगा जैसे Devious ठीक है Devious में एक वड़ा रहा है Devil ठीक है D-E-V-I तो Devil का मतलब क्या होता है बुरा वैक्ती अब बुरा वैक्ती सच्चा तो हो नहीं सकता तो इस तरह से आपको यह याद रहेगा Devious Cunning Cunning का मतलब धूर्थ होता है पता होगा आपने Cunning Fox कहानी पड़ी होगी एक धूर्थ लोंबडी तो उसी को Cunning बोलता है Artful Artful का मतलब भी चालाक होता है बिल्कुल Art जिसमें बहुत सारी जो है चालाकियां हो Art हो Deceitful Deceitful का मतलब भी धोके बाज होता है Deceitful से याद रखेंगे Deceitful से यह वर्ड बना है Deceitful Blunt का मतलब भी होता है धूर्थ और Byast का मतलब भी होता है Kutil होना तीक है जिसका दो अर्थ निकलेगा वो निस्कपट कैसे हो सकता है तो ये भी इसका क्या हो जाएगा आपोजिट वर्ट हो जाएगा तो candidate मिन सच्चा और candidate के syndrome से हो जाएगे frank, honest, forthright और इस cantonance हो जाएगे artful, deceitful, blunt, devious, cunning, biased इस तरह से next वर्ट देखेंगे है baron, baron का मतलब होता है बंजर भूमी तो आप इसको याद करेंगे बिना रेन बिना रेन के बंजर हो जाएगी बंजर हो जाएगी और प्रोडटिव हो जाएगी प्रोड़क्टिव का मतलब जो कुछ उतपन कर सके उन्पर्ड़क्टिव इसका क्या हो जाएगा synonyms हो जाएगा ठीक है unproductive यानि कि कहीं पे भी अगर बिना rain के कोई भी जमीन जो है क्या हो जाएगी unproductive हो जाएगी infertile हो जाएगी और desolate हो जाएगी ठीक है infertile appositive fertile का fertile fertility का मतलब उपजाओ होता है इसका एंट्वर्ण बनेगा fertile fertile का मतलब क्या तो उपजाओ होना fertility होना next word देखेंगे हमारा है genuine genuine का मतलब होता है वास्तविक यानि की सच्चा real तो देखें क्या है बड़ा ही genuine बंदा है यह आसान सा word है आलाकि इसकी ट्रिक बनाने की जरुवत ही नहीं पड़ी ही मुझे genuine बंदा है बहुत जादा क्या है genuine मंदा है मिंस बहुत जादा सच्चा है वास्तविक है genuine है तो original right answer है इसका synonyms authentic होता है authentication अबता sign लगता है वहाँ पर मोहर लगता है तो authentication हो गया और real रियल का मतलब आपको पता है यह सच्चा होता है बागि इसके पुलिस वालों को जो है नदी में एक संदिग्द डूबी वी लास मिली है तो क्या संदिग्द है तो dubious और fake और spurious सब के हम trick देखेंगे क्योंकि सारे वर्ड जो है घुल मिलके आये हैं है अभी कोई वर्ड अगर option में है जैसे देखिए कि dubious अभी option में है तो आगे पर भी हम इसके trick देखेंगे तो इस तरह ते बार बर जितने भी word repeat होंगे न वो हमें याद होते चले जाएंगे सारे नेक्स देखेंगे insolent insolent का मतलब होता है असब्भे टीक है insolent sound insult कैसा लग रहा है insolent कैसा लग रहा insult लग रहा insult insolent insult तो अगर आप किसी की insult करते हो तो यह बात सही नहीं है अगर आप किसी की insult करते हो असब्भे बोलते हो उसे असब्भे तरीके से तो यह सही बात नहीं है तो disrespectful, rude और bold इसका क्या हो जाएगा इसके जो opposite word हो जाएगा वो हो जाएगा humble, submissive देखें यह भी word आएगा आगे चलके word तो सब की trick हम देखने वाले हैं तो courteous का मतलब क्या होता है सब्भे होता है, submissive का मतलब बात मानने वाला सब्भे, mannerly का मतलब बिलकुल mannerly होना और humble humble का मतलब विनर्म होना सब इसके क्या है अपॉजिट है next देखेंगे, obscene, obscene का मतलब होता है असलील, टीक है तो इसके जो trick बनेगी वो बनेगी क्या obscene, keyword बनेगी इसकी obscene, तो movies में obscene बड़े ही असलील दिखाए जाते हैं, movies में obscene जो है बड़े ही असलील दिखाए जाते हैं और क्यूं दिखाया जाते हैं क्योंकि indecent हो गाए लोग क्या हो गाए लोग इन डिसेंट हो गाए इसलिए तो असलील दिखाया जाता है इसका सिन्म्स हो जाएगा अपसीन का और बाकी जो इसके अपॉजिट है जिसके decent decent clear distinct तो इसका मतलब होता है तो आपको याद रहें लेकिन अगर आपको इसका meaning नहीं पता है तो आप answer कैसे कर पाओगे तो आपको इस पर जादा focus करना है prudent का मतलब होता है विवेकी जिसमें विवेक हो जिसमें बुद्धी हो तो student से इसको relate करेंगे प्रुडेंट अस्टुडेंट तो अस्टुडेंट को कैसा होना चाहिए तो प्रुडेंट होना चाहिए तो अस्टुडेंट को विवेकी होना चाहिए प्रुडेंट होना चाहिए वाइस होना चाहिए कॉसस होना चाहिए और फ्रूगल होना चाहिए ठीक है फ्रूगल का देख से transparent, transparent का मतलब होता है पार दर्सी, जिसके पार हम देख सकते हैं, इसका जो synonym से जैसे lucid, अब जैसे दोखो, lucid आ रहा न, option में, तो यह word आगे चलके main word बन जाएगा, यहाँ पर आएगा, तो वहाँ पर हम इसके trick देखेंगे, और clear का मतलब होता है, transparent, यानि साफ साफ देखना, और opaque इसका क्या है, अपार दर्सी, तो वह pack है, कोई भी समान pack होता है, तो हम उसको देख पाते हैं, आर पार, नहीं देख पाते हैं, तो यह इसका opposite हो जाएगा, लेंगे transparent का मतलब क्या हो जाएगा, पार दर्सक, और इसका जो synonym से, जैसे देखो, lucid, तो low cid ने लो, cid ने सारा case ही क्या कर दिया, बिलकुल clear कर दिया, याद हो जाएगा आपको, next है, dubious, देखा, आ गया न, dubious, अभी हमारे option में आ रहा था है, dubious, लेकिन अभी देखो, main word बन क्या आ गया, तो हम याद करेंगे, इस है, dubious, तो local police ने बताया है, कि हमें नदी में एक संद the last मिली है, dubious, कहां, तो नदी में, और हमें doubt है, कि यह आपके बेटे का है, हमें doubt है, कि यह आपके क्या है, बेटे का है, तो dubious का मतलब होता है, क्या, doubtful, संदे, fishy, हम बोलता है न, something is fishy, मिन्स कुछ तो क्या है, गडबड है, कुछ तो घुटाला है, something is fishy, और बाकि जो इसक का मतलब होता है, निस्चीत होना, न, next है, persuade, persuade का मतलब होता है, राजी करना, keyword बनेगा pursue, ठीक है, pursue को आप पढ़ेंगे, purse, purse और add, purse और add, तो actor लोग add करके हमें क्या करते हैं, फुसलाते हैं, जो actors होते हैं, actors को तो पैसे मिलते हैं, add करने की, ठीक है, तो वो क्या करते हैं, पैसे में फुसलाते हैं, बहलाते हैं, अपनी मीठी-मीठी बातों में, ताकि हमारे purse से वो क्या कर सकें, पैसे निकाल सकें, है न, और हमें राजी कर सकें, वो product खरीदवाने के लिए, जिसका वो add कर रहे हैं, तो persuade का मतलब होता है, राजी करना, और cocks इसका क्या है, सिनोन से, तो अभी क्या मैंने बता है, क्यों मैं convince करते हैं, समझाते हैं, कि भाईया, यह add है, यह fair and lovely है, आप इसको लगाओगे, तो आप गोरे हो जाओगे, यह fair and handsome है, तो आप इसको लगाओगे, तो चमक जाओगे, तो वही है, कॉक्स और convince का सिनोन से, बाकि डिस्वेड, डि कीवर्ड बनेगा turbo, ठीक है, और bullet, दोनों तरीके से मैं आपको याद करूँगा, turbo, truck, ठीक है, turbo, आपने turbo truck देखा होगा, इस तरह का truck होता है, जो turbo truck होता है, तो turbo truck जब पास से गुजरता है, ठीक है, turbo truck, turbo truck जो है, वह जब पास से गुजरता है, तो बिलकुल असांती मजा देता है, जो है, पास से जो है, चलने की अवाज, उनके भोपू की अवाज, silencer, sound की अवाज, सब आती है, तो turbulent का मतलब असांत हो जाएगा, violent हो जाएगा, agitation हो जाएगा, बाके bullet से भी याद रखेंगा, B, U, L, E, N, T, bullet, ठीक है, तो जब bullet भी क्या होता है, सामने से जाता है, तो देखा होगा, आपने फट-फट-फट-फट की अवाज करते हो जाता है, तो बिल्कुल, violence एक दम फैला के जाता है, और violence और agitation जो है, इसका है, placid, calm, peaceful, सांतिपुन, इसका opposite word है, ठीक है, placid, calm, और peaceful, next है, abandon, abandon का मतलब होता है, छोड़ देना, त्याग देना, तो य भी देखियोगी, welcome, welcome में क्या होता है, कि ये जो RDX भाई होता है, last में क्या होता है, अच्छे कुमार और कैटरीना कैफ के कहने से, last में सारा कुछ छोड़ देते हैं, न, डॉन गिरी छोड़ देते हैं, ये मजनु भाई, और ये, जो भी है, वो भी छोड़ देते हैं, थी भाई, उदर इसे ये सब भी क्या है, छोड़ देते हैं, welcome टू में, welcome में, तो क्यूँ छोड़ देते हैं, क्यूद देन्गो छोड़ देते हैं, क्योंकि इन पे पुलिस वालों को सक हो गया था, कि गैर कानूनी काम करते हैं, तो इसे लिए इन्होंने छोड़ दिया, ADASS से आपने जो वेल्कम बैक मुवी देखियोगी उसमें क्या होता है लास्ट का सी में चल्ट होता है तो डेजर्ट में इस तां में याद रहे आपको Norma के रिटेन और सपोर्ट इसका क्या है अपोजिफ ये जिसका मतलब होता है बनाई रखना या पिर करते रहना नेध्ट पापा मुझे एक पैंसिल लागर के दे दिना पर पापा ने जो है मुझे क्या दे दिया और बंडल पैंसिल लागर के दे दिना बाकि मीगर इसका जो इसका स्युन्मविम से हुआ है Plentiful, Plentiful, Bountiful बहुत सारे सिनोनमें से हैं ठीक है Plentiful, Bountiful ये सब इसके सिनोनमें से है Abundant के बाकि Meager Meager का मतलब कम होता है Scars का मतलब भी कम होता है और Insufficient का मतलब भी कम होता है ये सब आसान से word है जैसे Scare, Insufficient, Meager आगे आएंगे सब वर्ड Next, Affluent Affluent का मतलब होता है धनी होना, किसे भी चीज में जैसे मान लोग कि Amir होना, Wealthy होना तो मैं से याद रखेंगे Fluent in English तो धनी लोग क्या है Fluent है, किसमें तो English में अब भोलेंगे, धनी लोग जैसे मान लोग कि Ambani जी है, तो Ambani जी को क्या है बहुत सारे विदेसी लोगों से मिलना पड़ता है वैपार करना पड़ता है तो जो है, अच्छे तरीके से Fluent English बोल लेते हैं तो Affluent का मतलब क्या हो जाएगा धनी, Prosperous और Wealthy तीक है, और Poor का मतलब गरीब यह Prosperous वर्ड जो है, वो आगे आएगा मेन वर्ड में, तो Prosperous का मतलब अभी ही बताता हूँ, Prosper ट्रिक बताता हूँ आपको, कि आजकल के टाइम में हर लोग जो है, Prosper एक दूसरे से, यानि कि Prosper का मतलब एक दूसरे से क्या बनना चाहते है धनी बनना चाहते है, तो इसका स्क्रिमन्स हो जाएगा Next है Apparent, Apparent का मतलब होता है स्पस्ट, और आप ऐसे याद रखेंगे इसको दो पार्ट में डिवाइट करेंगे आपके पैरेंट, दीक है आपके पैरेंट, तो आपके पैरेंट्स आपके पैरेंट्स आपको साफ साफ कहते है कि बेटा पढ़ ले, बेटा पढ़ ले वरना हमारे तरह ही क्या करते रहेगा तो भटकता रहेगा, तो हमारे पैरेंट्स हमें साफ साफ बोल देते हैं, तो Apparent का मतलब हो जाएगा स्पस्ट औब्यस हम बोलते हैं, औब्यसली यानि कि इसका सिर्मियम से और मैनिफेस्ट, मैनिफेस्ट का मतलब होता है यह भी मैंने आपको याद करवाया है या पिर अभी याद करो, कि मनी फस्ट, देगो भाई, मेरे लिए सबसे फस्ट क्या है? Money है, ना बाप बड़ा ना भईया सबसे बड़ा रूपैया मैं तुम्हें अस्पस्ट बोल देता हूं, मैं लिए क्या फस्ट है? तो money first है, तो money first है बाकि जो है, ambiguous मैंने पहले भी आपको याद करवाया है one word substitution में, जिसका दो अर्थ निकले, mb का मतलब भी दो होता है, गिवस का मतलब अर्थ होता है, तो जिसके दो अर्थ निकले, वह सपस्ट कैसे हो सकता है, तो अर्थ सपस्ट होगा, और hidden का मतलब, अर्थ सपस्ट छुपा हुआ, तो apparent याद रखेंगे, असपस्ट, नेक्सट कोर्स, कोर्स का मतलब होता है, खुरदरा या फिर असोधित, यह जिसमें जो है, सोध नहीं किया गया है, जैसा है, वैसा का तैसा, उसी को बोलते है, कोर्स, याद करेंगे ऐसे, कि कोर्स है, C-O-U-R-C-E, ऐसी, तो क्या होता है, कभी-कभी आप कोई कोर्स के लिए पूछते हैं, ट्यूसन में, तो क्या होता है, कि वहाँ से आवाज आती है, वहाँ से कोई आप से बोलता है, खुरदर ये आवाज में, जैसे आपने किसी ऑफिस में कॉल किया, और कहा कि भी-कोर्स कितने में मिलेगी, तो उदर से एदम गुसा वला आवाज आया, खुरद smoothly, rough का opposite क्या होता है, smoothly, gentle,娘emish snake, refined, याणि कि refined किया हुआ, संसोधित, तो याद रखे है, कोर्स का मतलब खुरदरा, Next Is Comments, Comments का मतलब होता है, आरम्ब करना, Come oranne, key word बनाएंगे, Come and and let's start a new business, Come, Suns, चलो बेटो, और सुरू करते है, क्या, नया business, तो comments का मतलब होता है आरंब करना, start करना, start, launch और initiate इसका क्या है synonym से, देखे कितने कितने easy जी दिये हुए, start, launch और initiate, बाकि जो opposite वट हो है conclude, close, terminate, terminate कर देना, खतम कर देना, next है diligent, diligent का मतलब होता है परिस्रमी, तो ऐसे याद रखेंगे Delhi और gent, तो Delhi जैसे बड़े सहरों में जा करके, gent क्या करते हैं, बहुत जदा hard work करते हैं, industry में काम करते हैं, और hard work करते हैं, तो इसका synonym जब बनेगा, वो बनेगा industrious, industry में काम करते हैं, दिल्ली में gent जाके, hard working तो हैं ही, बिलकुल, और acidus, acidus का मतलब ऐसे याद रखेंगे, कि 80 लोगों का काम, तीक है, 10 लोग क खकते भी नहीं हैं, तो यह सब इसके synonyms हो जाएंगे, और lazy का मतलब, I'll see, यह इसका opposite word हो जाएगा, next है, emerge, emerge का मतलब होता है, प्रकट होना, तो ऐसे याद रखेंगे, e-marg जी, ठीक है, marg, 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 marg बोलो, इनके सर जो काटते थे, जैसे इनका सर कट करके हटाते थे, तो फिर क्या होता था, कि फिर से यह सर आ जाता था, पता नहीं कैसे, है न, तो क्या है, तो वही लच्मन जी बोल रहे हैं, कि बार बार मरने के बाद भी रावन, appear कैसे हो जा रहा है, वीवी संजी, सब होता है, विद्वान वेक्ति, तो देखो, इसमें एक word है, अगर मैं E को हटा दूँ, यहां पर लिखो, rude, तो highly educated people जो होते हैं, यानि कि जो विद्वान वेक्ति होते हैं, उनमें थोड़ा सा rude पन आ जाता है, क्योंकि एहंकार हो जाती है, जब ग्यान आता है, तो एहंक लोगों से बड़ा rudely behave करते हैं, तो rude तरीके से बात करते हैं, तो erudite का मतलब क्या हो जाएगा, विद्वान वेक्ति, इतना आपने mind में कर लिया, not just, तो exam में easily आप कर क्या होगे, बाकि scholar, scholarly का मतलब विद्वान होता है, scholar, learn का मतलब विद्वान होगा, अन-scholarly इसका opposite हो ignorant का मतलब होता है, ज्यानी, अन-भिग्य, next हमारा impeccable, impeccable का मतलब होता है, तुरूटी हीन होना, यानि की, बोल सकते हों कि बिलकुल perfect होना, ठीक है, मतलब तुरूटी ना होना, उसमें तुरूटी हीन होना, तो ऐसे बोलेंगे, I am पक्का, impeccable, I am पक्का, तो मैंने पक्क होना, बिलकुल पक्का बनाया है, मैंने कोई भी गलती नहीं किया, मैत में, तो impeccable का मतलब हो जाएगा, तुरूटी हीन, यानि कि बिलकुल right बोल सकते हो, perfect बोल सकते है, flawless, faultless, और इसका जो अपोटिस जो जाएगा, वो होगा in exact, imperfect, flawed, मतलब असुद, तो इस तरह से इसकी synonums और internums अब याद रख सकते हैं, next है, lucid, lucid का मतलब होता है, अर्थ, असपस्ट, असपस्ट अर्थ का, यानि कि साफ साफ बोल सकते हो, आप इतना, सो जिन्दी आपको याद रखने की जरूद है नहीं, बस इतना याद रखो, कि low cid ने सारा case नहीं क्या कर दिया, साफ क तो याद हो जाएगा, आपको lucid का मतलब क्या, clear, और बाकी जो वर्ड है, इसके जिखो, जैसे, synonums में clear आपको याद रखना है, या बिल्कुल याद रहेगा, vague, vague का मतलब और स्पस्ट होगा, इसको गैसे याद रखेंगे, तो मेरे आँखों के सामने से, गाड़ी इतनी vague में निकली, कि मैं उसका जो number plate है, वो clear नहीं देख पाया, तो vague का मतलब क्या हो जाएगा, और स्पस्ट, confusing, आसान सा वर्ड है, next है, obstinate, obstinate का मतलब होता है, जिद्धी, keyword बनेगा, वो बस तीन, एट, तीन, चार पार्ट में डिवाइड करो, वो बस तीन, तीन, का मतलब ल लोहे खाता ही आया है क्या, वो बजपन से, टीन ही खाते आया है क्या, लोहा ही खाते आया है क्या, जो लोहा जैसा जिद्धी है वो, मतलब टीन जैसा जिद्धी है वो, तो याद हो जाएगा, आपको obstinate का मतलब क्या जिद्धी हो ना, और stubborn, stubborn का उन्दर synonym, ठीक है, stubborn, जो इसका sentence है जिसका मतलब होता है जिद्धी तो तू तो born से ही जिद्धी है तू क्या है जन से ही जिद्धी है बाकि flexible का मतलब होता है जो जिद्धी ना हो लचीला हो docile का मतलब भी विनर्म होता है जो do silently यह भी what आ गया आएगा कि वो हर काम क्या कर लेता है do silently तो भाईया विनर्म है तभी तो कर लेता है जिद्धी होता तो थोड़ी न करता next है amiable amiable का मतलब होता है मैत्रिपोर नियानि कि friendly तो ऐसे जाद रखेंगे am I able to your friendship क्या मैं तुम्हारे दोस्ती के लाइक हूँ am I able to your friendship तीन-चार बार आप इसको पढ़िएगा ऐसे तो यह अपने आप, आपके mind में set हो जाएगा amiable का मतलब मैत्रिपोर और friendly और hostile hostile का मतलब क्या दुस्मनी तो होस्तिल्ली कर दूँगा तुम्हारे होस्तिल्ली की तरह उड़ा दूँगा तुम्हारे दुस्मनी में हम ऐसे ही बोलते हैं amiable का मतलब मैत्री और hostile का मतलब दुस्मनी next है boy stress boy stress का मतलब होता है कुलाहल पूर्ण यानि कि बहुत ज़दा हल्ला होना याद करेंगे दो पार्ट में divide करेंगे boys terrace ठीक है boys terrace boys terrace तो boys जो है कहां जाकर के हल्ला कर रहे हैं तो terrace पे जाकर के party कर रहे हैं और party में खूब हल्ला कर रहे हैं कुलाहल मचा रहे हैं डीजे बजा रहे हैं तो boys को जब party करनी होती है तो वो terrace पे चले जाते हैं क्योंकि mom जो है room में allowed नहीं करेगी और वो song सुनते हैं, song बजाते हैं और dance करते हैं, दारू पीते हैं, हला मचाते हैं तो boisterous का मतलब कुला हालपूर, noisy और clamorous इसके synonyms हैं, clamorous पे याद रखेंगें, glamorous से कि जहां भी glamorous देखी नहीं, यानि सुन्दरता देखी नहीं, कि लड़के जो हैं अला करने लगते हैं काम का मुद्व सांत होता है, peaceful का मतलब भी सांत होता है, restaurant का मतलब भी सांत होता है इस सब आसान आसान से इसको एंटोनेम्स हैं, next is closer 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 आगर आपक्ता है ब्लैक सी तो बहुत जादा विसाल है, ज्याद रखेंगे, ज्याद से याद रखेंगे, ज्याद का अधर होता है, और ड्याद बहुत बड़ा बाकि जू वर्ड है, जैसे देखो, इंटॉनेंस में, की अस्माल, मिनिमल, और टाइनी, और टीनी, बहुत अस असान असान से वर्ड है जिसका मतब होता है छोटा अना क्लोजल के सब अपोजिट वर्ड हैं next है cordial cordial का मतब होता है दोस्ताना कीवर्ड ऐसे बनाएंगे करडाइल क्या करडाइल तो जब भी कोई प्रॉब्लम आती है तो हम सबसे पहले अपने friends के नंबर तो डाइल करते हैं क्या होता है कि जब भी कोई मुसीवत आती है या जब भी कुछ बताना होता है तो सबसे पहले किसका नंबर डाइल करते हैं तो cordial का मतब क्या होता है दोस्ताना friendly अभी हमने पढ़ा एमियेबल एमिकेबल यह इसके कहें तो यह देखो वार नहीं है वार नीचे वाले में होना चाहिए तो इसको जो है आप ignore मारेंगे वार को होस्ताइल का मतलब क्या हो जाएगा दुस्मनी पहले भी आपको याद करवाया नेच्ट है फुटाइल फुटाइल का मतलब होता है व्यर्थ व्यर्थ हो जाना याद कैसे करेंगे देखो यह सारे वर्ड जो है न वो वन वर्ड में भी आये हुए है घ्यान रखेगा आप लोग तो फूट जब भी कोई फूट जाती है जब भी कोई चीज क्या होती है फ यूजलेस हो जाता है क्योंकि आप फूटे वए ग्लास में तो पानी पी नहीं सकते तो यूजलेस इसका सिर्णम से बाकी है वर्डी प्रोडक्टिव फूट्फूल यूजफूल इसके एंट्वर्ण से है नेक्ट वर्ड हमारा इलसिट इलसिट का मतलब होता है अवैद य तो इलसिट का मतलब होता है अवैद काम तीक है याद रखेंगे लीगल काम अनलॉफूल काम और इसका पूजट हो जाएगा लॉफूल लीगल इक्टर लिबर्टी लिबर्टी का मतलब होता है आजादी श्वतंतरता तो बस आसान सा वर्ड़ है कि स्टेच्यू अप लिव बाकि जो इसके सीनल्म से वह है freedom और antonym से dependence यानि किसी पर depend होना slavery का मतलब गुलामी होता है slave से बनाए ये और bondage का मतलब होता है बंधन तो right answer जो है sorry इसका जो meaning है liberty का स्वतंता और जो जो सीनल्म से वह है freedom और जो antonym से वह है dependent slavery और bondage next is mitigate mitigate का मतलब होता है कम करना तो इसको याद करने का तरीका ऐसे है कि मिट्टी के गेट ठीक है मिट्टी के घर और गेट मिट्टी के घर और गेट क्या हो गए है तो आज कल बहुत कम होते जा रहे हैं यानि कि कम कर दिया है अभ लोगोंने बनाना अब लोग कैसे बनाते हैं तो आब लोग घर बनाते हैं concrete के इटो के मिट्टी के आप कम देखने को ही मिलते है जाद हो जाया आपको listen listen का मतलब कम करना reduce का मतलब भी कम करना बाकी alphaest है enhance enhance का मतलब बढ़ाना intensify करना increase करना तो सब का मतलब क्या होता है तिवृता ठीक है बढ़ाना तो ये इसका पॉजिट वर्ड है नेक्ट है मोरोज मोरोज का मतलब होता है उदास मोरोज का मतलब क्या होता है उदास होता है तो ऐसे याज रखेंगे मोर और रोज ठीक है more का मतलब मौर गया मतलब मर जाना रोज का मतलब रोज तो अगर कोई हमारा तीक है अगर कोई हमारा जाता है यानि कि मर जाता है अगर कोई हमारा मर जाता है तो हम रोज उसके लिए दुखी रहते हैं रहते हैं ना कोई अपना अगर मर जाता है मृतिव को प्राप्स हो जाता है तो हम रोज उसके लिए क्या रहते हैं तो उदास रहते हैं तो गुलुमी. गुलुमी का मतलब उदास कोई अगर आपको गुलाम बना करकर रखे सेड रहोगो इसका सीनोनिम से और इसका पॉजिट है जिसका मतलब होता है हस्मुक यानि कि खुस होना परनीसियस का मतलब होता है हानिकारक याद कैसे करेंगे प्रानी को थोड़ा दिर के लिए पढ़ेंगे प्रानी प्रानी का मतलब जीओ और अस तो जंगली प्रानी हमारे लिए क्या है हानिकारक है हमें क्या कर सकते हैं इंजर कर सकते हैं, dangerous है हमारे लिए और spiteful है हमारे लिए बाकि जिसको antonym से वो है beneficial, labda, kind का मतलब दया लूँ तो parnecious, याद रखेंगे parnecious का मतलब हानिका रख, next है reactify, reactify का मतलब होता है सुधारना, अगर मैं इसको correctify पढ़ो तो सिर्फ आगे में c o लगा दूँ, ठीक है c o r, तो यह क्या हो जाएगा correctify, क्या हो जाएगा correctify करना, सुधारना, ज्याद रखेंगे correctify का मतलब क्या, सुधारना, correctify, correct करना, amend, amend का मतलब हो, संसोजन करना, आपने amendment पढ़ा होगा, अना सम्मिधान के बारे में, constitution के amendment के बारे में, और falsify का मतलब होता है, असत्य बताना, यानि कि जूठा, इसका opposite word है, next है reprimand, reprimand का मतलब होता है, फटकार लगाना, किसी को डाट ना, तो याद करेंगे referee और man, referee, जो referee होता है गेम में, और man, तो जब player ने गलत तरीके से गेम खेला, तो referee ने क्या किया, referee man ने उसको डाट लगाई कि नहीं, आप ऐसे नहीं खेल सकते, आप इसको ऐसा heat नहीं कर सकते, तो reprimand का मतलब होता है, फटकार लगाना, डाट लगाना, बाकि जो इसके जो synonym से हैं, जैसे rebuke, rebuke का मतलब होता है, डाट ना, reproach का मतलब होता है, फटकार लगाना, reward का मतलब होता है, इसको इनाम देना, तारीफ करना, forgiveness, माफी दे देना, compliments, सब इसके जो हैं, अपोजिट वर्ड हैं, नेक्स्ट है, return, return का मतलब होता है, कठूर, ठिके, return का मतलब क्या हो जाता है, कठूर, तो tree का stem, ठीक है, step से याद रखना, stem का मतलब का होता है, तना, पेऑड के तनी की बात कर रहूं, आप picture में देख पार हो, यह क्या है, पेड का तना है, तो जग step होता है, आप इसको कुछ नह 씨 थोड होता है पेड का ना आप उसके फ्रूट को देखो गए तो फ्रूट भी थोड़ा प्रूड़ा थोक्त होता है पत्नियां भी Shepherd कठोर होता है तो stiff होता है तभी तो strictly झो का मतलब का मतलब का मतलब क्या होता है तो ढर्पोग होता है और बेव और कि न convert regica मतलब होता है सांत होना। फिक है तो ऐसे याद करेंगे कि ट्रेण दो तरीकform इसको याद Ooh वाल है एक तो ट्रेन से याद रखेंगे ठीक है कि ट्रेन से भी ट्रेन क्या होती है जब ट्रेन में रात में सब सो जाते हैं रिजर्वेशन बोगी में तो सब ट्रेन में पूरी सांती मत जाती है तो ऐसे भी याद करेंगे कि ट्रेन में जब कुल लोग सो जाते हैं ट्रेन में जब कुल लोग ट्रैंक्विल तो पूरी जो है ट्रेन सांत हो जाती है या पिर ऐसे याद रखेंगे टैंक फिल ट्रैंक्विल को हम पढ़ेंगे टैंक फिल अगर आप आर को हटा दे तो ऐसा लगेगा लिखा हुआ है टैंक फिल तो जब टैंक पूरी तरह से फिल हुआ रता है अवाई से अजब बंद करते हैं तो सान्этrue हो जाता है और इसके सिन्म से पीसफूल सान्ता का मतलब फूता है असान्त होना अस्टॉम गूंद तुफान याद रखेंables रहें are दिस्टर्ब और वाइलेंट अभी तुरंद मैंने याद करवाया आपको नेक्ट है विजलेंट का मतलब होता है सतर्क होना तो आप इसको याद रखेंगे बीजी लेन से ठीक है जब भी आप हाइवे पे यानि बीजी लेन में गाड़ी चलाएं तो आप सतर्क रहें जब भी आपकी रैस नम्ब केरलेस इन अटेंटिव इसका पोजिट वर्ड है ठीक है नेक्स्ट है हमारा अबस्टेन अबस्टेन का मतलब होता है परहेज करना और दूर रहना याद करेंगे अब्ज और टेन ठीक है अब्ज और तन दो पार्ट में डिवाइड करो एब्ज और टी कि यह आयन तन अगर आप अपने तन पे तन का मतलब बॉड़ी बॉड़ी पे अगर एब्ज देखना चाहते हो अगर आप अपने तन पे बॉड़ी पे सिक्स पैक एब्ज देखना चाहते हो तो आपको जो है फास्ट फूट से दूर रहना पड़ेगा परहेज करना होगा बाकि जो इसको synonym से वो है refrain और antonym जो है वो है indulge और pursue जिसका मतलब होता है लिप्थ होना next is absurd, absurd का मतलब होता है बेतु का keyword बनाएंगे ऐसे कि अब सरदर्द, absurd अब सरदर्द अब कोई आपके सामने बेतु का सवाल करेगा बेतु का बाते करेगा तो क्या होगा तो आपका सरद दुखने लगेगा तो absurd अब सरदर्द दुखने लगा है अब सरदर्द होने लगा है तुमारी बेतु की बातों को सुन करके ridiculous बातों को सुन करके और सेंसिबल का मतलब होता है समझदार रिजनेबल का मतलब होता है कोई ऐसी बात हो जो सही हो तो अब्जर्ट का है या पॉजिट वर्ड है कि अगर किसी लड़की का वर्ड ढूणने के लिए मैट्रिमोनियल साइट पे एड देने पड़ रहा है तो ये उसके लिए क्या है मिस्फॉर्चुन की बात है मिस्फॉर्चुन का मतलब दुर्भाग की बात है कि बताओ अब उसकी साधी नहीं हो पा रही तो अब क्या किया गया है लास्ट में तो मेट्रिमोनियल साइट पे जो है एड दिये गया है वर के लिए दुर्भाग की बात है तो अड़्वर्सिटी का मतलब क्या होता है विपती दुर्भाग्य मिस्फॉर्चुन और माईजरी बाकी जो है इसका प्रोस्पारटी यानि कि सम्रिद्धी हो इसको भी याद रखेंगे फ्लुएंट इंग्लिस मतलब जितने भी अमीर लोग है क्या है वो फ्लुएंट इंग्लिस है ना यानि कि बहुत अच्छी जो है धारपरवा अंग्रेजी बूल लेते हैं वेल्द रिच इसका क्या हो जाएगा और पावर्टी इसका क्या है दरि टीक है अजाइल में परती याद करेंगा ऐसे कि अगयल टीक है अगर मैं ऐसे पढ़ हो अगयल थो इतना जल्दी कैसे अगयल मतलब इतनी क्विकली कैसे आ गई तू उभी तु वहीं ती तुरंत आ गई तो याद हो जाएगा अजाईल का मतलब क्या फूरती ला तो एक्ट तो एक्टिव क्विक और निम्बल इसके सिनुनिम से हैं और लेदार जी कि इसका जो आपॉजिट है जिसका मतब होता है सुस्त तु तो दिन बर लेटा रहता है यह भी वर्ड जो है आगे में वर्ड की तरह आएगा चलिए आगे देखेंगे अमेचर अमेचर का मतब नौसि लिखिया होगा तो बिगिनर इसका जो है सिनुनिम से प्रोफेशनल इसका पॉजिट वर्ड है प्रोफेशनल का मतलब होता है परोपकारी याद ऐसे करेंगे हम कि बिनी बार बार मैंने आपको इसी तरह से यह वर्ड याद करवाया है पहले जो है आप इसका रूट वर्ड है और क्या है परोकारी है लोग की सहयता करती है काइंड है जंडर से तो आपॉजिटवर्ड इसका हो जाएगा मेल वालेंट मर्सीलेस अस्टिंगी जिसका मतलब होता है कंजूस निर्दई सब इसके क्या है अपोजिटवड यह सब है तो नैश्चल कोटल का मतलब होता है क्या नहीं करते वद नहीं करते और यह तो क्या है उपर से वानर है और वानरों की सबसे प्यारी चीज क्या होती है उनकी टेल होती है पूछ होती है तो आप इसी क्या कर दे इसमें आग लगा करके इसको छोटा कर दे ताकि वानर जो है दूसरे वानरों को मूह ना दिखा सके ओए ऐसा कौन कहता है तो ऐसा रावन का सैना पती कहता है। कर दे टेल कशोटी कर देर। तो तो फिर आवन बोलता है हाँ सब्सक्राइब करते कि लिए और किश्चमत्य थताना और फार्च ज। बर्डट रावन चुटलको zaw को सब्सक्राइब नेक्ट है डिमॉलिस डिमॉलिस आसान सावर्ड है डिमॉलिस का मतद द्वस्त करना होता है जैसे घर बगरा तोड़ी जाती है तो पम डिमॉलिस कहते हैं और यूपी के अस्ट्टोएंट से कौन अच्छी तरह जानता होगा है ना यूपी के बच्चों से जादा बेतर तो को क्या कर दिया गया तक कर दिया गया बाकि जो व investigative से वह है dismantle और प्यूरी कर देना सब इसके अच्छान के जाना होता है नेक्स देखेंगे DESPIRE DESPIRE का मतलब होता है देखो, निरासा क्या होता है? निरासा याद करने का तरीका ऐसे है कि जब-जब देश पर जब-जब देश पर भारी आकर्मन हुए है जब-जब देश पर बाहरी यानि कि abouter बाहरी लोगों ने आकर्मन किया तब तब हमारा देश जो है क्या हो गया निरास हो गया तब तब हम निरास ह Iya जब जब आपर से opposite है hope, hope का मतब आसा, next है eminent, eminent का मतब होता है परतिस्था, या फिर आप बोल सकते हो कि प्रक्यात, famous, परतिस्थित, तो इसको याद करेंगा हम direct ऐसे emi से, emi knit, emi और knit, तो आजकल क्या चला हुआ है, कौन सा rule famous हो रहा है आजकल, तो आजकल यह skim famous हो रही है, कि emi पर कोई सा भी phone ले करके जाएं, और इसमें knit चलाएं, यही चीज़ तो अभी आजकल क्या और यह famous हो रही है, famous से याद रखेंगे, क्या है, कि आजकल यही चीज famous हो रही है, कि emi पर क्या ले करके जाओ, फोन ले करके जाओ है ना और फूब खुल करके नेट चलाऊ तो अमिनेंट का मतलब होता है प्रतिष्ठा पॉप्लर इसके आप जो वाट है फैमज प्रोमिनेंट रीनॉर्ण और ऑप जू वाडिनरी जिसका मतलब साधारन होता है साधारन साधारन बाकी जो है इनिगमेटिक का मतलब होता है रहस्ते होना और इसको याद करने का तरीका ऐसे है कि इनिग में ठीक है इनिगमेटिक इनिगमेटिक इनिगमे तो याद रखेंगे इनिगमे कौन जीतेगा कौन हारेगा यह बड़ा क्या था mysterious था इतना ज़गा confusing हो गया इतना ज़गा puzzling हो match की पता ही नहीं चल रहता कौन जीते क्या और कौन हा रहेगा mysterious हो गया तो match, inning to enigmatic यह मतलब mysterious बागि जो whatever is plan, straightforward जिसका मतलब होता है साधा और सीधा sorry plane है, plan नहीं है plane next है हमारा eternal eternal का मतलब होता है क्या कि निरंतर याद करेंगे इसके ऐसे कि eater का मतलब खाने वाला याद रखेंगे हाला कि इसको मैंने देखो दो तरीके से मैंने आपको याद करवाया था कि जब यहीं पर यहीं पर है मैं जब से पैदा हूँ अंग्रेजों के जो माने के टनल बाकि अभी का जो ट्रिक है वो ध्यान से देखेगा कि eater और नाल इटर का मतलब अथि देखेए लूवर अपने साथ उस्साथ कुछ खाने कर्ने के लिए रहता है इसके से वह है perpetually'RE और जो यह यह अर्टो उप्डरिक का मतलब होता है बढहा चडा कर कहना या पर बढहा चला कर पर बोलना तो ऐसे याद रखेंगे की इग्जेक्ट रेट तो महिलाएं कभी भी अपने साड़ी की या फिर अपने ड्रेस की इग्जेक्ट रेट नहीं बताती है हम इसे करती है बढ़ा चड़ा करके बोलती है ताकि अगले को जो है जला सके है आपने देखा होगा पार्टीज वगएरा में महिलाएं जब ड्रेस पहन के जाती है साड़ी हो सूट हो लहंगा हो जब उन्ते कोई रेट पूछता है तो नाक चड़ा लेती है बोलती है यह तो बिलकुल नहीं है ना कि एक लाग का है दो लाग का है मतलब एक्जेक्ट रेट नहीं बताती है हमें तब बढ़ा चड़ा करक होता है ताकि अगले को जला सके तो एक्जेक्रेट का मतलब होता है बढ़ा चाहा करके कहना मैगनिफाई करके कहना मैगनिफाइं ग्लास क्या होता है तो वह भी बढ़ा दिता है चीजों को अंडर स्टेट का मतलब छोटा करना कंप्रिस का मतलब ही छोटा करना परदा डाल से हो जाएगा बाकि जो एंटोनिम से हो है common, unremarkable या फिर ordinary next is gloomy, gloomy का मतलब होता है उदास और keyword इसका बनाएंगे हम गुलामी तो अगर देखो अभी option में आया हो था gloomy मैंने आपको बताया था क्या आगे तो अगर आप किसी को गुलाम बना करके रखोगे अगर आप किसी को गुलाम बना करके रखोगे तो उदास ही रहेगा ना तो murky और dull इसका क्या है synonym से और bright radiant ये इसका क्या है तो opposite है दीपती मान जिसका मतलब होता है हमेसा दीपता चम की ला ने हार्मोनी का मतलब होता है तालमेल होना आपको वरडस रापी आप तबले में तालमेल होना बहुत जरूरी है, हार्मोनियम और तबले में तालमेल होना जरूरी है, क्योंकि आगे पीछे बज़ेंगे तो फिर मज़ा नहीं आएगा, तो तालमेल होना जरूरी है, उस तरह से याद रखेंगे, या फिर ऐसे याद रखेंगे, कि हारने के बाद म कि पीस का होता है कि सांटी कितनी सांती हो जाएगी उनके बीच विवाध ही नहीं होगा तो हार्मनी यानि हर इनसान के प beslweig आ जाये तो बाकि जो इसका इसका चौपना पट आ खाल सराइव को याद रखेंगा का स्ट्राइक चले हैं विवाद होता है याद कर लेका मतलब होता है बेश स्वाध लेना है तो आपको जो है उसको धीरे धीरे खाना होगा इतनी स्पीड में खाओगे तो उसका टेस्ट नहीं आएगा ठीक है बोलते बोलते बिल्कुल गला बैठ जाता है तो देखिए क्या है ट्रिक से आपने याद के लिए बाकी देश्ट के वर्ड है ब्लांड का मतलब होत इंट्रेपिट का मतलब होता है निडर याद करेंगे इने ट्रैप इनको ट्रैप ट्रैप का मतलब जाल होता है तो इनको ट्रैप तो निडर लोग को ट्रैप में आप नहीं फसाकता है जो निडर होते हैं जो सासी होते हैं बॉल्ड होते हैं फियरलेस होते हैं गैलंट होते हैं उनको आप जो हैट की नहीं फजा सकते के हैं सकते हैं यह आद यह हैं को याद होगा गयांट यह वार्ड से को मिलता है जो त्बाकी बाकि जो इसके अपोजिट वर्ड है जैसे कावाडली डर्पोक मीक का मतलब भी डर्पोक होता है नख्ट है इन्विंसिबल अजिय जिसको जीता नहीं जा सकता जेय है इनको हराया नहीं जा सकता तो वही हो गया जो इसके स्टेम्ण से जैसे अनासे अन्बिटेबल और इसके जो ऑपोजिट वर्ट है जो है यह वल्नरीबल powerless इसका opposite word है next हमारा है Jubilis a Jupiter figlio sweet levels याद करेंगे जूबली से याद करेंगे जूबली से कि वो तोनों पति पत् reproductive अपनी golden जूबली वे बहूत ज्याद Daar Hog Dalot का हम जाएगा aschiaetic degrees happy और opposite word हो Walker जाएगा सौरो सौरो का मतलब दुख होता है डिप्रेस का मतलब उदासी दुख यह सब इसके अपोजिटर वर्ट हो जाएंगे next lament lament का मतलब होता है उदास होना विलाप करना याद करेंगा मैं अएसे मोर हम पहले याद कर चुके है यह नि मरने से कोई क्या होगा उदास होगा लेकिन यहां पर lament आया हुआ हुआ तो lament मैं ऐसे वर्ट देखेंगा अगर l को मैं हटा दू ठीक है l को मैं क्या कर दूँ हटा मतलब क्या होता है विलाब करना क्या करना विलाब करते हैं है न बोलते हैं आमीन तो लेमंड का मतलब याद रखेगा विलाप करना और पाकि जो दूसरा ट्रिक है वो है क्या लेम और मैंन म्मान कमतलना यो लंब व्यक्ति है को देख लेमिंट का मतलब होता है. छुपा हुआ. ऐसे याद करेंगा लेट और अंत. दो पारण में divided करो गें. लेट का मतलब देर और अंत का मतलब last to जब हम कभी class में बचपन में जब हम class में पढ़ते थे, तो जब भी हम कभी class में लेट पहुचते थे, तो क्या होता था कि teacher के डांट के वजह से हैं जैसे हम आलों कि कल हम homework नहीं करके गए तो क्या होता था हम सबसे पीछे बैठते थे ताकि मैम हमें देखना पाए या sir हमें देखना पाए और हम छुपे हुए रहे तो lament का मतलब होता है छुपा हुआ होना और सबसे अंत वाली बेंट पर जाकर करके हम बैठते थे ताकि मैं में में देखना पाए तो hidden और obvious इसका positive word इसका मतलब होता है असपस्ट रूप से और evident का मतलब होता है साच छे यानि पर्तियच असपस्ट रूप से next letal letal का मतलब होता है घातक होना चीक है बहुत जादा deadly होना घातक होना याद कैसे करेंगे देखो ऐसे कि L4 land याद करो ठीक है ठीक है और थल याद करो अउन कि रहे हाँ इस थल का मतलब जमीन होता है ह którą की बात हु रही है तो याणि कि थल जमीन के अंदर जब लेंड माइन्स बिछादी जाती है तो ये जमीन के लिए क्या हो जाता है ये जवानों के लिए हमलेस जो इसका होता है और हामलेस जुप नेक्स्ट पहले भी वड आया है और मीगर का मतलब होता है कम होना तो अगर-मगर वही है जिसके पास नौलेज की कमी होती है अगर-मगर मीगर कौन करता है तो जिसके पास knowledge की कमी होती है अगर teacher ने answer पूछ दिया कोई अगर-मगर कर रहा है तो मतलब उसके पास क्या कमी है knowledge की तो meager का मतलब अलफ होना कमी होना inadequate इसका synonym से और इसका जो opposite word है वो plentiful हो जाएगा sufficient हो हो जाएगा adequate हो जाएगा है ना next है हमारा Morbid Morbid का मतलब होता है रोग गरस्त याद करेंगे कि अगर आप more beadie Peg more का मतलब ज्यादा होता है वीड का मतलब bitte अगर आप more beADie पियोगे ज्यादा से ज्यादा béすごい पी हो गयए तो आप रोग ही हो मुंदन का मतलब होता है साधारन याद करेंगे मुंदन से कि अगर आप तिरुपती बाला जी मंदिल जाओगे तो वहां आपको सभी दिन मुंडन होते हुए देखेंगे जो कि वहाँ पर common है जो कि वहाँ पर common है और डिनरी है डेली वहाँ पर हजारों के संग्या मुंडन होते हैं तो याद रखेंगे everyday का काम है वहाँ पर common place है तो यह से इसके synonym से बाकी जो है extraordinary मिन्स और साधारन अपोजिट वड़े इसका next is omnius omnius का मतलब होता है असुब तो यह भी आसान सा वड़ है कि जब भी कोई असुब घटना घटने वाली होती है तो हम क्या करते है ओम करते हैं जानि भगवान का नाम लेता है नो ओम का जाब करते हैं omnius का मतलब क्या तो असुब threatening इसका synonym से और ऑपोजेट वड़े औस पीसीस जिसका मतलब होता है सुब होना next जो कि बहुत जालब धनी है वह सोच रहे है अब भी खरीदी लेना चाहिए तो अपुलेंट का मतलब क्या हो जाएगा धनी और कौन है अमबानी जी है याद हो जाएगा आपको इस तरह से बाकि जो इसके स्योनिम से जैसे रिच रिच का मतलब अमीर लग्जूरियस होता है गरीब that calculator Confuse Confuse का मतलब होता है अत्यधिक होना ति ङहां具 कि catch professor और यूज professor यूज 선생님 तो professor जो होते हैं वह plenty of books का use करते हैं पढ़ाने के लिए अधर जो होते हैं मोगता करते हैं plenty of books घंभी को जानी करते हैं पढ़ाने के लिए तो plenty और अभटननट जिसका मतलब क्या हो जाएगा प्रचूर मात्रा में और असपार्स का मतलब होता है कम हमने मीगर अभी याद किया कि अगर-मगर वही करता है जिसके पास कमी होती है और असकांट हम आगे याद करेंगे जो वर्ड आएगा मेन उसमें बाकी अभी के लिए बस इतना याद कर लो कि us can't हम इतने पैसों में कुछ नहीं कर सकते हैं we can't याद हो जाएगा आपको इस तरह से next है हमारा quincant quincant का मतलब होता है निस्केरे होना याद करेंगे question अंत question और अंत तो जब teacher ठीक है वह last में आपसे सवाल करते हैं तो आप लोग ऐसे कर देते हो यानि हम लोग ऐसे कर देते थे जैसे हम लोग क्या है डल है तो quincant का मतलब होता है निस्केरे बाकि जो इसके अपॉलिट वड़ है वह है active animated जिसका मतलब होता है सकिरे होना next is sordid sordid का मतलब होता है बहुत गंदा तीक है यानि की unpleasant or dirty याद करेंगे कि सर्दी सर्दी सौर्दी तो सौर्दियों में जो है जुखाम के वज़़ए से बच्चों के नाग डिर्टी रहते है बच्चों क्या कहें हमारे भी नाग गंदे रहते हैं जो है नाग में क्या होता है बहुत जादा पानी गिरता है नाग से और बलकुल गंदा दिखता है डिर्टी दिखता है तो सौर्दी के वज़़ए से जो है नाग बहुत जादा क्या दिखता है गंदा दिखता है याद हो जाएगा unpleasant or dirty डिर्टी तो रेपुटेबल का मतलब सम्मानित होता है अच्छा होता है नेक्स्ट है हमारा अस्प्यूरियस देखिए पहले भी वड़ आया है options में अस्प्यूरियस का मतलब होता है नकली तो हम ऐसे याद करेंगे इसको याद हो जाएगा स्प्यूरियस का मतलब नकली फेक और authentic का मतलब प्रमानिक पहले भी हम याद कर चुके है असली और जैन्वीन ऑथंटिकिशन जैन्वीन नेक्ट है थ्राइब थ्राइब का मतलब होता है उन्नति करना याद करेंगे कि थ्री थ्राइब को आप पढ़ेंगे थ्री और वी ि को याद रखेंगे तीके अगर positive सोचोगे तो आप क्या करोगे उन्नती करोगे तन मन धन से florist का मतलब होता है बलकुल उन्नती करना प्रॉस्पर पहले भी याद कर चुके है परस पर एक दूसरे से अमीर बनने की कोसिस और fail और shrink जो है पॉजिट वड़े कि trim से भी आप याद कर सकते हैं और तिरुपती बाला जी से भी याद कर सकते हैं ठीके तिरुपती बाला जी में फूल और अपने बाल दोनों चड़ा दूंगा और ऐसा हुआ भी था और दूसरा दूसरा तरह का मतलब क्या कर लिया अपना बाल क्या कर लिया तो हटवा लिया कब हटवाया जब सफलता मिली उसको किसमें तो 2011 के वर्ल्ड कप में सफलता विक्ट्री जीत डिफीट और जिसका मतलब हार होता है दुख होता है नेक्ट अबरप्ट का मतलब होता है एका एक यानि कि सड़न तो ऐसे याद रखेंगे अब रूप अब रूप रूप का मतलब चेहरा तो अब जो है मेक अप के बहुत अलग रूप लोग सड़न चेंज कर लेते हैं आपको पता भी अरनने से चलेगा को रूप का मतलब का होता है एका एक एक नैस्ट है एब जोल अब। का मतलब भूता है दोसमुक्त करना बहुत आसान ऐससे याद कलो कि अब सौल अब उस पे जितने भी केश थें जितने भी केस चल देते मिकशनाने मकदमें चल देते वह सारे62 हो गया औ और ब्लेम कम दब दोस्त लगाना इसका पॉजिट वर्ड है बगईरा में जो कि बिल्कुल गलत है तो असीट का मतलब क्या होता है मान लेना ठीक है तो फिर लड़की क्या करती है मान लेती हुआ डड़ से भासे से ना तो वह से वह क्या करना मान लेना जैसे देखो यहां पर दियो constant consent का मतलब होता है मान लेना और comply का मतलब होता है मान लेना deny का मतलब बना कर देना तो कोई भी व्यक्ति निपुन कब होगा जब उस चीज की वो depth में जाएगा अगर आपको math में निपुन होना है तो आप उसको depth में जाकर करके बिल्कुल पढ़ोगे तभी आप निपुन हो पाओगे, skilled हो पाओगे inapt इसका योग opposite word है inapt याद रखेंगे adapt का inapt next है admonis, admonis का मतलब होता है डाटना, फटकार लगाना तो add और money, add और money दो चीजों से याद रखेंगे add और money से तो जब money के लिए अमिताब बच्चन जी ने विमल का add किया जब money के लिए यानि पैसों के लिए इसाब add करते हैं अमिताब बच्चन जी ने विमल का add किया तो पब्लिक ने उन्हें बहुत लताड़ा यानि डाट लगाया तो वही याद हो जाएगा admonis का मतलब क्या डाटना, child का मतलब याद रखेंगे चिलाना, डाटना, same word है syndrome से, praise का मतलब तारीफ करना और applied का मतलब प्रसंसा करना इसका opposite word है next advance, advance का मतलब होता है आगे बढ़ना, तो देखो advance आज क्या है, दुनिया advance हो गई है, प्रगति कर रही है, आगे बढ़ रही है आजान जबड़े, progress कर रही है, move forward, retreat का मतलब पीछे अठना, ये भी word आएगा आगे चलके, तो इसकी भी हम trick देखेंगे आगे next है, aggravate, aggravate का मतलब होता है, भढ़काना किसी को, ठीक है, तो aggravate का aggressive से याद रखेंगे aggravate, aggressive, तो aggressive किसी को aggressive कर देना, भढ़का देना, irritate कर देना, intensify कर देना, total, ये सब इसके क्या है, तो इसके जो हैं, वो synonyms है बाकी, alleviate का मतलब होता है, सांध करना, जो कि इसका antonyms है next is alure, alure का मतलब होता है आकरसीथ होना, यानि की alure को हम याद रखेंगे, alu से तो alu अर्जुन काफी attractive दिखते हैं, 오늘osule कैसे दिखते हैं, तो काफी attractive दिखते हैं, tempting दिखते हैं और attracting दिखते हैं विल्कुल प्रयाप्त होना Asskairs का मतलब होता है कम होना और Miagr तो पहले भी हम याद कर चुके हैं तो Asskairs का मतलब कमी और Miagr का मतलब भी कमी Next Assault Assault का मतलब होता है हमला, ठीक है क्या करना हमला थी सको अगर मैं पढ़ ंहू Assault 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 Repeat करोगे न行 Assault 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 तो याद हो जाएगा आपको कि असला बारूत क्यों बलाते हैं लोग, क्यों खरीते हैं लोग, तो attack करने के लिए, attack याद हो जाएगा आपको, defend और reiterate का मतलब होता है, बीच बचाओ करना, पीछे हटना, next assist, assist का मतलब होता है, मदद करना, assistant से याद रखेंगे इसको, कि assistant क्यो रखते हैं लोग, तो मदद करने के लिए रखते हैं, अपनी मदद के लिए रखते हैं, तो assist का मतलब क्या assistant, यानि कि मदद करना, help, facilitate, और add, इसके क्या है, sentence है, और abstract इसका क्या है, बाधा डालना, opposite word है, ये भी आगे आएगा word, और abstract, ये भी देखेंगा हम आगे, next awkward, awkward का म maintenance का है, convenient, graceful, next है, barbarous, barbarous का मतलब होता है, असब्बे, तो इसको ऐसे याद रखेंगे, बरबर, तीक है, अगर कोई लंबे टाइम तक, बारबर, यानि बरबर का मतलब मैंने या पर बारबर की बात की, बारबर का मतलब नाई, तो अगर लंबे टाइम तक कोई बारबर के य जिकल्ए YOU बारबर का मतलब होता है, सब्बे, ऋड़ी, और civilised मतलब इसका ऐसलीक होता है, उदास होना, कैसा होना, और याद करेंगे, भाई, लीक, ना पर बाई, जब लजब सबमें, से अगर तो हम बड़े उदाफ होता है क्रूर करें का तरीका बहुत जान है कि ऐसे जाद रखेंगे कि उसका stepfather ठीक है brutal brutal मिन स्याद रखेंगे बुरा brew बुरू मिन्स बुरा और टल स्याद रखेंगे टली तो उसका stepfather जो है stepfather का मादब सवतेला बाप टली होकर उसे बुरा बुरे तरीके से एकदम cruelty से पीटता है उसका बुरा फादर यानि कि आप ऐसे याद कर लो कि उसका stepfather बहुत जाद बुरा है और टली होकर करके डिली आता है उसे बहुत पीटता है तो cruel हो गया savage और cruel इसका synonym से और human इसका जो है वह है opposite जिसका मतलब होता है जालों नेक्टासीज का मतलब होता है रोकना सीज फाइर साप इसको याद रखेंगे आशाम सावर्ड़ सीस फायर यानि कि फायर को रोको अस्टॉप का अंदर रोकना इनिसियेट का मतलब आरंब करना, continue का मतलब आरंब करना, जारी रखना, start का मतलब भी शुरू करना, तो opposite word है यह सब, next है sensor, sensor का मतलब होता है, निंदा करना, sensor board से याद रखेंगा आप इसको, कि sensor board, जब movie में कोई असलील scene होता है, तो sensor board उसकी क्या करता है, निंदा करता है, और कहता है कि यह scene काट करके हटा हो, तभी जो है movie publish होने देंगे, तो criticize करना, sensor का मतलब, praise का मतलब तारीफ, इसका opposite है, apply उसका मतलब भी तारीफ, इसका opposite है, next is chest, chest का मतलब होता है, पवित्र होना, तो chest से इसको याद रखेंगे, कि अपने chest, यानि कि दिल की, ठीक है, दिल इसको क्या रखो, हमेजा पवित्र रखो, pure रखो, इसमें कोई भी corruption मत आने दो, तो pure इसका क्या हो जाएगा, corrupt इसका क्या हो जाएगा, opposite हो जाएगा, next है, complacent, complacent का मतलब होता है, आत्म संतुस्थ होना, संतुस्थी होना, satisfaction होना, याद करेंगे, कम और place, तो आप ऐसा समझ मिला, कम प्लेस मिला, मिला, कम जगह मिला, इन्हों फिर भी संतुस्थ है, बोल रहा चलो कोई नी, अरे मेरे भाई के पास ही तो है, किसी और को मैंने थोड़ी दिया है, मुझे कम मिला तो क्या हो गया, तो कम प्लेस मिला, फिर भी मैं संतुस्थ हूँ, satisfied हो, असमग हूँ, और concerned का मतलब चिंतित होता है अपोजिटेस का next हमारा conceited conceited का मतलब होता है भिमानी होना तो ऐसे याद रखेंगे कि कौन seat तो कौन हो तुम और तुम्हारी हिम्मत कैसे भी मेरी seat पे बैठने की ऐसा करने की तो कौन बोलता था ऐसा monitor बोलता था class monitor हमें ऐसे ही बोलता था जब फर्स बेंच पे यानि उसकी seat पे बैठ जाते थे कि कौन हो तुम कौन हो तुम क्यों ऐसा बोलता था क्योंके वो घमंडी था conceited था proud, smug और arrogant जिसका मतलब होता है घमंडी होना और modest का मतलब विनर्म होना next है congenial congenial का मतलब होता है अनुकूल होना तो ऐसे याद रखें कौन और genial ठीक है genial को याद रखें general आगे भी एक word और जो है आएगा उसको अभी हम general डिसूजा से याद करेंगे तो इसलिए यहाँ पे ध्यान से देखेंगे आप दोनों में confused नहीं होंगे कि genial डिसूजा जाने तू जाने ना जाने तू जाने ना में जो movie है उसके लिए बिल्कुल क्या है perfect थी कौन तो जैने लिया तो congenial का मतलब हो जाएगा क्या अनुकूल होना favorable होना cordial होना और compatible होना opposite हो जाएगा unpleasant next word हमारा defile defile का मतलब होता है असुद्ध करना किसी भी चीज को impure करना corrupt करना जैसे याद रखेंगे defile यानि कि defile तो head ने कहा उस murder की file दे head ने कहा मालनो कि आप कहीं पर police भी भाग में काम करते हैं आपके head ने आपको कहा defile और फिर उसने उस file में corruption कर दिया ताकि आप राधी को सजा ना मिल सके और वो बच जाए तो defile कर देना means क्या कर देना corruption कर देना purify इसका positive हो जाएगा जिसका मतलब होता है सुद्ध होना honor का मतलब सम्मान elevated का मतलब होता है सुद्ध होना next है हमारा deliberate देखो deliberately आसान तर वड़ है deliberately का मतलब जान मुझे होता है तो delivery से इसको याद रखेंगा अगर आपको याद नहीं होता है तो कि flip card वाले जान बुच कर हर price की कीमत कितना रखते हैं 498 रख देते हैं जब कि लिखा होता है कि 499 से ज्यादा price वाले product की जो है delivery क्या है free है लेकिन फिर भी उसकी जो है क्या रख देते हैं price जो रख देते हैं वो नीचे रख देते हैं जैसे मान लो कि एक और बढ़ा देते हैं एक रिपया तो 499 के बाद आपको जो है free delivery मिल जाता है लेकिन नहीं वो क्या रखते है 499 रखते है प्राइज ताकि आपको delivery चार्ट भी देना पड़े ऐसा जान बुझके वो रखते हैं इंटेन इंटेंशनल इसका सिनुम से इंटेंडेड और प्लांड इसका जो है सिनुम से और बाकि जो आपॉजिट वड़े वो है जिसका मतलब होता है सोभाविक नेस्ट है हमारा डिसपाइज डिसपाइज का मतलब होता है घरिना करना नफरत करना किसी भी चीज से याद करेंगे डी असपाइज डी का मतलब नहीं निगेटिव असपाइज करना मसाला तो अगर घर में अगर घर में अगर बिना मसाला के तीक है लगातार मानलो अगर घर में लगातार कई दिनों तक बिना मसाला के जो है क्या बने सबजी बने बिना स्पाइस का सबजी बने तो आपको सबजी से नफरत हो जाएगा कँरेना करना एंडर विल्यू और आड्मायर प्रसंसा करना इसका और पौजिट वडह जाएगा है सदेवोसर भृञत्य निवन्य यादक राखेंगे है निवी तो देव किया धार्मिक अपोजिट है इसका next है diffident diffident का मतलब होता है संकोची opposite of confident किसके opposite है यह confident के opposite है डिफएडेंट है ना याद रखेंगे confident के opposite है तो जब कोई खाने वाली ना डिस लेकर घर आता हूं तो पुत्रों में क्या हो जाता है उस उस दिसको लेकर के झगड़ा हो जाता है जिस्का पीजाक लेकर के आए तो पीजाक के पीजा के स्लाइस के लिए थे जग्ड़ा मुझे कम ज़ Anda चाहिए erुन को मुझे कम मीजास्जाधा चाहिए तो इसमिश्प instancer क scanner से कं आले भी वर्ड आया है options में लेकिन यहां पर main word के तोर पर आया हुआ है तो docile को मैं याद करूँगा do silence है ठीक है वह हर काम जो है silently कर लेता है उसे जो भी कहा जाता है वह silently कर लेता है मिश्क्या है वह आग्याकारी बालक है तो इसका जो सिन्यम से हो है तो सबमिसिव भी ऐसा ही याद करेंगे तो उसे कोई भी काम बोलो वह सब में सही ठीक है सब में सही करता है यानि कि सब सही काम वह कर लेता है खुछ भी गलत नहीं करता है और हर बात में बोलता है हाई यह सही है सही है क्योंकि वह आग्याकारी है एंट्रोनेम से अपोजिंग अपोजिंग से बनाया अपोजिंग अन्विलिंग यानि कि विरोधी next देखेंगे नेक्स वर्ट है हमारा eradicate, eradicate मिन्स होता है मिटा देना या फिर जड़ से उखाड़ देना याद करेंगे erase से ही erase का मतलब ही होता है मिटा देना उखाड़ देना जड़ से उखाड़ देना इसका जो synonym से वो है abolish और uproot अप्रूट का मतलब जड़ से उखाड़ देना और अबॉलिस खतम कर देना मिटा देना याद रखेंगे एरे से एरेडिकेट को और जो एंटोनेम से वह है प्रिजर्व का मतलब होता है बचाना फटीग का मतलब होता है थकान तो इसको याद करने बहुत असान है कि फट गायी का मतलब कोई लड़का, तो fat guy जो है, जल्दी ही ठक जाता है fat guy जो होता है, वो क्या होता है, जल्दी ही ठक जाता है कोई भी काम करने में tired हो जाता है तो tired means ठकावट, weariness पहले भी आया, weary, weary का मतलब ठकान होता है, और strength का मतलब तागत opposite है उसका, next है feeble feeble means होता है, कमजोर fever से याद रखेंगे, इसको कि fever होने से, उसकी body जो है, बिल्कुल कमजोर हो गई और वो पूरी तरह से कमजोर पढ़ गया, weak हो गया तो feeble, कमजोर, यानि weak, और opposite हो जाएगा strong और effective, यानि कि प्रभावी, antonenses के next word देखेंगे, feroseous, feroseous का मतलब होता है, उग्र होना, यानि बहुत ज़्यादा हिंसक हो जाना, violent हो जाना, याद करेंगे, pharo और cease, तो pharo वाले time चुल पांडे थोड़े उग्र हो जाता है pharo वाले दिन, pharooseous pharo वाले दिन जो है, क्या होता है क्यों पांडे बिलकुल उग्र हो जाते हैं, और जो चुनी भईया होते है, चुनी भईया नहीं, गेंदा भईया जो होते हैं, उनके 씨स को मडोड देते हैं, यानि कि उल्टा घोमा देते हैं, और उनको मार देते हैं, तो याद रखेंगे फिकर से कि जब हमें किसी बात की फिकर होती है तो हमारा mind क्या होता है अनस्टेबल होता है यानि कि अस्थीर होता है याना तो unstable जो है इसका sentence हो जाएगा और constant और stable of form इसके opposite word हो जाएंगे चलिए next word देखते हैं अगला जो word हो हमारा होता है flimsy का मतलब होता है कमजोर होना weak होना feeble होना तो weak और feeble हमने पहले भी याद किया आप हमें याद करना है flimsy याद करेंगे इसको film से कि ब्रहमास्तर film की कहानी जो है बहुत weak थी इसलिए वो movie flop होई या फिर जो भी हो आप बोलोगे कि नहीं चल पाई, जितना मतलब उससे expect किया जा रहा था, नहीं चल पाई, तो flimsy का मतलब याद रखना है कि जो film है, उसकी कहानी अच्छी नहीं थी, इसलिए वो क्या हो गई, तो fluff हो गई, कमजोर हो गई, बाकि जो इसके, हमने cinema तो देख लिए हैं, याद कर लिए हैं, इसक भंगूर जो आसानी से तूट जा, उसको हम फ्रिजाइल कहते हैं, याद करने का तरीका ऐसे याद करेंगे, freeze से याद रखेंगे, कि जब freeze आता है घर में, जब घर में freeze आती है, तो आपने देखा होगा, उस पे इस तरह का जो इसका box पे ये बना हुआ रता है, और लिखा और strong जो इसके अपॉलिट वर्ड हो जाएंगे, जो कि आसान से वर्ड है, नाच्ट है, गैरलस, गैरलस का मतलब होता है बातूनी, तो ऐसे याद करेंगे, girl us, तो girl हम लड़कों से ज्यादा क्या होती है, talkative होती है, गरल us, यानि girl हम लड़कों से ज्यादा क्या होती है, talkative होती है, बला बला करते रहती है, बगबग करते रहती है, valuable और talkative जो है इसका क्या है, synonym से, और taciturn का मतलब होता है, alpavasi, यानि की कम बोलने वाला, देखो इसके एक और intonym से याद कर लो, क्योंकि दोनों similar लगते है, जो तो taciturn और एक होता है reticent, reticent, तो रहती सांत से य careless ठीक है, बस याद करवांगे कि जो है, मैं ऐसा बोल रहाऊं, कोई दिल पर मतले ना, next है हमारा है, हैस्ट, हैस्ट का मतलब जल्दी होता है, आसान सा वर्ड है यह, बोलता है ना कि don't be hast, यानि जल्दी मत करो, easy है, बिलकुल, hurry, hurry का मतलब भी जल्दी करना, है ना, hurry up, delay का मतलब देर करना, तो यह बिलकुल आसान सा वर्ड है, incredible, यह भी आसान सा वर्ड है, जिसका मतलब होता है, अतुल निये, या फिर अविस्वस्निये, incredible, इंडिया आपने पढ़ा होगा हिस्ट्री में, तो incredible का मतलब अविस्वस्निये, ना, unbelievable, opposite वर्ड इसके है, possible, believable, यानि क जिसको, जिसको हम विस्वास कर सके, संभव हो, विस्वास करना, next, inapt, inapt, आपको पढ़ाया था मैंने, adapt, opposite है, यानि कि inapt का मतलब अयोग्य, skill नहीं होना, और हमने adapt पढ़ा था, और depth करके, जब भी आपको किसी चीज में skill होना है, तो आपको उसका depth में जानी पढ़ेगी लेगन यहाँ पर उसका क्या दिया हुआ है, तो opposite दिया हुआ है, inapt दिया हुआ है, जिसका मतलब होता है, अयोग्यता, बाकि अगर आपको ऐसे नहीं याद होता, तो आप ट्रिक से याद करने, कीवर्ट से, कि app और T, ठीक है, app, app का मतलब लंगूर और T, तो app में, क्लम जी, क्लम जी इसका सीनोनिम से, पहले भी आत किया हमने, क्लम जी बढ़ंगा, अस्किलफुल, टैलेंटेड और कॉंपेटेंट, इसके सीनोनिम से, next वर्ट देखेंगे, inoctuous, inoctuous, inoctuous का मतलब होता है, अहानी कर, देखो, इसको हम ऐसे याद करेंगे, ino और कस, ino ठीके, और कस, तो ino को आप कस करके भी पी लोगे न, यानि दबा करके भी पी लोगे, तीन, चार पैकेट भी, तो यह आपको हानी नहीं पहुचाएगे, तो inoctuous का मतलब होता है, अहानी कर, इसके जो सीनोनिम से है, जैसे harmless, असान सा वर्ट है, inoffensive, और एंटोनिम जैसे par parnesius, parnesius हमने याद किया था कि प्राणी है न, जंगली प्राणी हमारे लिए क्या हो सकते हैं, dangerous हो सकते हैं, हानिकारक हो सकते हैं, और harmful तो आसान सा वर्ट हैं, तो देखें, इस तरह से जब बार बार वर्ट repeat होते जाएंगे न, तो आपको वो सारे वर्ट याद होते जाए जो आपके exam में आने वाले हैं, next integration, integration का मतलब होता है, एक ही करन करना, unite करना, तो देखो आपने ऐसे इटे देखे होंगे, गावों में गिरे होए या सहरों में गिरे होए, जब कभी कोई घर बनवाता है, तो इस तरह से इटे गिरे होते हैं, और फिर उसको जो है, इस form में सजाय जाता है, एक ही करन किया जाता है, तो जो इटे गिरे होते हैं, integration, इटे जो गिरे होते हैं, उसको एक जगा पर unite किया जाता है, उसको हम कहते हैं, integration, यानि कि एक जगा पर क्या करना, unite करना, unification करना, और fragmentation जो है, इसका क्या है, विखंडन होता है, fragmentation, यानि अलग-अ होके फैसला लेते हैं तो wise, cautious, prudent, prudent हमने पहले भी याद किया कि student को क्या होना चाहिए prudent होना चाहिए यानि कि wise होना चाहिए धिमान होना चाहिए और rest का मतलब होता है और विवेकी जो कि इसका opposite word है next है levis, levis का मतलब होता है प्रचूर या फिर खर्चीला याद करेंगे levis से तो levis एक company है ब्रैंड है टी-shirt कपड़ों की तो levis के टी-shirt बड़े expensive होते हैं levis के टी-shirt क्या होते हैं बड़े expensive होते हैं और उसको लेने में आपका जो है बहुत जाज़ा खर्च हो जाएगा पैसा तोसी को बोलता है expensive, bountiful यानि कि प्रचूर मात्रा में और आपको mall वगरा में जो है levis की टी-shirt जो है प्रचूर मात्रा में देखने को भी मिल जाएंग scarce का मतलब होता है कमी और frugal का मतलब होता है अलप वई यानि कि कम खर्चीला next magnificent magnificent का मतलब होता है सांधार तो इसको याद करेंगे हम मंगनी से कैसे याद करेंगे मंगनी से तो अमबानी जी ने अपने बेटे की मंगनी बड़े ही grand तरीके से तो अमबानी जी ने अपने बेटे की मंगनी जो है बड़े grand तरीके से की magnificent की तो splendid और grand आपको याद हो जाएगा grand तो ऐसे भी याद है splendid याद रखेंगे splendor प्लस से कि splendor प्लस जो गाड़ी है वो क्या है बहुत इसांधार गाड़ी है बहुत पुरानी गाड़ी है और modest का मतलब विनर्म होता है opposite word इसका next मलीस मलीस का मतलब होता है दुर्भावना इसको आप याद करना है तो आप मलीस ही पढ़ेंगे ताकि देखो इसको याद करने के लिए मैं इसको बनाऊँगा मालिक ठीक है क्या बनाऊँगा मालिक सीफोर का मालिक तो मालिक मालिक को ठीक है मालिक जो है अपने नौकरों से क्या करते हैं दुरुभावना करते हैं क्योंकि वो क्या होते हैं अमीर होते हैं कभी-कभी मालिक अपने नोकर से जो है दुरुभावना तरीके से जो कि गलत है लेकिन वो अमीर होते हैं इसलिए वो कर देते हैं तो बिटरनेस इसका जो सिनन्स हो जाएगा दुरुभावना औ कि मिटी का कलस, मिटी का कलस, तो मिटी का कलस बहुत ही क्या होता है, केरफुली तरीके से बनाना होता है, वनना तूट जाएगा, आपने मिटी का कलस जो कुमहार बनाता है, पॉर्टर बनाता है, तो बड़े सतर्क होके बनाता है, केरफुल होके बनाता है, उसको मेथड, एक method होता है बनाने का तो वही methodical और perfectionist यानि कि बिल्कुल perfect बनाता है वो और अगर आपने careless किया तो वो नहीं बन पाएगा तो careless क्या है meticulous का opposite है next है monotonous monotonous का मतलब होता है nearest और एक समान याद करेंगे mono का मतलब एक और tone का मतलब क्या तो tone का tone और sound तो tony का कर जो हो है tone से याद रखेंगे tony कर एक ही tone में क्या करता है gaana गाता है tonic कर कर जो है एक ही tone में घाना काता है जिसके और गाने हमें कैसे लगते है नीरस gamer लगते है यहना बोलता है n का लगा noise ma अं Dabei continue एक ही tone में जा on हमें सुनते सुनते फिर नीजस लगने लगता है तो डल और बोरिंग इसके सिनोनिम से और इंट्रस्टिंग और विराइड जिसका मतलब है रूची लेना विराइड का वंदर भिन परगार का तो ये इसका अपोजिट वर्ड है नेक्ट है नफ्रेसियस नफ्रेसियस का मतलब होता है दुसकर्मी नफ्रेसियस का मतलब क्या हो जाएगा दुसकर्मी तो हम ऐसे याद करेंगा नफ्रत अस तो नफ्रत करते हैं हम दुसकर्म से नफ्रत करते हैं हम दुसकर्म करने वालों से तो वही हो जाएगा नफ्रेसियस क नॉट्रोसस का मतलब होता है कुख्यात याद करेंगे ऐसे कि नटवर तो नटवर और अस तो नटवर लाल आपको ने नाम सुना होगा नटवर लाल का तो नटवर लाल एक जो थे कुख्यात ठग थे जिसके बारे में हम सभी जानते हैं नॉट्रोसस का मतलब होता है कुख्यात डिज रिपूटेबल बस याद करवाने लिए मैं ऐसा बोल रहा हूँ ठीक है बाकिया आपको किसी के बारे में ऐसा नहीं बोलना है पॉपुलर और रेपूटेटटेट इसका अपोजीट वर्ड है नेक्ट है पॉसिति का मतलब हुता है कमी होना तो एसे याद रखेंगे पॉव और सीटी से दो पाट में डिवाइट किज़े इसको पाव और सिटी, गाउं में पाव आठा ही मिला, देखें गाउं में क्या मिला, पाव आठा ही मिला, मैं इसलिए सिटी आ गया आठा लेने के लिए, तो पाव सिटी का मतलब क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, सौटेज, पलिथोरा और सबिस क arrows जыс का मतलब होता है बहुतायात मात्रा में और इसके जडियर का मतलब होता है अजीव और इसको जो तरीका है तुम क सब्सकार दिए WAGD आप टेक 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 तेकर नहीं आया टेक्य के पिक टेक खूजव 殺 ऐस सब्ढek में पिक क्लीयर से की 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 कर नहीं आया चीक है जीक इसका अजीब आया है और यह बहुत ते डाइस का तरीब न में बाई continue रखना यह सब इसके synonence है और opposite है जैसे siege का मतलब बंद कर देना discontinue बंद कर देना siege हमने पहले भी याद किया है siege fire next है precarious precarious का मतलब होता है खतरनाग तो pre का मतलब पहले और car और us ठीक है तीन पार्ट में divide करेंगे याद करना है तो pre और car और us तो car की पहली seat पर pre का मतलब पहले होता है तो car की पहली seat पर हम बैठना नहीं चाहते हैं क्यों नहीं बैठना चाहते हैं क्योंकि car की पहली seat पर इसलिए लोग नहीं बैठते हैं क्योंकि वो डरते हैं क्योंकि अगर accident हुआ तो जो first seat पर बैठा हुआ है उसकी मौत होगी या फिर accident में ज़्यादा घायल होगा तो उसके लिए वो खतरनाक होता है इसलिए वो precarious यानि कि खतरनाक बाकि जो इसके सिर्णम से वो है perilous का मतलब होता है खतरनाक तो इसको भी याद करेंगे पैर loss अलाकि ये भी option में आया है आगे चलके जो है main word की तरह आएगा वहाँ पे भी हम इसको याद करेंगे कि pair loss उसने एक खतरनाक stunt करने में उसने एक dangerous stunt करने में जो है अपना pair loss कर दिया dangerous का मतलब पता ही आपको खतरनाक insecure का मतलब और सुरक्षित और इन सभी का पोजिट है safe safe का मतलब सुरक्षित next है predilection predilection का मतलब होता है पसंद आना इसको हलाकि तो ऐसे ही याद करते हैं दिल से ही मैंने याद किया है क्योंकि बीच में दिल सिर्फ इसी वर्ड में आता है दिल से ही कोई भी चीज पसंद की जाती है बाकि आप ऐसे याद करेंगे कि साधी से पहले प्री प्री का उन्दा पहले लड़का और लड़की मिलते हैं फिर उनके दिल मिलते हैं और फिर घरवाले एक्सन लेते हैं साधी का और बाकि जो इसको सिर्णम से हुए है preference, एंटरनम से dislike, aversion, enmity सभी मैंने आपको याद करवा है वर्जन भी मैंने आपको याद करवा है कि Chinese phone के वर्जन से मुझे क्या है सत्रुता है, दुस्मनी है, नापसंद है next है revive, revive का मतलब होता है पुनर जीवित करना इसको ऐसे याद करेंगे अरे vibe, अरे vibe करना, restore करना, recover करना इसके synonyms है, बाकि अपोजिट है rune, rune का मतलब बरबाद कर देना damage का मतलब यह बरबाद कर देना next is sacred sacred का मतलब होता है, पवित्र पहले भी यह word आया, options में ganga is a sacred river the ganga is a sacred river क्योंकि आसान सा सब्द है, यह sacred का मतलब पवित्र होता है, holy का मतलब भी पवित्र, और profan का मतलब होता है और पवित्र, सिर्फ यह word आप याद रखेंगे profan है, इसका अपोजिट है next is salient salient का मतलब होता है मुख्य, और इसको याद करेंगे साली से तो जीजा के जीजा के जीजा के जीजा के जूते चुराने में साली का क्या होता है, मुख्य करदार होता है यानि important करदार होता है salient का मतलब होता है क्या मुख्य, prominent और noticeable इसके synonym से और opposite है insignificant और negligible next is stable unstable का मतलब होता है स्थीर, अभी हमने unstable याद किया था को कहीं पर रोब होता है यानिए लोहे का जंजीर होता है उससे बांध गे commandments को तक है किनारे पर उसकी को anchor कहते है जहाज स्थीर रहता है ruled kept का मतलब होता है और स्थीर याद करेंगे कि गृम्दाफटी जादा इसाफ कीजिए Two पार्ट में इसको डिवाइट किजिए अस्त्री और जेंड्स तो अस्त्री से जादा जेंड्स क्या होते हैं सक्त होते हैं टो लेकर Cities थे How मतलब होता है अल्पभासी पहले भिए वर्ड व्कत आया है मैंने आपको दोनों वड़ याद करवाई रेटिसेंट का मतलब कम बोलने वाला तो वैसे झाथ कर सकते हैं आप ऐसे याद कर या फिर किसी का accident न हो जाए उसके taxi से silent और reticent जो है इसका क्या है synonym से reticent को याद रखेंगे रहती सांथ वो सांथ रहती है वो सांथ रहती है मिंस कम बोलती है talkative का मतलब बातुनी होता है आगे है thwart thwart का मतलब होता है बिगाड़ना किसी की योजना में अर्चन डालना याद करेंगे हम इसको throat से throat का मतलब गला तो हमारे throat में खिच-किच होने की वज़ा से बोलने में अर्चन आती है जैसे अभी मेरी हो गई है वीडियो बनाते बनाते तो वही है कि हमारे throat में खिच-खिच होने की वज़ह से बोलने में क्या आ जाती है रुकावट आ जाती है अर्चन आ जाती है तो उसी को क्या कहते है उसे को हम थ्वाट कहते है तो इस तरह से आपको याद हो जाएगा क्या है से अरे इकशे पौजिट्ट है साहेतर करना वे उसके बाद है ट्रेंजेंट का मतलब होता है छनक थोड़ी देर के लिए ऍसको ट्रेंट और सीन से याद रहेंगे ट्रेंट ए चला जाता है या तो बढ़े बढ़ जाती और फिर वह सीन पीछे चूट जाता है तो च्रेंजेंट का मतलब क्या हो जाएगा च्छनिक थोड़े देर के लिए ट्रेंजेटरी और फ्लीटिंग अमतलब भाग जाना और टेंपरोरी इसके क्या है स्वेम्स से बाकिए इसके वह वह है permanent permanent का मतलब होता है अस्थाई ठीक है permanent यह अस्थाई नहीं होगा तो इसको याद करें कैसे देखें इसको याद करें गिenne से आपने science में oscillatory motion पढ़ा होगा यानि कि इसको हम दोलन भी बोलते हैं यानि कि A से C A से C यानि कि A B C एक जगा से एक ही जगा पर ऐसे से आगे पीछे करते हैं उसको हम oscillatory कहते हैं तो वही यहाँ पर है vacillate oscillatory तो वेवर होना वेव का मतलब आगे पीछे होना irresolute होना मतलब decide ना कर पाना decide इसका opposite है यानि कि निश्चित करना next हमारा अभियांस अभियांस का मतलब होता है ठहराओ halt थोड़े जरी की रोकना तो ऐसे याद करेंगे अभे यहां से तो जब मैंने office में लड़कियों को छेड दिया जब मैंने office में तेक है लेडिस सब्स होटा को छेड दिया तो बos ने कहा अ अभे यहां से निकल नही सो suspension later दे दूँगा तुझे तो अभियांस का मतलब हुता है क्या ठहराओ suspension in activity और continu accurate जिसका मतलब होता है जारी रखना next absolute का मतलब होता है पूर्ण absolutely हम बोलते भी या absolutely easy है बिलकुल absolutely I am completely agree with you वह यह complete इसका सिनोंद और limited इसका पॉइट हो जाएगा इसका मतलब होता है सिमित next accomplice accomplice का मतलब होता है सफल होना देखें दो बढ़ आएंगे एक तो आएगा A W C U M P L I C E ठीक है एक में SH नहीं होगा क्या होगा A W C U M P L I LAST में P L I C E होगा तो जहां पर यह P L I C E होगा तो वहां पर आप समझना Crime में partner की बात हो रही है ठीक है? Crime में partner की बात हो रही है तो यह trick से मैंने आपको याद करवाया है कि एक police यहां पर कम है एक police यहां पर कम है मतलब क्या है वो जा करके आप राधियों के साथ मिल गया है ऐसे मैंने आपको याद करवाया है लेकिन एक में होता है P L I S H तो जहां पर S H लगा हो रहा है तो वहां पर आप पॉलिस ध्यान में रखेंगे ठीक है पॉलिस पॉलिस जो मारते है ना सूर पे वो तो देखें ये काम और पॉलिस तो ये पॉलिस का काम करते करते हैं आज ये कितना सफल हो गया ना पॉलिस का काम करते करते हैं रोड पे पॉलिस मारा करता था आज इतना सफल हो गया तो इसने आपको simply याद रखना है सह अपरादी यानि क्राइम पार्टनर लेकिन P-L-I-S-H रहे accomplish में तो आपको याद रखना है सफल होना next acute acute का मतलब होता है तिश्ण का मतलब होता है धारदार acute angle आपने पढ़ा होगा तो देखो angle का जो यह होता है वो क्या होता है acute angle याद रहेगा आपको और शार्प इसका राइट जो सिन्रन से और अपोजिट है blunt blunt का मतलब होता है भोथरा यानि कि धार ना होना next affinity affinity का मतलब होता है लगाव सहानुभूती याद करेंगे इसको infinity से ठीक है यह infinity होता है तो math पढ़ने वालों को infinity word से क्या होता है लगाव होता है क्या होता है math पढ़ने वालों को infinity word से infinity होता है affinity होता है मिंद क्या होता है लगाव होता है affinity का मतलब लगाव empathy इसका synonym से empathy सहानुभूती याद रखना है ऐसे अब वर्जन का उदब घ्रीना है ना चाइनीज वर्जन के फोन से मुझे क्या है घ्रीना है वर्जन है नेक्स्ट है अल्ट्रोस्टिक नेक्स क्या है अल्ट्रोस्टिक का मतलब होता है परोपकारी क्या होता है परोपकारी तो याद करेंगे ऐसे कि और लोग उस पर क्या करते हैं ट्रस्ट करते हैं क्योंकि वो क्या है परोपकारी है इसलिए सब उस पर क्या करते हैं ट्रस्ट करते हैं बाके फिलन्थ्रॉपिस् जाएंगे और selfish का मतलब होता है खुदगर्ज होना आगे बढ़ते हैं next word है हमारा ameliorate ameliorate का मतलब होता है सुधारना ठीक है rectify करना सुधारना तो इसको याद करने का तरीका ऐसे है कि ameliorate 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 तो एक औरत ही क्या करती है आपकी ameliorate को ध्हो करके उस सुधारती ए उसको फिर से क्या करती है जो गंदा हो जाता है तो याद रखेंगे ameliorate ameliorate ऑको धो करके देती है और उसको सुधारती ए इंप्रूव करती है इंप्रूफ और वर्सन का मतलब होता है बत्तर कर देना पॉजिट वर्डेस का नेक्ट है M.E. केबल हमने M.E. अबल पढ़ा है ना M.E. अबल टू यूर फ्रेंड्शिप यानि कि मैत्रिपूर्ण यहाँ पे भी M.E. केबल है जिसका मतलब चलते हैं फोन हो या चार्जर केबल हो फ्रेंड्ली बाकि एंटोनेम से इसका होस्टाइल फिर से आ गया होस्टिली कर दूँगा ऐसा किसको कहते है तो दुसमन को ही कहते है नेक्स्ट है अपोजिट अपोजिट को याद रखेंगे ऐसे कि अपोजिट का मतलब होता है उप्युक्त क्या होता है उप्युक्त होता है तो यह किसका अपोजिट है अपोजिट का अपोजिट हो गया याद कर लेंगे आप appropriate इसका synonym से और inappropriate जो है इसका क्या है अपोजिट है अनुप्युक्त होता है next airkin airkin का मतलब होता है कि गुप्त होना secret होना याद करेंगे कि cane bomb अरे cane bomb तो cane bomb जो की hidden ही होता है cane bomb देखा होगा आपने movies में cane bomb दिखाय जाता है cane में bomb डाल करके बनाए जाता है जो की hidden ही होता है mysterious होता है और hidden होता है लेकिन इसका होगा public next है articulate articulate का मतलब होता है suaspist होना इसको याद करने का तरीका ऐसे ही मैंने बताया है कि art की calculation करने में बहुत अच्छी है बिल्कुल clear क्या करती है बिल्कुल clear calculation करती है articulate का मतलब हो जाएगा clear, distinct और entrance हो जाएगा unclear next है ascend ascend का मतलब होता है उपर उठना इसको याद करेंगे send से ठीक है ascend send तो और इस तरह संतोस यादो के parents ने संतोस यादो को कहां send कर दिया तो average पे चड़ने के लिए send कर दिया कि जाओ बेटे जाओ average चड़के, यानि Olympics को दो बात प्रता करो, तो संतोस यादो जो की average पे चड़ने वाली दो बार चड़ने वाली पर सम महिला बनी तो याद रखेंगे, ascend का मतलब क्या ऊपर उठना, तो याद रखेंगे ascend से send, ascend से संतोस यादो ऊपर चड़ी तो climb का मतब चड़ना, descend का मतब नीचे उतरना next है a certain a certain को ऐसे याद रखेंगे कुछ पता लगाना, क्या करना कुछ पता लगाना, तो इसको याद रखेंगे certain से, ठीक है, तो जब भी हम कुछ पता लगाते हैं, तो हम उसको ले करके क्या हो जाते है, certain हो जाते हैं, निश्चित हो जाते हैं तो यह certain, कुछ पता लगाना, discover करना overlook और disprove, इसका क्या हो जाएगा opposite word हो जाएगा, जिसका मतलब होगा अंदेखा करना next है audacious audacious का मतलब होता है साहसी, इसको याद करेंगे audio से, तो audio का मतलब sound तो उसी के मूँ से sound निकलती है जिसमें क्या होता है, साहस होता है बनना जो सरमीले होते हैं वो तो सांत होते हैं, कुछ बोलते हैं ही निए audacious का मतलब क्या होता है, साहसी तो bold इसका synnum हो जाएगा cowardly का मतलब होता है, कायरता opposite है उसका next है audacity audacity भी same trick से याद करेंगे इसको भी जो है audio से याद करेंगे, audio से की निकलती है जो bold होता है next है हमारा authentic authentic का मतलब प्रमानिक होता है आसान सा वड़ है बिलकुल authentication यानि की प्रमानिकता विस्वसनियता और certain, nishtet, genuine, असली, इसके synonyms है और false का मतलब होता है क्या तो जूठा, ठीक है यह इसका क्या हो जाएगा opposite हो जाएगा जिसका मतलब होता है जूठा यह देखो trick पर यहाँ पर जो हिंदी है हिंदी में mistakes हो जाते है कभी कभी typing में तो इसको focus मत की जाएगा next है besich besich का मतलब होता है ऐसा याद करेंगी कि अभे सच अबने सच बताना यार मेरे बारे में क्या बोली चारस से आघा सब बहूच करते है आपने friends मतलब इसक बताना याचना कर काजल का मतलब होता है फुसलाना तो इसको काजूल से याद रखेंगे कि जब छोटी सिस्टर की काजल खतम हो जाती है जब छोटी सिस्टर की काजल जो है काजल जो आखम लगाई जाती है वो खतम हो जाती है तो बड़ी सिस्टर की जो है वो बड़ी सिस्टर की क्या करती है चाप लूसी करती है ताकि उसे काजल मिल जाए तो casualment या फिर casual का मतलब फुसलाना याद रखना ठीक है flattery flattery का मतलब वही चाप लूसी entice का मतलब भी चाप लूसी रिपल्स का मतलब होता है अपॉजिट इसका ठीक है द्रिड यहने कि तरसंकत next है हमारा capricious का मतलब होता है मनमौजी क्या होना मनमौजी होना तो को हिंदी जो है पहली वाली आ गई है तो हिंदी पर focus नहीं करेंगे आप से इंग्लेस पर ध्यान देंगे antonyms के जैसे capri याद करेंगे कि हम देख रहे हैं कि आजकल के बच्चे जो है मनमौजी हो गया है कभी capri पहन लेते हैं कभी jeans पहन लेते हैं कभी पता नहीं क्या-क्या पहन लेते हैं तो आजकल के बच्चे क्या हो गया है क्या प्रेशियस हो गया है यानि कि मनमौजी हो गया है सिनोनेम्स इसका है विम्सिकल और इसका अपोजिट जो है फर्म रिजनेबल नेक्स देखिए अगला जो वड़ है फिर से बोल रहा हम है बार-बार की जो हिंदी है वो उल्टी-पिल्टी हो गई है इसकी एंटोनेम्स की उसके आप फोकस नहीं करेंगे यह उल्टा लिखा गया है मतलब पहले वाला जो है जितने भी नेक्स वाले आएंगे जैसे 156 का जो एंटोनेम्स का हिंदी है वो आपको 155 में देखना है तो इसलिए इसमें थोड़ी से प्रॉब्लम हो गई है चलिए देखें चेरिस का मतलब होता है पोसन करना यानि कि देखरेक करना याद करेंगे चेरी के पेड से कि अगर आप चेरी के पेड को क्या करोगे नर्चर करोगे यानि उसको क्या करोगे देख भाल करोगे तो वो अच्छा बढ़ा हो जाएगा तो चेरी के पेड़ को जो है नरसरी में अच्छे से नर्चर किया जाता है तो नर्चर इसका सिनोयम्स हो जाएगा और अबेंडन का मतलब छोड़ देना इसका positive word हो जाएगा next है अगला word अगला वो है हमारा सिवलस ठीक है सिवलस को ऐसे याद करेंगे सिवा से याद करेंगे जी से, टिक है शिवा लृत करेंगे चितरपति सिवा जी जो कि वीर ही थे ह nova वीर होता है चिवल स्का मतलब कि चित्रपतिσιी única जी जो थे होर ते ही तो थे हे और हमारे क्या थे हिरो स्थ यहां यहां से hedgar aun इसका हीरो इंड inh है क्लेंडिस्टाइन देखो अब यहां से एंटुनियम सही हो गया है हिंदी यहां पर हिंदी साब साप लिखा हुआ है और क्लेंडिस्टाइन का मतलब होता है गुप्त secretly याद करेंगे ऐसे कि clan को थोड़ी देख लिए आप plan पढ़ने और destiny plan और destiny planan destiny ठीक है, एक clan des predicting तो destiny ने हमारे लिए ग्या plan बना करके है यह हम नहीं पता कर सकते हैं क्योंकि हमें पता कहीं है तो हमारे लिए secret है तो यही हो जाएगा क्लेंडिस्टाइन का मतलब गुप्त इसके जो सिनोन से हुआ है सीक्रेट और इसका अपोजिट जो है वो है ओपन और ओनेस्ट नेक्ट कॉमिक का मतलब होता है हास सिप्रद यानि कि खुसनूमा और इसको याद करेंगा आप कॉमिक्स से जो हम कॉमिक्स पढ़ते थे बजपन में जैसे चार्चा, चौदरी और साबू के कॉमिक्स बड़े क्या होते थे हास सिप्रद होते थे फ़नी होते थे और इसका अपोजिट जो है वो ट्रैजिक का मतलब ट्रैजिटी यानि नेक्स है command, command का मतलब होता है, आदेश देना, और आसान सा word है, इसका अपोजिट हो जाएगा, instruct, instruct का मतलब, सॉरी, अपोजिट नहीं, इसका synonyms क्या हो जाएगा, instruct हो जाएगा, instruct का मतलब भी क्या होता है, आदेश देना, instruction देना, अपोजिट जो हो जाएगा, वो हो पढ़ लिए कम साइज, कंसाइज, अगर N को मैं ऐसे कर दू, M मना दू, तो यह हो जाएगा कंसाइज, यानि जो बॉड़ी बिल्डर समेशा क्या करते हैं, कंसाइज की टी सर्ट पहनते हैं, ताकि उनकी बॉड़ी जो है, बाहर दिखे, तो कंसाइज, कंसाइज, कंसाइज क रखेंगे, इसको फाइन से याद रखेंगे, ठीक है, फाइन वही भरता है, जिसने, क्या, जिसने रस्टिक्सन तोड़े हो, तो हमारा रस्टिक्सन है, कि आप जो है लाल बत्ती जब हो जाती है, तो आप जो है ट्रैफिक, यानि की गाड़ी आगे नहीं कर सकते हैं, और आपने लाल बत्ती होते भी अगर गाड़ी आगे बढ़ा दी, यानि रस्टिक्सन तोड़ दी है, आपने पुलिस के द्वारा बनाया हुआ, तो आपको फाइन भणना पड़ेगा, तो फाइन का मतलब क्याद करना, रस्टिक्ट इसका सिनूनिम से, और लिबरेट का मतलब मुक्तवाद, हैना, स्टेचो अप लिबरटी मैंने याद करवाए था आपको, आजादी, नेट है, कंसेंस, कंसेंस का मतलब होता है, आम सहमती, इसको याद करेंगे, कॉमन सेंस से, ठीक है, कॉमन एगरिमेंट विद कॉमन सेंस, यानि कि आम सेंस से देते हैं, तो अपने स आज को जाएगा और डिस अपॉजिट फनीत užता है उसर बासीट करना वाटर कैसे फोता है तो बहुत बार हमने पड़ा यार लाइनों में यह यह से बुख्स वागरा में पॉलिट का अुर। सुद्धी करना next is copious copious का मतलब होता है प्रचूर मात्रा में lavishly, plentiful याद करेंगे copy us तो हम exam में copy करके प्रचूर मात्रा में marks मिल जाते थे exam में copy करके नकल करके जो है प्रचूर मात्रा में नमर मिल जाते थे या फिर ऐसे याद करो कि आपने ये PDF निकलवाई और आपने जो है क्या कर लिए इसके धेर सारे copy निकल वा लिए क्या दो जाएगा ऐसे scarce का मतलब कमी होता है opposite इसका next is courtious courtious का मतलब होता है विनर्म, polite क्या आद कैसे करेंगे court और us दो पार्ट में divide करो court और us तो court में हमें जो है विनर्म होके रहना चाहिए बिल्कुल humble और polite होकर के रहना चाहिए judge के सामने याद हो जाएगा आपको rude का मतलब opposite होता है यानि कि assist इसका opposite है rude behavior next is culmination culmination का मतलब होता है समापन याद करेंगे column और nation ठीक है कलमी से याद रखें कलम and last में judge climax के बाद climax का मतलब जब वो अपने climax से पहुंच जाते हैं तो उसके बाद क्या करते हैं वो कलम तोड़ देते हैं तो कलमी nation का मतलब हो जाएगा समापन के सुनाने के बाद अपना judge जो है बिंगनिंग बिंगनिंग और common sense ठीक है बिंगनिंग और comments हमने याद किया था comments का मतलब क्या तो comments का मतलब come and sense आज शुरू करते हैं चलिए आगे देखते हैं अगला जो वड़ है वो है culpable culpable का मतलब होता है दोसी होना इसको याद रखना है culpable को guilty और opposite word जो है next है हमारा defy defy का मतलब होता है विरोध करना किसी भी चीज का defies को याद रखोगे defiance हमने पढ़ा था obedience का उल्टा होता है defiance obedience का मतलब आग्या कारी बात मानने वाला और defiance का मतलब कि opposite बात ना मनने वाला विरोध करने वाला तो defy से याद करेंगे बाकि जो इसको sinem से है ripple dissolve और yield yield का मतलब सुईकार करने वाला next है demure demure का मतलब होता है सरमीला याद करेंगे demo से कि जब लड़का या जब लड़की का demo होता है साधी के लिए होता है ना जब लड़का लड़की देखने जाते है एक दूसरे को तो समझो उनका demo ही होता है तो जब लड़की का demo होता है साधी में means पहली बार तो तब मूँ दिखाई की जाती है और वो उस time में क्या होती है सर्माती है बहुत जादा क्या होती है बहुत जादा सर्माती है तो demure का मतलब क्या होना सर्मीला होना और sober इसका synonym से और strong और bold जो है इसका opposite है जिसका मतलब होता है साहसिक नेक्स्ट है deny, deny का मतलब होता है इंकार कर देना तो इसी में word छुपा हुआ है इसका answer they नहीं, they नहीं, d, e, they, ny से नहीं आनिके deny, they नहीं तो बस same trick से याद कर लेंगे इसको deny कर दिया, they नहीं कर दिया मैंने उससे पैसे मांगे आ उसने दे नहीं कर दिया इसके जो सिमनेम से वह है रिफ्यूज एंटोनेम से इसके एगरी और एक्सेप्ट कर ले ना नेफ्ट का मतलब होता है अपमान जनक इसके याद करहेंगे दरोगा से जब खुद दरोगा ने कानून तोडब यह उसके लिए पररियंग और सयरकैस्टिक और कॉंप्लिमेंटरीइस पॉजिट वड़ जिसका मतलब होता है रसंद्द करना कॉंपलीमेंट देना और डेटर का बातल ़ुटा रखेंगे जर्काना तो यदरजान से टरेटर क्या करता है तो कपडों को गंधे होने से रोकता है कपड़ों को क्या करता है गंदे होने से रोकता है कपड़ों पर मैल जमने से रोकता है कौन डिटर्जिंट तो डिटर से याद रखेंगे हिंडर का मतलब रोकना से और इंसाइट और एंकरेज जिसका मतलब होता है प्रोसाहिद करना next inner word हमारा dilate dilate का मतलब होता है फे Elana keyword बनेगा इसका देखो di die का मतलब किया मर जाना और late देखो dilate का मतलब लेट से मरता है लेट से मरता है मतलब 100 साल है ने 102 साल तीन साल जीन लिता है, तब मरता है तो क्या हुआ? उसने अपने life को क्या किया? डाइलेट किया मिस बढ़ाया, वाईडन किया और contrast कामतलब होता है संकूचित करना, छोटा करना, compress का मतलब होता है संकूचित करना या फिर छोटा करना next है हमारा dimness dimness का मतलब होता है घटाना तो देखो इसी में वड़ा रहा है minus minus ठीक है minus करना क्या कर देना minus कर देना d minus ठीक है या फिर धीमी से भी याद कर लो d i, m i, d दोनों तरीके से याद कर लो d i, m i, d me यानि कि धीमी करना कम करना और minus कर देना m i, n i, s h minus करना यानि कि कम करना reduce इसका synonym से और increase का मतलब होता है बढ़ाना next है dishevel dishevel का मतलब होता है ऐसे याद करेंगे dis, ठीक है dis से याद करेंगे t h i s dishevel, dishevel, dishevel यानि इस हवेली पर किसी ने ध्यान नहीं दिया इसलिए या हवेली जो है अस्त व्यस्त यानि कि untidy हो गई कैसी होगी? untidy हो गई तो यह हो जाएगा tidy इसका opposite word है next हमारा eager eager का मतलब होता है उत्सुक ऐसे याद करेंगे आसान सा word है I am eagerly waiting for your new video ऐसा आप लोग का कमेंट आता है मैंसा कि I am eagerly waiting for your new video तो उत्सुक होता है उत्सुकता समय आपके वीडियो का इंदियार कर रहा हूँ keen का मतलब होता है उत्सुकता interest लेना और disinterested इसका opposite word है और indifferent इसका opposite word है जिसका मतलब होता है interest ना लेना next है efficacious ineffective opposite हो जाएगा useless इसका opposite word हो जाएगा जिसका मतलब होगा परभाव हिन next है efficient efficient का मतलब होता है kusal होना काम में efficient होना हमने याद किया है यह बहुत बार कि वो अपने काम में क्या है बिल्कुल efficient है यानि कि क्या है kusal है efficient का मतलब क्या होता है कुसल होना, skilled होना, capable होना, competent होना और antonym से idle, idle का मतलब बेकार होता है, next is elated, elated का मतलब होता है प्रसंद और उत्तेजित होना, याद करेंगे elated को elated sounds कैसा है, elected, elated कैसा लग रहा है, elected, तो जब कोई वेक्षी elect हो जाता है चुनाव में, चुनाव में जीत जाता है, election में जीत elected हो जाता है, या फिर आपका जो है, interview में, आप interview के लिए elected के जाते हो, आप भी चुने जाते हो, तो आप भी बहुत ज़्यादा खुस हो जाते हो, exalted इसका क्या हो जाएगा, synonym हो जाएगा, disheartened और displaced इसका अपोलेट हो जाएगा, जिसका मतलब होता है निरासा, next है evade, evade क का मतलब भी क्या होता है, बच निकलना, तो evade का synonym क्या हो जाएगा, avoid और bypass, मतलब गुजर जाना, निकल जाना, और confront का मतलब होता है, सामना करना, जो कि इसका opposite word है, next है evasive, evasive का मतलब होता है, कपट पूर्ण होना, तो इसको तो आप रट जाओ, लिख लिया है मैंने कि र categorical, इसका जो है, एंटोनेम से, categorical, और ये frank, जिसका मतलब होता है, spust या फिर साफ होना, तो इस तरह से आप इसको रट लेना, एक बार evasive को, next है, हमारा exorbitant, exorbitant का मतलब होता है, अद्यधिक होना, यानि कि अद्यधिक मात्रा में होना, आप इसको बोल सकते हो, इसको ऐ और भी ज्यादा excessive, यानि कि बड़ा बनाते हैं, अगर extra orbit हो जाए, orbit जिसके मतलब, orbit को हम अक्ष भी कहते हैं, तो अगर वो बढ़ जाए, excess हो जाए, तो अत्यधिक हो जा रही है, याना, तो orbit के होंगे, और अत्यधिक हो जाएंगे, तो यह आपर excessive और high, modest का मतलब विनर्म होता है. Next is extinct, extinct का मतलब होता है, विलुक्त होना, बहुत असान सा word है, कि बहुत सारे एसे animal है, जो extinct होते जारहें, विलुक्त होते जा रहे हैं, इस धुनिया से, abolish, abolish अपरोने से, जिसका मतलब होता है, abolish कर देना, पहले भी हमने याद किया है, कि यह बोली, अब क्या हो यह समाप्त कर दी गई है, alive और living इसका पॉजिट वर्ड है, जिसका मतलब होता है जीवित रहना, नेक्स्ट है, असान सा वर्ड, fake, fake का मतलब नकली होता है, असान सा वर्ड है, बिल्कुल easy, ना, false इसका पॉजिट, false का मतलब क्या नकली होना, अपॉजिट वर्ड हो जाएगा, real और genuine, असान सा वर्ड है, नेक्स्ट है हमारा, fallacy, fallacy का मतलब होता है, परम सुख, यानि कि बहुत ज़्यादा खुश होना, सुखी होना, याद करेंगे, family city से, कि अगर city family हो, आपने देखा होगा, city जो होती है, वहाँ पे लोग, कैसे हम, एक ही जगा पर जो है, बहुत सारे लोग रहते हैं, मकान होता है, थोड़ा सा भी space नहीं होता, तो अगर city अगर family हो, अगर city अगर family हो, पूरी है, तो लोग भी खुश रह स्टोरी फिल्म का, crime fiction नहीं स्टोरी, यानि कि जो काल्पनिक होती है, real नहीं होती, false इसका sentence है, और real और factual जो है, इसका opposite हो जाएगा, factual fact से बना है, जिसका मतलब होता है, असली, next, florist, florist का मतलब होता है, समरिद्ध होना, याद करेंगे ऐसे, कि floor और rice, florist को divide करेंगे, floor और rice में, तो rice के floor जो है, marble लगे होते हैं, जो rice होते हैं, समरिद्ध होते हैं, उसके जो floor होते हो, कैसे होते हैं, तो लगे होते हैं क्या, तो उस पे tiles वगरा लगे होता है, florist का मतलब होना, thrives का क्या है, sentence हो जाएगा, opposite देख लिए, denigrate और hinder हो जाएगा, next, देखेंगे, previous discussion में से former ऐसे याद रखेंगे कि former prime minister, former prime minister, ठीक है, यानि कि भूत पुरु परदान मंतरी, और after और latter का मतलब होता है, बाद में, next है हमारा force, force का मतलब होता है, त्याग देना, पहले भी हमने याद किया, कि अब dawn ने क्या किया, सब कुछ त्याग दिया, क्योंकि police को उस प कहा, तो वो वाली मुवी, welcome back वाली मुवी में, dawn, तो revert इसका opposite हो जाएगा, जिसका मतलब होता है, lot आना, next है 45, 45 का मतलब होता है, मजबूत करना, fort से याद रखेंगे इसको, कि पहले के राजा मैं, राजा क्या करते थे अपने fort का, fort का मतलब कीला, उसको 45 करवाते थे, 45 क या फिर frail, जिसका मतलब होता है, दुरबल होना, तो इसको याद करो fail से, कि exam में वही बच्चे fail होते हैं, जो पढ़ने में दुरबल होते हैं, weak होते हैं, तो feeble of fragile, feeble of fragile इसका क्या है, synonym से feeble भी हमने याद किया है, कि feeble हो जाने से, क्या हो गया, कमजूर हो गया, fever हो जा है, बहुत मजबूत होता है, next is frugal, frugal का मतलब होता है, kifiety, यानि कि alp way, तो इसको frugal को याद रखेंगे, free girl, girl का मतलब girl, तो girl, डेली के बसों में free में travel करती हैं, और बहुत पैसे बचा लेती हैं, जो free है, डेली में क्या है, कि बसों में महिलाओं का ticket नहीं लगता, पैसा उनको free में traveling allow है, तो free और girl, यानि किफायती, तो उनके लिए क्या हो गया, किफायती हो गया, free में girl जो है, इदर उदर घूम लेती है, economical, इसका sinuam से, और extra virgin का मतलब होता है, खर्चीला, ये भी हमने याद किया है, कि extra virgin बढ़ जाएगा, जब आप क्या करोगे, खर्च करो लोगे पैसे किस पे, fast food पे तो, next है हमारा gallant, gallant का मतलब होता है, वीर, बहादूर, याद करेंगे, gallant को gallantry award से, तो gallantry award उने को मिलता है, जो वीर होते है, बहादूर होते है, तो courageous और brave, ठीक है, courageous और brave दोनों जो है, इसके sinuam से, और cowardly, इसका क्या है, opposite है, जिसका मतलब हो असान सा वर्ड है, gathering, gathering से याद करेंगे, सब लोग क्या हुए, gathering हुए है, जमा हुए है, और congregate इसका क्या है, स्रीम से congregate का मतलब मीटिंग भी होता है, Congress ने एक मीटिंग बुलाई, सब एकत्र होने के लिए, हाप पे क्या बुलाई गई, मीटिंग बुलाई गई, divide और disperse जिसका opposite word होता है, जिसका मतलब होता है, फैल जाना या पर छितराना, नेक्ट है genial, यह भी मैंने आपको याद करवाया था, दो word आपको याद करवाया था, एक तो याद करवाया था कि perfect होना, तो मैंने बोला था कि आगे एक और word आएगा जनेलिया डिसुजा से, यहाँ प पहले हमने याद करवाया आपको कैसे, और बूरिस, बूरिस, बूरिस का मतलब होता है दिहाती, और स्टाइल, यहनि कि assist, सतुरुता पूर्न, इसके opposite word हो जाएंगे, next word है गली, गली का मतलब होता है आनन्द, happy, happiness, तो गली को याद रखेंगे गली डंटा से, कि बचपन मे गली डलना, खेलने से ज़्यादा, हमारे लिए कोई भी आनन्द वाली बात नहीं थी, बचपन में गली डंटा से बड़ा happiness हमारे लिए कुछ नहीं था, उसके आगे हम सब कुछ भूल दाते थे, खुशी में गली डंटा खेलने से पहले, happiness इसका सिम्णम से, और वो, W-O-E जो है इसका अपोईट है सोग, next है गाईल, गाईल का मतलब होता है छल कपट, और इसको आप बिगाईल से याद रखेंगे, बिगाईल, टीक है, बिगाईल, G-U-I-L-E, हमने पहले भी याद किया है, one word substitution में बिगाईल को, कि महाभारत में कृष्ण भगवान कहते हैं, कि जब अचारे द्रोन पूछें कि क्या सच में अस्वथामा मारा गया है, तो तुम कहना हाँ, पर इंसान नहीं हाँ थी, और मैं उस समय बिगुल बजा दूँगा, ऐसा जो है युधिस्टर को कहते हैं, कौन भगवान किर्ष्ण और युधिस्टर करते हैं, नहीं माधव य जोटेगा जब कोई इनके बेटे के मरने के जोटी खवर फैलाएगा, तो उसे में क्या होता है, कि जब ऐसा बोलते हैं, द्रोनाचारे पूछते हैं कि क्या सच में अस्वथामा मारा गया, तो युधिस्टर बोलते हैं हाँ, पर कोई मनुस्य नहीं और हाथी, पर हाथी, जैसे हाथी बोलते हैं, जो मादव में क्या बजा देते हैं, क्रिस्न भगवान जो है, वो बिगुल बजा देते हैं, तो वही बोलते है, मादव यह तो छल कपट हुआ, इतनी लंबी यह सोरी जो है, सिर्फ एक वर्ड आपके लिए, तो याद कर लिजएगा माइन में यह तो बिगाईल का मतलब क्या हो जाएगा, छल कपट, कनिंग और डिसीट, जिसका मतलब होता है क्या, छल कपट करना, और इसका पोईट हो जाएगा, यानि की मानदारी, नेक्ट वर्ड हैगाड, हैगाड का मतलब होता है ठका मानदा, इसको याद रखेंगे हग से, हग, तोईलेट जाते जाते जो है परसान हो जाते हैं थक जाते हैं थोड़ा था फनी लगेगा लेकिन आपको याद करने तरीका यही मिला कि क्या होता है जब इंसान का पेट खराब होता है तो थक जाता है याद रखेगा जब इंसान का पेट खराब होता है थक जाता है गार्ड चलिए आगे देखे एक्जॉस्टेट इसका स्क्राइब होता है तो आजा नेक्स्ट वर्ड हमारा है हैंडी हैंडी का मतलब होता है आसान यानि कि जो हमारे हैंडी हो आप इसको बोलेंगे कि फोन ऐसा कर दो जो हैंडी हो बिल्कुल यानि मुबाईल ऐसा कर दो जो हैंडी हो और आपके हाथों में आसानी से आ जाए तो हैंडी का मतलब आसान और कि हैरस का मतलब होता है परिशान करना भुखू आसान सा वर्ड है हम बोलते हैं नग तो यह wire के आन्पिर हईनि अपरिशान किया है तो वह हो गया ओर इसके जो सिनोनिम्म से हो है hunter और ऑपर मॉलेस्ट आपने सुना होगा है उसके मॉलेस्टेशन का केस लगा है मिनसके का केस लगा है मतलब हैस्मेंट का केस लगा है तो यह मौलास्टेशिन और जिसका मतलब होता है परिसान करना सिनोनिम से यह हैरस का उसके बाद है रिलीव का मतलब होता है दुख दूर कर देना जो कि इसका opposite word है चलिए next word देखेंगे human human का मतलब होता है दयालू ये भी बहुत आसान है याद करना आप human से याद करेंगे ये human को भगवान ने इसलिए बनाया है ताकि वो दूसरे जानवरों के प्रति क्या रह सके तो देयालू रह सके तो human का मतलब क्या हो जाएगा kind, देयालू, sympathetic और इसके जो opposite word हो जाएगे वो हो जाएगा cruel, unkind यानि कि निर्दई वेक्ती नेक्स देखेंगे वह है immense, immense का मतलब होता है बहुत बड़ा है फिर विसाल होना, बहुत असान सा word है ये और हम common language में यूज करते हैं इसको immense, immense का मतलब बहुत बड़ा है विसाल ठीक है, इसके जो synonym से वह है massive, gigantic भी हो सकता है, massive भी हो सकता है, और भी बहुत सारे इसको synonym स लेकिन जो दिया हुआ है मैं वही याद करवा रहा हूँ massive, बोलता है न massive around में, यह बहुत बड़ा, और tiny, tiny का मतलब बहुत छोटा जो कि इसका क्या है, intonim से opposite word है, next है impoverish, impoverish का मतलब होता है गरीब, देखो इसको याद करने के लिए आपको जो है इसके बीच वाले word को देखना पड़ेगा, पावरिस, I am poverty, ठीक है, poverty का मतलब क्या होता है गरीबी, तो I am poverty, ठीक है, I am poverty का मतलब क्या है, मैं गरीब हूँ, मैं गरीबी रेखा के नीचे हूँ, तो याद हो जाएगा आपको, impoverish का मतलब क्या हो जाएगा, गरीब, और penniless, penniless का मतलब होता है, Pi Pi को मोhtاج होना तो Pi Pi को वही मोhtاج होगा जो क्या होगा गरीब होगा बाकि deepest इसके है relevant ये भी मैंने आपको याद करवाया Fluency in English अना तो अमीर लोग क्या होता है Fluency in English होते है Rich, Rich का मतलब धनी अपोजित वर्ड है के Next है粤 Incignment Inclement का मतलब होता है निर्दई थी के इसको याद करेंगा आप इंक्रीमेंट इंक्रीमेंट का मतलब जब 설lory में बढ़ोत्री की जाती है उसको इंक्रीमेंट बोलते हैं तो उसी से आपको याद रखना आ हिए कि जब इंक्रिमेंट की बात आती है तो boss बड़े क्या हो जाते हैं, increment हो जाते हैं, निर्दई हो जाते हैं, जब employee जो हैं, क्या करते हैं, boss को बोलते हैं, कि increment कर दो salary में, तो boss जो हैं, उसी time में increment हो जाते हैं, निर्दई हो जाते हैं, और increment नहीं करते हैं, सिन्विम से unfavorable, dignified और opposite जो वर्ड हो है mild, mild का उन्दा विनर्म होता है जो कि इसका ठीक opposite है next है indolent, indolent का मतलब होता है आलसी या फिर निस्किर्य होना, याद करेंगे ऐसे कि indolent को थोड़े दिर के पढ़ेंगे indolent, तो आलसी कहीं कि हर मा जो है अपने बेटी से यही कहती है, आलसी कहीं कि तेरे लिए क्या सस्राल, तेरे लिए क्या सस्राल में डोली लगा करके रखेंगे तेरी सास, जो इस तरह से आलसी पना होकर के बैठे रहती है, चल कुछ कामधामी सीख ले, ऐसे हर मा बोलती है लाइवली, लाइवली का मतलब भी होता है सकीर होना, ठीक है, अपोजिट है इसका इंडॉलंड का, नेस्ट है इंडॉमिटेबल, इंडॉमिटेबल अपोजिट है किसका डॉमिटेबल का, डॉमिनंस आपने याद किया था, कि अंग्रेजों ने अपना क्या किया, डॉमिन जिसको जीता जा सके जैसे भारत को जीता था अंगरे जोने और indomitable का मतलब होता है जिसको जीता ना जा सके तो यह अपोजिट of dominant और unconquerable इसके synonyms हैं और invincible यह भी जो है इसके synonyms है हमने पहले भी याद किया है invincible इनसे win करना जो है impossible है क्योंकि यह अजय है और cowardly का मतलब होता है कायर जो कि इसका अपोजिट है नेस्ट इंडस्ट्रियस का मतलब होता है महनती तो याद करेंगे इंडस्ट्री से कि इंडस्ट्री में महनती लोगों कोहीं काम मिलता है इंडस्ट्री में क्या मिलता है महनती लोगों कहीं काम मिलते हैं डिलिजेंट तो फिर से आ गया कि दिल्ली में जंट जाकर के जो हैं इंडस्ट्री वगएरा में कंपनी वगएरा में बहुत महनती आप पिक्चर देख पा रहे होंगे तो डिलिजेंट का मतलब होता है महनती लेदार्जिक और इंडॉलेंट अभी सुस्ति है इसमें दिन भर लेजी की दरा लेटा रहता है तो लेदार्जीक आगे भी आएगा में वट के तोर पर वहाँ पर में इसको देख लेंगे हैं नेक्स देखिए कहा है इंफॉर्म का मतलब होता है कमजोर आपोज़ूट ऑफ फर्म हमने याद किया है फर्म का बहुत ज़ादा मजबूत होना, firm होना और उसी का अपोजिट है, inform, inform का मतलब होता है, कमजोर होना, ठीक है, weak होना, तो इसका अपोजिट है, strong, strong का मतलब बलवान होता है, next, initiate, आसान सा वड़ा है, किसी भी काम का क्या करना, initiate करना, initiative से याद रखेंगे इसको, तो initiate का मतलब क होता है, आरंब करना, कोई भी चीज सुरू करना, start करना, उसको initiate कहते हैं, और start इसके synonym से, और opposite वड़ है, finish, खतम करना, conclude का मतलब भी खतम करना होता है, यह सब बहुत आसान से वड़ है, initiative वगएरा, हम daily language में यूज़ करते हैं, जदे देखो यह भी, instant, instant मुझे यह चीज चाहिए, मुझे कह चाहिए, यह instant चाहिए, तुरंत चाहिए, तो वह यह instant का मतलब तुरंत होता है, और इसके जो synonym से हैं, जैसे immediate, हम यह भी बोलता है, immediately, immediate, synonym से इसका, और opposite word है, delay, delay का मतलब देर से, gradually का मतलब धीरे-धीरे, graduate, यह भी याद आएगा आगे, ठीक है, gradual word ज देखेंगे वहाँ पर, next है, jetison, jetison का मतलब होता है, बाहर fake देना, याद करने का तरीका इसका ऐसा है, कि jet और sun, दो पार्ट में divide कि जाएगा, jet, jet का मतलब जहाद याद रखना है, और sun का मतलब beta, तो jet में सामान ज्यादा हो जाने से, उसे बाहर fake दिया गया, ठीक है, jet में जहाज पर जादा समान हो जाता है, नाव पर जादा समान हो जाता है, तो इसे बाहर fake दिया जाता है, क्योंकि जहाज याद डूब न जाए, तो उस तरह से आप इसको याद रख सकते है, synonym से hurl और eject, ठीक हरl और eject का मतलब होता है, बाहर fake देना, निकाल देना, और accept का मतल जाता है, कुसल था, ठीक है, कुसल होना, skilled होना, dexter city होना, तो उसी को बोलते हैं, क्या हम neck, याद करेंगा, neck का मतलब गला, ठीक है, गरदन, तो नीरत चोपरा, neck तक खीच कर, यह जैवलिन फेकने में कुसल है, यह बिल्कुर, skill है, अच्छे हैं, जो है, नेक तक खीचते ह हैं, तो neck का मतलब कुसल याद रखना है आपको, और dexterity, dexterity को याद रखने का तरीका आगे बताऊंगा, यह भी main word के तौर पर आएगा, dexterity, उसको भी हम वहाँ पर देखेंगे, क्या है, एंटोनेम से dullness और inability, जिसका मतलब होता है, निरस्ता, अच्छम्ता, योग्यना होना, तो यह इसके opposite word है, next है हमारा, lack desical, lack desical का मतलब होता है, आलसी वेक्टी, या फिर आलसी बोल सकते हो, सुस्त बोल सकते हो, तो lack इसमें एक word आरा, lack, lack का मतलब होता है, कमी, तो जिसमें कमी होगा, वो सुस्त होगा ही, बोलता है न, तुझ में एक ही कमी है, तो बहुत जाज़ा सुस्त है, तो वह यह हो जाएगा, lack desical का मतलब क्या, कमी, careless, इसका synonym से, और atheistic का मतलब होता है, उत्साही व्यक्ती, हैना, जो कि इसका opposite word है, next है, leathergic, अभी तुरंद मैंने बताया था, कि आगे जो है, leathergic का मतलब होता है, सुस्त, इसको याद करेंगे, लेटा रहता है, जी, लेटा रहता है, जी, तो लेटा रहता है, जी, अजी ये दिन भर, लेजी की तरह लेटा रहता है, हैना, पापा ऐसा ही बोलता है, ना, मम्मी को हमारे बारे में, कि जब हम थोड़ा सा भी लेट जाते हैं तो पापा जैसे ही देख लेता है मम्मी से बस एही बोलता है कि ये तो दिन भर लेटा रहता है जी कितना सुस्त है तो लेजर्जिक का मतलब हो जाएगा सुस्त वेक्टि इनक्टिव और लेजर्जि जो है इसके सिन्निम्स हो जाएगे और लाइवली इसका पॉजिट वड़ जाएगा जिसका मतलब होता है जेवन्त या फिर सकिर्य नेक्ट है लक्वेसस लक्वेसस का मतलब होता है बातूनी होना देखो इसमें जो लक्वा वड़ आ रहा है ल-o-q-u-a इसका मतलब होता है तो जहां पर भी ल-o-q-u-a समझ लेना टॉकिंग कहीं बात होगी है मतलब टॉक करने जो है को यह ऐसा वर्ड होगा जो टॉक करने से लेटेड होगा याद रखेगा और बाकी जो इसका पोजिटीव वर्ड है वह याद करवाया कि टैसी टर् और एक हम इसजिगी याद करना उन्हीं होग.. तो टेक्सी टर्ण रखेंश रेता है ताकि accident ना हो जाए और reticent को मैंने याद करवाया था आपको रहती सांत से कि वो सांत रहती है मिंस बोलती नहीं है तो दोनों बड़ याद रखेंगे आप इसके opposite है नेक्स्ट ममूत मेमत का मतलब होता है विसाल ठीक है मेमत का मतलब विसाल याद करने का तरीका ऐसे आपको याद रखना है महावत महावत ठीक है महावत क्या होता है तो महावत जो हाथी का केर टेकर होता है उसको हम कहते हैं महावत तो महावत जो हाथी की पीट पे बैथा रहता है और हाथी कैसा जानवर है तो हाथी एक विसाल जानवर है जाइगनेटिक है बिल्कुल विसाल है तो महावत के साथ एक विसाल हाथी होता ही है याद रखेंगे मैमत का मतलब एक विसा है ना जी और यहाँ पर जो सिंडूम से वह है जाइगनेटिक तो जाइआंट से आपको याद रखना है राक्षस कैसे होते हैं जी आंट बहुत बड़े-बड़े होते हैं और असान सावड़ हैं अनॉर्मस का मतलब होता है बहुत बड़ा और चलिए इस तरह से हो गया हमारा जो इसका एंटोनेम से वह भी देख लेंगे लिखा हुआ है इंफाइनाइट मल का मतलब होता है अति सुक्ष्म यहने की छोटा होना याद करेंगे इसको भी नेक्स हमारा मियंडर मियंडर का मतलब होता है दिसाहीन या फिर घूमना इधर से उधर भटक जाना याद करेंगे मंदिर से ठीक है मंदिर से याद करेंगे मंदिर से याद करेंगे तो आसान हो जाएगा कि भारत में इतने बड़े-बड़े मंदिर हैं कि जिसमें आप जाओगे तो गुम हो सकते हो इतने बड़े-बड़े मंदिर हैं तो यही याद रखन बेंडरिंग से कि बंदर इधर उदर भठकते रहते हैं और डिटर्माइंड का मतलत है निर्धारित करना जो कि इसका क्या है अपोजिट वर्ड है चलिए आगे देखेंगे देखें अब ऐसा कंफ्यूज नहीं होना है एक वर्ड मैंने आपको और टेंपल से याद करवाया है इसको मैंने आपको याद करवाया है मंदिर से और एक मैंने आपको एमपल याद करवाया था टेंपल से कि एमपल यानि कि टेंपल की कोई कमी नहीं है कहां इंडिया में तो वो इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है वो मैंने आपको याद करवाया था टेंपल से एमपल और यहाँ पर मीयंडर में आपको याद कर वा रहा हूं मंदिर से कि मंदिर में भटक भी सकते हैं तो इसमें refuse मत हो ना दूने वर्ड में next हमारा mellow mellow का मतलब होता है मधूर तो melodious से आप याद रखें लोगे melodious song यानि कि मधूर याना मधूर गीत melodious song melody बोलता है ना उसके sound बहुत melodious है मन्स मधूर है genial इसका synonym से पहले भी हमने याद किया genial को जेनलिया डिसुजा से और hard नेव का मतलब होता है भोला भाला तो नेवी से याद किजिएगा आप इसको कि नेवी वाले बड़े frank और ingenious होते हैं नेवी वाले कोई भी आर्मी ओफिसर हो तो बहुत अच्छा होता है नेव होता है तो यह इन जेनस याद रखेंगे बहुत ज़्याद क्या होते हैं भोले का मतलब होता है धूर्थ चालाग और experience का मतलब अनुभवी याद रखेंगा नेक्स्ट है हमारा novel novel का मतलब होता है अद्भुत और नया याद करेंगा novel को novels है ठीक है पापा एक new novel खरीत करके लाए है जो कि क्या है नया है और अद्भुत है याद रखेंगा बैनल और old का मतलब होता है पुराना या फिर तुछ जो कि इसका क्या है opposite word है याद रखिएगा बैनल और old जो है novel का opposite है next obscure obscure का मतलब होता है obscure a aspast तीक है obscure का मतलब होता है aspast clear ना दिखना confusing होना याद करेंगे ओ भाई बसकर जब हमारा दोस्त कुछ clear नहीं बताता जब हमारा दोस्त जो है कुछ clear नहीं बताता तो हम क्या कहते हैं बोलता है ना भाई बसकर अब सीधे सीधे बता क्या बात है अना clear बता क्या बात है तो वहीं हो जाएगा confusing और unknown जिसका मतलब होगा इसका synonym obscure का ठीक है obscure का synonym से confusing और unknown और अपोजिट वर्ड है clear नेक्ट ऑर्थोडॉक्स ऑर्थोडॉक्स में दोता है प्रावगत कीवर्ड देखेगा और इसको याद करने का तरीका जो है और्थोडॉक्स तो बस इसको ऐसे याद करो और थोडो और थोडो जब दो को क्या है यह हमारा ट्रेडिशनल डायलोग है बिल्कुल परंपरा है हमारी कि हमें कितना भी जाजा मिल जाए तो हम फिर भी भगवान को क्या बोलते हैं भगवान बस थोड़ा और मिल जातो ना तो बढ़ियां बहतो यानि कि बढ़ियां भैतो का मतलब अच्छा होता तो और तो डॉक्स का मतलब होता है परंपरागत यानि कि ट्रेडिशनल चलते आ रहा है हम सब बोलते हैं तो हेरेटिकल और अन करदेना निकाल देना इसको बारबर मैं आपको याद करवाता हूं एक्स्ट्रा साइज से टीक है एक्स्ट्रा साइज होने की वज़र से उसे कि वो सबका खाना खा जाता था क्या है कि गाउं में जितने भी खाना है आप सबका खाना खा जाओगे और आपका साइज बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा तो आपको लोग क्या करेंगे गाउं से निसकासित कर देंगे निकाल देंगे एक्सपेल कर देंगे बैन कर दें है जिसका मतलब होता है सांत करना तो पीस का मतलब भी सांती होता है पेसी फाई का मतलब भी सांती होता है तो काम डाउन और सूध का मतलब क्या हो जाएगा तो सांत करना किसी को calm down करना और opposite है in raise in raise का मतलब होता है गुससा दिलाना और याद करेंगे pair और लौस से तो उसने अपना जो एक pair loss कर दिया, एक danger, यहनि कि dangerous stunt करने में, उसने एक dangerous stunt करने में, अपना एक pair loss कर दिया, यहनि अपने दोनों पैर जो है खो दी है, याद हो जाएगा pair loss का मतलब क्या, dangerous, hazardous, hazardous का मतलब भी होता है, खतरनाक, dangerous, और safe इसका opposite word है, जिसका मतलब होता है, सुरक्षेत, next, philanthropist, philanthropist का मतलब होता है, परुपकारी विक्ति, तो पहले भी मैंने आपको याद करवाया है, file का मतलब love होता है, phil file का मतलब love, अथ्रोप का मतलब क्या होता है, manov, यहनि कि human, तो human से जो प्यार करे, तो उसको क्या कहते है, philanthropist कहते है, इसके synonym से benefactor, और humanitarian, तो human को कैसा होना चाहिए, परुपकारी होना चाहिए, और beanie पहले भी आपको बताया है, beanie root word है, जिसका मतलब होता है, अच्छा, good, तो benefactor का मतलब philanthropist, opposite है, miser, miser का मतलब love होता है, next है pinacle, pinacle का मतलब होता है, सिखर, और इसको याद करने का तरीका ऐसा है, कि अच्छा, पिनाक, आपनों जान करते हैं, तो महादेव धारन करते हैं, महादेव रहते का हैं, तो सिखर पे रहते हैं, कहां रहते हैं, कहलाज सिखर पे रहते हैं, तो pinacle का मतलब क्या हो जाएगा, सिखर, याद रखेगा, पिनाक, धनुस नाम है, भगवान संकर के धनुस का नाम है, पिनाक और भगवान स का मतलब होता है चटपटा पिकेंट का मतलब होता है चटपटा तो इसको पिकल से याद रखिए कि पिकल कैसा होता है पिकल का मतलब आचार और आचार कैसा होता है तो चटपटा होता है आना aos पाइसी और पीलिंग इसके सिनोनेम से और आप अपॉजिट ja平 and the latter श करने प्री का मतलब पहले और साइज का मतलब क्या साइज तो सूज लेने से पहले हम क्या करते हैं उसे पैर में डाल करके देखते हैं कि साइज सटीक आ रहा है कि नहीं हम देखते हैं पहले क्या करते हैं सूज जब लेना होता है तो हम उसकी साइज चेक करते हैं पैर में डाल करके कि accurate है या नहीं हमारे पैर में यह accurately fit हो रहा है नहीं तो precise का मतलब सटीक और accurate इसका सिम्निम से और वेक का मतलब इसका हो जाएगा opposite वेक का मतलब असपस्ट ठीक है पहले भी याद करवा है वेक मैंने आपको persuade का मतलब असपस्ट इतिक जीओं से और दिक्कत याद रखिए आप उसको नियार करें का तरीका है कि पहले कोई भी काम में отcled आती है पहले पहले प्री का मतलब पहले कोई भी काम में दिक्कत ही आती है, कोई भी काम आप सुरू करोगे ना पहले आपको दिक्कतों का सामना करना ही पड़ेगा, तो यह प्रिडिक्टमेंट का मतलब हो जाएगा, कठिन परिस्थिती, यह ना, प्लाइट और डिलेमा, डिलेमा का मतलब तो द्वीधा में भी होता है तो यह दोनों इसके सिनुनिम से और सॉल्यूसन इसका क्या है अपोजिट वड़े जिसका मतलब होता है समाधान याद रखेंगे तीम-चार बार रट लेंगे याद हो जाएगा नेक जब प्रिवेंट का मतलब रोकना होता है तो आपने बहुत होगा block, blockage, यादि रोक देना, वर्ट कर देना और induce इसका क्या है तो आपोजिट वड़े जिसका मतलब होता है प्रिवेरित करना, बढ़ावा देना डेको यहां पर क्या है czy रोक और रास्ता बस दो तरीके चाटान और तो अगर कोई आपके रास्ते में चट्थान बना हुआ है मतलब क्या कर रहा है वो आपको रोकने को सिस कर रहा है आप रास्ते को क्या कर रहा है बंद कर रहाACH आपको हुआ है यहां पे जो राश्टा रोका रहे है, आपको delay करवा रहा है, तो procrastinate का मतलब होता है, बंद करना, delay करना, और expedite का मतलब होता है, सीगर करना next देखेंगे prompt prompt का मतलब होता है सीगर जल्दी करना तो आप इसको देखो ऐसे याद कर सकते हो PT ठीक है last में PT है और यहाँ पे क्या है pre pro ऐसे याद रखेंगे pro है pre है तो अगर आपको PT निकालनी है अगर आपको क्या निकालनी है PT निकालनी है तो आपको math जो है quickly solve करना होगा ठीक है यहाँ पे pro को सोड़ी दर के लिए अगर pre पढ़ लो prelims पढ़ लो और यहाँ पे PT दिया हो है तो अगर आपको prelims या फिर PT निकालना है तो आपको math जो है exam में सीगरता से quickly solve करने होगे synonences के है immediate और quick और जो opposite है वो है sluggist sluggist का मतब सुस्थ होता है next है prosperity prosperity का मतब होता है समरिद्धी होना यह बहुत ज़्यादा अमीर होना यह पहले भी मैंने आपको याद करवाया है कि आज के time में लोग एक दूसरे से ज़्यादा है एक दूसरे से prosperity का मतब समरिद्धी याद रखिएगा आज के time में लोग परस्पर एक दूसरे समरिद्ध होने में लगे हैं wealth wealth का मतब धनी धन और adversity का मतलब होता है विपत्ती जो किसका opposite word है next है quest quest का मतलब होता है रद करना cash और स्विकार करना आप इसको याद करेंगे cash से की cash जब मैंने professor को cash देने से मना कर दिया जब मैंने professor को cash देने से मना कर दिया तो उन्होंने मेरा form क्या कर दिया reject कर दिया उन्होंने क्या कर दिया मेरा form reject कर दिया क्योंकि उन्होंने थोड़े पैसे चाहिए थे तो नहींने क्या कर दिया, अस्विकार कर दिया मेरा form लेने से, तो quest को आप cash से याद रखेंगे, reject और crush, ठीक है, reject और crush, इसके synonym से, तो आप ऐसे भी relate कर लो कि जब मैंने cash देने से मना किया, तो professor ने मेरा form क्या कर दिया, reject कर दिया, और crush करके dust bean में फिक दिया, और कहा कि जा तुम्हारा form नहीं भरूँगा, support का अंदर समर्थन देना, जो कि इसका opposite word है, next is querulous, querulous का मत्दब होता है, सिकायती, आसान सा word है, querulous से याद रखेंगे, कि querulous का main reason क्या होता है, querulous यानि कि लड़ाई जगड़े का main reason क्या होता है, complain करना, जब एक दूसरे से की लोग complain करते ह तब ही तो लड़ाई जगड़ा start होता है, तो careless का मतलब सिकायती, और grouchy, और complaining, इसके क्या है, तो इसके synonym हो जाएंगे, और uncomplaining जो है, इसका हो जाएगा opposite word, जिसका मतलब होता है, सिकायत ना करने वाला, चलिए, आगे देखेंगे, आगे है receipt, आसान सा word है, receipt, receipt का मतलब क करना, तो यह इसका जो है trick जो है, आपको याद रखना है reduce, receipt और reduce, देखेंगे कितना कम लगर है, reduce का मतलब कम करना, receipt का मतलब भी कम करना, to receipt, reduce, दोनों सेम बर्ड है, when इसका synonym से, when का मतलब होता है, कम ही होना, और when को मैं आपको याद करआया, one से, कि आज के time में, one जो है है क्या होते जा रहें कम होते जा रहें advanced और extend इसके अपॉजिट वर्ट है जिसका मतलब होता है उन्नती और विस्तार करना है सब्सक्राइब इसको याद करेंगे कि अरे डंडा तो बच्पन में जब कोई अन्नैसेसरी काम करते थे हम तो मम्मी क्या बोलती थी दंडा लेक्या आओ तो इस दिन पर क्या करता है अननेसेसरी काम करते रहता है तो अननेसेसरी हो जाएगा रिकवायर और कंसाइज क्या हो जाएगा इसका अपोजिट वर्ड जिसका मतलब होता है आवस्तिक और संचिप्त चलिए देखिए अगला है रिलेंक्विस रिलेंक्विस का मतलब होता है त्यागना या पर छोड़ देना याद करेंगा हम ऐसे कि रे लिंक अरे लिंक तो अरे ích Relinqist वर्ड जो है Link का क्या है Apposite है Link का मतलब क्या होता हैтак Link means क्या होता है जुड़ना होता है लेकिन यह क्या होता है यह लेकिन यह क्या है Relink है Luck ma Todo जेंगे से और retain और continue जो है इसका opposite word हो जाएगा जिसका मतलब होता है continue करना next है reticent देखो कितनी बार मैंने आपको याद करवाया reticent finally यहाँ पर main word के तोर पर आ गया है रहती सांथ reticent को कैसे याद रखेंगे रहती सांथ तो वो सांथ रहती है मैंस क्या कम बोलती है वो सांथ रहती है मैंस क्या कम बोलती है तो reticent का मतलब क्या सांथ रहना, अलपभासी, silent रहना communicative और talkative इसका opposite word है जिसका मतलब होता है बहुत ज़्यादा बात करने वाला या फिर मिलनसार next है retreat, retreat का मतलब होता है पीछे हटना तो ऐसे याद करेंगे कि अगर आप किसी के साथ अच्छे से treat नहीं करोगे retreat अगर आप किसी के साथ अच्छे से treat नहीं करोगे तो आपसे 2 कदम पीछे ही हटेगा ना आपके पास थोड़ी आएगा पीछे ही भागेगा Donc retreat का मतलब पीछे हटना आजकल बहुत चला हुआ है ना comment box में सब बोलता है savage reply अना what a savage answer तो मतलब क्या बर्बर और brutal इसका opposite word है sorry brutal नहीं brutal इसका synonym से brutal का मतलब निर्दई, बर्बर, savage इसका opposite word है civilized और cultured ठीक है इसका opposite क्या हो जाएगा cultured और civilized इसका मतलब होता है सब भी है next word है scanty, scanty का मतलब होता है alp यानि कि come यह देखो scant से बना हुआ है s-c-a-n-t यह भी मैंने पहले आपको याद करवाया है कि us can't हम नहीं कर सकते हम यहां पर क्या है जो trick बनाई थी मैंने कि we can't do anything in such amount we can't do anything in such amount यानि इतने कम पैसों में we can't do अना हम कुछ नहीं कर सकते है तो वही है alp इतने कम पैसों में scanty का मतलब हो जाएगा alp यानि कम limited और meager, meager पहले भी आया है कि अगर मगर वही करता है जिसके पास कमी होती है limited असान सा बड़ है profuse का मतलब होता है आधिकता जो कि इसका antonym से है next है serene, serene का मतलब होता है sand往 nirmal होना, याद करेंगे इसके sireena that williamson से quiожалуйста, serene à williamson You kia करते है खेलिटे time में बहुत जब क्या रहती है, qaam रहती है serene williamson के क्या करती है खेलिते time में बहुत जब काम रहती है तो वही हो नेक्ट है सिलेंडर, सिलेंडर का मतलब होता है पतला, और सिलेंडर को आप याद रखेंगे सिलेंडर से, टीक है, C-Y-L-I-N-D-E-R, सिलेंडर से, तो वो इतनी पतली है, वो इतनी पतली है कि एक गैस सिलेंडर नहीं उठा सकती है, वो इतनी पतली है कि एक गैस सिलेंडर न मतलब होता है आगामी यानि कि आने वाला इसको हम बोलते है subsequent और consecutive इसका जो है synonym से consecutive का मतलब लगातार आने वाला यह हमने math में पढ़ा है subsequent और prior और preceding प्रिसीडिंग प्रिसीडिंग जो है इसका कहा है पुरवर्ती होता है पहले वाला preceding number आपने पढ़ा होगा जरूर आपने पढ़ा होगा preceding number, succeeding number, successor, predecessor यह से पढ़ा होगा आपने तो उसी का होता है आगामी या पिर पुरवर्ती पहले का तो subsequent का मतलब होता है आगामी और consecutive इसका synonym से next हमारा subtle subtle का मतलब होता है सुक्ष में या फिर तो देखो subtle को ऐसे Seems subtle को याद करेंगा रोके सब टल्ली से सब तल्ली तो सब पी करके टल्ली है इसलिए सब को चोटी छोटी दीख रही है इसलिए बढ़ी चीजें है तो चोटी छोटी दीख रही है कि आप जब कोई पी लेता है वाक्त तो तो उसको कुछ चीज नहीं दिखाई देती हैं या फिर छोटी-छोटी दिखाई देती हैं वह यह आप एंडर्स्टेटेटेड इसका सिनुनिम से और हाड इसका अपॉजिट वड़ जिसका मतलब होता है कठोज या फिर बड़ा सफिसेंट का मतलब होता है परियाप्त होना आसान सा वर्ड है इजी है बिल्कुल सफिसेंट का मतलब क्या तो परियाप्त बोलता है कि इतना मेरे लिए क्या है सफिसेंट है इनफ है इनफ है इसका सिनुनिम से और इनडेक्वेट इसका अपॉजिट वड़ जिसका मतलब होता के से नौलेट होना सुपरफीशल नॉलेग होना उसे को बहुता है सुपरफीशल असान सलो चिछला आप इसको बोस्कते हो गहरा नहीं होना चिछला होना उपर उपर से होना और एंटोनेम से इसका जैन विन्ट, होना मतलब होता है सक्च्छा नेक्ट एस सुपर फ्लूवस देखें सुपर फ्लूवस भी अगर आप competitive के preparation कर रहे हो आप सपेसली ऐसे सीखी तो आपने सुपर फ्लूवस के बारे में सुना होगा सुपर फ्लूवस एक chapter भी है कि जब जरूर से ज़्यादा अधिक मतलब कोई sentence में जरूर से ज़्यादा वर्ड यूज किये जाते हैं सुपर फ्लूवस तो उसको हम बोलते हैं अनावस्यप और वह गलत होता है ब्रदर में चुनने को आता है जैसे हम यहाँ पर मैं लिखके बताता हूं जैसे ही इद माई कजन ब्रदर ध्यान ते देखिएगा आपका इरर भी इससे एक सॉल्व हो जाएगा अगर एक्जाम में आया तो तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं यहाँ पर सूपर फ्लूवस क्या है यहाँ पर सूपर फ्लूवस है ब्रदर क्या है यहाँ पर सूपर फ्लूवस है ब्रदर क्योंकि कजन का मतलब ही होता है चचेरा ममेरा फुफेरा भाई तो आपको यहाँ पर भाई या फिर बहन आप अगर एकजाम में आता भी ऐसा, तो आप यहाँ पे ही एरर चुनेंगे, कि यहाँ पे brother या sister नहीं होगा, क्योंकि cousin का मतलब भी क्या होता है, brother या sister, तो examiner जो है समझ जाएगा कि यहाँ पर आप क्या बताने की कोसिस कर रहे हो तो यह brother word क्या है superfluous है तो अब आपको समझ में आ गया होगा superfluous क्या होता है तो असान सा है तो इसका जो synonym से वह है extra और एंटोनेंज जो है वह है necessary necessary next is surpaticus शरपaticus का मतलब होता है गुबत इसको ऐसे याद करो सियोर पती से शियोर और पती तो हर पतनी जो है शयोर होती है कि उसका पती जुह है उसका कुछ secret छुपा रहा है तो इस तरह से आप इसको याद रख सकते हैं तो अर्पेटीसस का मतलब हो जाएगा गुप्त फिए इसका सीकरेट और सेकरेटिव और ओपोजिट है वह है ओपन ओपन का मतलब हो था असपस्ट क्लีर भी इसका एंसर हो सकता है अपवजिट में नस्ट चे अन्रूली he Iए का मतलब होता है औन participants देखो जो रूलण और गूलेशन में नहीं है तो अन ओनें देखिंग कि क्या लॉलेश थ हैं यहानी orderly का मतलब होता है वेव़ेस्थ बल्कूर आडर नेश्ट ए उτιक्वाइट्न वाइड्ल वाइटल का मतलब होता है महत्यपून, अत्यावस्तक, तो हम बोलता है ना कि जैसे क्या है कि रिवाइटल, रिवाइटल क्या है, तो रिवाइटल जो की बॉड़े के लिए क्या है, बहुत ज्यादा इसेंसियल है, इसेंसियल का मतलब जरूरी होता है, तो वाइटल, का मतलब होता है होसियार होना चालाक होना अलर्ट होना तो ऐसे याद रखेंगे वार से कि वार जब एक युद्ध होता है वार होता है तो आपको क्या रहना पड़ेगा तो आपको अलर्ट रहना पड़ेगा क्या रहना पड़ेगा आपको हमेशा अलर्ट रहना पड़ेगा ह कोई भी दुस्मन आपके किदर से भी अटैक कर सकता है और रास और केरलेस का मतलब होता है जल्दी बाजी में या फिर लापरवा यह इसके अपॉजिट वर्ड हो जाएंगे की बहुत ज्याज था न था के ओना सघ्चा मांदा होना जासे 25 nap以 याद करेंगे जब हम और अफिस से थकर मांद आते हैं तो क्या कड़ते हैं सबसे पहले कपड़े जो वियर किया हो होता है हमने उसको हम खोलते हैं तो कपड़े खोलते हैं कपड़े पहने हुए होते हैं उसको खोलते हैं तो याद हो जाएगा आपको इस तरह से है इंक पॉचित हुप है टरु ताज नेक्ट व्यवर्ड आसान सा है वियर्ड बोलते यहें कितना फौशन सो इसका मतलब होता है سमान से एबरेजन का मतलब होता है तो अब मिलने लगी है तो बड़ी असमान्य बात है uusual बात पहले नहीं मिलती थी अब मिलने लगी है नहीं मिल्ने लगें मिल्स हो जाना अपने प्तह से क्या हुजाएगा थ्यागना ये छोड देना ना ज्रुंड देना जूड यानि कि जूड क्या हो जाएगा जूडना लेकिन इसके पहले ड्यंगेर чудu रग गया तो आप जूड़ेंगे त्याग त्यागना swipe announce इसका synonym से और acquire इसका opposite है जिसका मतलब होता है प्राप्त करना next abolish abolish का मतलब होता है समाप्त करना बहुत बार हमने याद किया है यह बोली अब क्या हो गई है समाप्त हो गई है यह बोली क्या हो गई है यह समाप्त हो गई है लोगोंने बोलना CHोड़ दिया तो और मेरी सहमती के नुसार अकॉर्ड और कंफर्ण से कंफर्म याद रखेंगे तो याद हो जाएगा आपको इस तरह से और डिजाइगरिमेंट इसका पोजिट वर्ड है डिजाइगरी होना और सहमत होना नेस्ट है अकस्टम्ड का मतलब होता है सामानने या फिर नेमित तो देखो कस्टम्ड को याद रखो कस्टम से तो कस्टम क्या होते हैं सामानने सी बात है कि हर किसी का हर वेक्ति की घर का एक कस्टम होता है रिती रिवाज होता है यह तो समानने सी बात है यहना हैबिट वाली नेस्ट है acquire, acquire का मतलब होता है प्राप्त करना, यह भी आसान सा वर्ड है acquire, याद रखने का तरीका ऐसा है कि acquired से याद रखेंगे, कि उसने कुछ चीजे acquire की, बिंस क्या कि खुझ से प्राप्त की, खुझ से उसको पाया, उसको बोलता है acquire करना, procure करना, disperse का मतलब होता है, बिखेर देना, जो कि इसका opposite है, चली, आगे देखेंगे, अगला जो word है हमारा, वो है addon, addon का मतलब होता है, सजाना, किसी भी चीज़ को क्या करना, सजा देना, तो इसको door से याद रखेगा, यह door, ठीक है, तो क्या होता है, कि दिवाली में हम सब door को, window को क्या करते हैं, चमकाते हैं, सजाते हैं, और addon का मतलब होता है, सजावट करना, तो हम दिवाली में अपने door वगएरा को अच्छे से सजाते हैं, धोते हैं, उस पे फूल मारा, लड़िया वगएरा लगाते हैं, तो addon का मतलब सजाना, और beautify, इसका sentence हो जाएगा, beautify करना और disfigure जो होता है, वो होता है, बिगाड़ना, next is alert, alert असान सा word है, जिसका मतलब होता है, सतर्क होना, watchful होना, और opposite word है, careless होना, यह सब असान से word है, next is anxiety, anxiety भी बहुत असान सा word है, हम बोलते हैं, कि anxiety है, मिन्स क्या है, व्याकुल है, मुझे anxiety हो रही है, मिन्स क्या, मुझे हो रही है, परिसानी हो रही है, तो anxiety का मनदर चिंता, परिसानी, व्याकुलता, और वरी जो है, इसका synonym से, और certainty का मतलब होता है, निश्चे, जो कि इसका opposite word है, certain होना, next है, anxiety से याद रखेंगे, इसको भी, एन एकसे को, जिसका मतलब होता है, चिंदित होना, और nervous इसका synonym से, और काम का मतलब सांथ, ठीक है, काम होना, क्या सांथ है, anxiety, एन एकसे, डिली हम यूज करते हैं, अब इसको क्या याद करवाँ, next है, apparition, apparition का मतलब होता है, भूत प्रेत, ठीक है, इसको हम याद करेंगे, और partition, apparition, apparition का मतलब होता है, अलग-अलग होना, तो जब आपक आपकी सोल, ठीक है, जब आपकी सोल, आपकी बॉड़ी से, जब आपकी सोल का, यानि जब आपकी आत्मा का, आपकी बॉड़ी से जो है, क्या होता है, पार्टिसन होता है, तो समझो, आप भूत बन गया, याना, जब कोई व्यक्ति मर जाता है, उसका सोल, जो उसका आत्मा नेक्स्ट अप्लाउज असान सा वर्ड है अप्लाउज जो है अप्लाउड से वना है अप्लाउड का मतलब क्या प्रसंसा करना क्या अप्लाउड होकर कि किसी की प्रसंसा करते हो तो अप्लाउज का मतलब हो जाएगा वह वही या पिर प्रसंसा करना अप्रूबल इसका सीननि अप्राइज करना इनफर्म करना कि इसकी कुई ट्रिक नहीं एक एम पने इसको आपको रटना पड़ेगव प्राइज को और हाइट का मतब स्षीपाना होता है अ ले अ कि कि आ तसे कहा शेया होता है ओसे थे सफिन्टंस का मतब मिनद सब्सक्राइब तो में बोटें दिढ़ता द्रिधिधात्मक संटेंस वाग के यानि की उसने जो ध्रिदता से कहा ठीक है कि एसेर्ट का मतलब क्या च्रण याद रखेंगे तब जब आप पढ़ते होगा तो आप पढ़ते होगा तो चाहस फिस नीगेतिव संटेंस पढ़ते होगे जोर देना और अबेंडन का मतलब होता है छोड़ना जो कि इसका अपॉजिट वर्ड है नेक्स्ट है अटेनुएट का मतलब होता है कम जोर होना और इसका जो ट्रिक बनेगा वो बनेगा आटा देखो आटे और एट आटे और एट तो वह आटे की रोटी नहीं खाती ठीक है आटे ना एट आप ध्यान से देखोंगे फिर से में दिखा रहा हूं आटे ना एट एट का मतलब खाने ना ठीक है आटे ना यू एट यू भी यहाँ पर जोड़ लो यू का मतलब तुम अगर तुम आटा नहीं खाते तो समझो तुम कमजोर हो जाओगे आप अगर हमेशा आटा ना यू एट ठीक है आटा ना यू एट अज़र तुम आटा की रोटी नहीं खाते में तो कमजोर हो जाओगे वीकन इसका सिम्नम्स हो जाएगा और स्ट्रॉंग इसका अपोजिट है सकती साली नेक्स्ट है अवाइड अवाइड का मतलब होता है टालना अवाइड इ इस तरह से आप इसको याद रखेंगे इवेड और अवाइड दुन सेम वर्ड है जिसका मतलब होता है क्या तो टाल देना किसी भी चीज को मीट का मतलब मिलना अपजिट वर्ट है इसका मीट चलिए आगे देखेंगे बेन का मतलब होता है स्राप तो इसको ऐसे याद रख ऐनीया था बाली तो दिख्रीव के बड़े बहाई तो मतंग रिषि ने ऑली को सवा देख करके उसे क्या किय था तो रिस्मुखपरवत से कौन से ता रिस्मुखपरवत था वहाँ पर उनको बेन कर दीदा अने से कि तूम जो है रिसुखपरवत पर नहीं आ सकते तुम रि क्ابक्त मुलंब देना वाली को शारप दिया कि याद हो जाएगा इस तरह से अब तो बेंद अर बून का मतलब वर्दान होता है पर चौन पर बारबर होता है जिसको रजले पहले भी आपको याद करवाया है कि lockdown में लॉकदबान में बारबर की शॉप यानि कि नाई की सॉप बन्ध हो प्राधी निकल गए तो बैरियर का मतलब होता है खुला जगा जो कि इसका पॉजिट है नेक्स्ट ब्योटिफुल ब्योटिफुल का मतलब होता है सुन्दर इजी है असान से आप कर लोगे ब्योटिफुल का हैंसम दिया हुआ है यहाँ पे और अगली का मतलब क्या होता है कुरूप होता है नेक्स्ट हमारा बेनिफीसियल यह भी असान सा वर्ड है बेनिफीसियल क का मतलब होता है लाबदायक होना तो दूध पीना आपके लिए क्या है beneficial है आना तो आप । पिया करो beneficial advantages लाबदायक इसका synonym से और harmful का मतलब होता है हांईकारक जो कि इसका opposite word है नच्ट रिवन का मतलब होता है और इसकी जो है ट्रिक नहीं बनिये बिनाइन रट जाना है बिलकुल फेबर होना अनुकूल होना और बोलता है न तो ऐसे याद गो अगर नहीं भी याद रहे तो ऐसे याद रखो God bless you, ठीक है, bless बोलता है न, God bless you, ठीक है, भगवान तुम्हें खुस रखें तो bless और bliss, ऐसे याद रख लेंगे आप, happiness इसका सुन्यन से और sorrow इसका क्या है तो opposite word है, next है, bountiful, bountiful का मतलब होता है, प्रचूर मात्रा में, यह भी आसान सा word है, आपको बताया था मैंने, plentiful, bountiful, तो यह सब क्या है, जिसका मतलब होता है, प्रचूर मात्रा में, बहुत जादा amount में, generous, पहले भी आया हुआ है, generous का मतलब है, बहुत बड़े amount में, और me eager, पहले भी याद करवाया है, आपको कि अगर-मगर वही करता है, जिसके पास किसी चीज की कमी होती है, तो यह इसका antonym से, next है, brittle, brittle का मतलब होता है, भंगूर, नाजुक, जो आसानी से तूट जाए, तो यह ऐसे याद करेंगी, बड़ी थी, यह बादाम पट्टी लेकिन तिल्ली कितरह तूट गई, यह बादाम पट्टी आपने खाई होगी, बड़ी वाली, तो उसको जो आप तोड़ते होगे, तो अराम से तूट जाती है, तो बड़ी थी, पर तिल्ली कितरह तूट गई, तो क्या थी, भंगूर थी, फ्रेजाइल थी, तो क्यालस का मतलब होता है, कठोर, और क्यालस को ऐसे याद करेंगे, खलास, ठीक है, क्यालस साउंड्स खलास, दो तरीके बताऊंगा मैं, पहले आप ऐसे याद करेंगे, कलास, खलास, ठीक है, कलास, खलास, तो वो हर किसी को खलास करने की सोचती है, क्योंकि इंसेंसिटिव ह अगर कोई वेक्ति हर किसी को खलास करने की मारने की मारने के बारे में सोचेगा तो समझो वो insensitive है तो insensitive इसका sentence हो जाएगा या फिर दूसरी दूसरा तरीका ऐसे देखेंगे call और अस ठीक है call और अस तो उसने हमें उसने हमें call करके हमारा हालचाल भी नहीं लिया कितना इंसेंसिटिव है वो ठीक है उसने हमें call करके हालचाल भी नहीं लिया हमारा तो insensitive है वो तभी तो नहीं लिया इसका अपोजित हो जाएगा caring यानि कि परवाह करने वाला नेस्ट है कैम फ्लास का मतलब होता है छुपा देना तो चैनल को आर्मी लोगों के लिए ज्यादा यूज होता है क्योंकि यूँक्त नहीं चलता उपर से दुस्मनों को कि यहां पर कोई इंसान भी है फिर कोई आदमी भी लेटा हुआ है या फिर शुपा हुआ है तो इसे कह याद कि नीचे लेग अगर आ जाओगे तो आप छुप जाओगे आपको कोई देखेगा नहीं तो केम फ्लास का मतलब होता है कम अंडर फ्लैग याद रखना आप इसको छुपा जाना ठीक है छुपा देना डिजगाइज पहले भी हमने याद किया है एडियुम्न एंफ्रेजेज में Leading in disguise हमने याद किया है जिसका मतलब होता है छीपा हुआ वर्दान होना तो यह disguise का मतलब छीपा हुआ और reveal का मतलब होता है दिखाना Next हमारा capable capable का मतलब होता है सक्षम होना तो कहाञे है असानी से आभ याद कलोगे को यह भी अडेप्ट का है समझता होगा वह अपने आपको आपको समझता होगा अपने आपको समझता होगा जेंटलमें इसका सीमिनम से और हमद्ब हमल का मतलब होता है साध्गी पोडर निएइड है चे edogreen, चेगरीन का मतलब होता है स्रमिंधगी नाराजगी याद करेंगा आप इसको चायगिरी से टी चायगिरी तो लड़की ने जब लड़के означ के पैंट पे चाय गिरा दी लड़की ने कभी होता है ऐसा देखा देखी मुह दिखाई होती है तो लड़की जब चाय लेका आती है तो चाय गलती से गिर जाती है क्योंकि लड़किया कापते रहती है फरस्स टाइम होता है तो लड़किया कापती है तो हाथ से चाय गिर जाती है तो ऐसा ही याद रखेंगे कि लड़की ने जब प्लेजर का मतलब खुसी होता है, नेक्स है चेस्टाइज, देखो चेस्टाइज का कोई भी ट्रिक नहीं बना, या फिर निमवानिक नहीं बना, चेस्टाइज का मतलब होता है, सजा देना, क्या करना, सजा देना, ठीक है, अप ब्रेट, इसका अपोजिट वर्ड, स्वारी, अपोजिट वड़ है प्रेज का मतर्व प्रसंशा करना और अब्रेड जोही सिनुनें से हैं, सजा देना, अब्रेड करना नेक्ड है क्रोनिक, क्रोनिक का मतरब होता है दिर्कालन, अस्थाय निजटेट है इसको आप कुरोणा से याद रखेंगे इक कोरोणा भी कैसा था किमारी बिमारी बन गया हमारे का ना कुरोणा पो क्योंकि अस्थाई बिमारी अस्थाई में गया है और इन सीयर मतलब होता है मतलब होता है घुमावदार होना तो असान लाट rivals विता है घौन गोल रा Fenaltro डार्अ बाओट अर एड़न पतर सीधह जो है लुज नेश्ट e Clumsy Clumsy कामत्र इंवत होता है बेढ़ंगा बह। असान तो अधरा बोलते भी एक ओलंची कितना इनंग किलंफल इसके अगरेज्पूल पोजिता है गरिम यह तो क्लमजी का determined unskillful how clumsy अनाढ़ी बेखती नेक्स्ट हमारा कंपेशनration का मतलब दया होता है तो इसको याद करेंगे जा धिया होता है तोसी सा आपको याद रखना है यह भी याद करवाया है हूं आपकोिटी उसके मानने उसको पीटी टी कि आने उसको पीटी और क्या है मुझे उस पर दया आ गई जब उसके माने उसको खूब कूटा खूब पीटी तो मुझे उस पर दया आ गई तो कंपेशन और याद रखेंगे और मीनलिस का मतलब नीज़ता होता है जो कि इसका पोजिटिवट है हम बोलता है न हाव मीन मतलब कितना गटिया देखो आगया कंपेशनेट बिल्कुल वैसे ही याद करेंगी तो मैंने जाद करवाया इसका जो सीनोनियम से वह सिम्पेथेटिक और हर्ट्लेस का मतलब बेरहम यह जिसके अंदर हर्ट ना हो कैसा होगा हो हूर्टलेस होगा नेक्ट है कंसील का मतलब हुता है सील है तो वही है हाईट का मतलब छुपा हुआ न रिवील इसका पोजिट्वर जिसका मतलब होता है प्रकट होना नेक्ट एक अनुमान लगाना इसको भी आप याद कर सकते हैं कंजक्ट से क्योंकि ऐसा वर कोई है यह नहीं conjecture, conjection तो exam में जब conjection से related question आते हैं तो आप क्या करते हो? अनुमान लगाते हो? goes करते हो कि कौन सा answer सही होगा तो conjecture का मतलब guess करना यहीं अनुमान लगाना certainty का मतलब निस्चित होता है next हमारा contrary contrary का मतलब होता है विरोध करना क्या करना? विरोध करना तो याद करेंगे कंट्री से कि जब कंट्री ने जब इंडिया ने अफगानिस्तान का अफगानिस्तान के तरफ help करने के लिए कदम बढ़ाया जब India ने अफगानिस्तान की help करने के लिए कदम बढ़ाया तो सारी countrys जो है क्या हो गए India का पोजिट हो गए कि नहीं तुम आफगानिस्तान की help नहीं कर सकते बस just for remembering हम याद करने के लिए बस ऐसा कर रहे है तो जब अफगानिस्तान के लिए इंडिया ने अपना कदम बढ़ा है कि हेल्प करेंगे अफगानिस्तान की तो सारे कंट्रीज क्या हो गएं तो आपोजिट हो गएं किसके तो इंडिया के वही हो जाएगा अपोजिट और एग्रियेबल का मतलब होता है सहमत होना जिसमें सहास होता है असको हम करेज बोलते हैं और वेलॉर इसका सिननिम्स और कवाड़िक किसका कैञेर ता नेक्स्ट क्राफ्टी क्राफ्टी का मतलब चालाक होता है तो क्राफ्ट से याद रखेंगे क्राफ्ट तो वो लोगों को धोका देने के लिए बहुत तरह के क्राफ्ट यूज करता है तो वही है कनिंग कनिंग इसका क्या है सिरुनेम से कनिंग फॉक्स आपने पढ़ा होगा का मतलब क्या होता है एक करनिग फॉक्स का मतलब 성ag कि तरिके कंपर 210 का मतलब होता है भारी भर कम याने कि बहुत जदा है याद करेंगे कम बरसो से कम कम का मतलब कम और बरसो बरसो का मतलब बरसना तो किसान जब किसान को जब पाने की जरुवत नहीं होती है और जब भी भगवान बारिस करवाते हैं तो क्या बोलता है किसान ये भगवान कम बरसो ये भगवान कम बरसो वरना मेरी पूरी फसल क्या हो जाएगी बेकार हो जाएगी तो कम बर्सों का मतलब भारी भर कम हैवी ना अब कन्विनियंट का मतलब आसान होता है आसान जो किसका अपोजिट वर्ड है नेक्ट करेंट करेंट का मतलब होता है वर्तमान असान सा वर्ड है करेंट अफेर सा पड़ते होगे वर्तमान के बारे में प्रेजंट के बारे में पढ़ते होगे अब पास्ट इसका पोजिट वर्ट है जिसका मतलब होता है अतीत अपना नेक्स्ट वर्ड देखिए यहां से क्या है यहां से जो है वो मैं लाल पिला हरा नहीं कर पाया और नहीं तो यहाँ से काम चला लिए, चली देखें हमारा जो नेक्ट वर्ड है, वह यहां डैबकल डैबकल का मतलब होता है पराजए है, याद करना कैसे है कीवर्ड देखेगा, कि दिमाग से बेकल, देखें है, टीफोर दिमाग याद लिनल भोगा है, अब बेकल तो D4 दिमाग और बेयकल जो दिमाग से क्या होगा बेयकल होगा तो उसकी पराजे निश्चित है वो हारेगा ही है ना उसका डाउनफोल होना निश्चित है डाउनफोल का मतलब होता है नीचे गिरना उसका पतन होना तो जो दिमाग से पैदल होगा, जैसे बहुत सारे आपने पढ़े होगे हिस्टी में, राजा महराजा, जैसे आपने मुगल इंपेरर के बारे में ही पढ़ा होगा, तो जो बाद में जो मुगल इंपेरर हुए, बाहदु सा जफर के पहले थोड़े से जैसे मालो की जहादर स प्रहा वगेरा तो इसलिए इनकी क्या हूई पराजने हुई तो याद हो जाएंगा आपको का मतलब पराजनवन इसके सीनिनन से डाउन वॉल और एंटोमां से सक आंपाका मतलब होता है पतन होना नेक्स्ट वर्ड है हमारा डैबनेयर, डैबनेयर का मतलब होता है आकरसक, दिखना या फिर आकरसक होना, तो देखो इसको याद करेंगे, कि देश, ठीफ करें, D, E से देश याद रखना है, और बॉन्दू, B, O, N, D, H, U याद रखना है, देश बंदू, तो देश बंदू नायर, देश बंदू किसे कहते हैं, चितरंजन्दास को कहते हैं, तो देश बंदू, चितरंजन्दास बड़े ही आकरसक परसनालटी के इंसान थे, कैसे थे, तो बहुत ही आकरसक परसनालटी के इंसान थे, याद हो जाएगा, डैबनेयर का मतलब आकरसक, याद होना चाहि और नहीं तो पहली वारी ट्रिक जो है कि देव और नायरा देव और नायरा जो है बड़े आकर्सक दिखते हैं ऐसे भी आद कर सकते हैं इसके जो सिर्नेम से हो है elegant और cheerless का opposite है निरास होता है next देखेंगगे अगला वट है वो decamp decamp का मतलब होता है भाग जाना decamp means भाग जाना याद करने का तरीका बस ऐसे है camp, camp का मतलब क्या होता है, camping करना, यानि कि वहाँ पे ठहरना लेकिन यहाँ पर कहें कि decamp है, तो camp लगाया था मैंने हिमाले पे मैं जब हिमाले पे चड़ने जा रहा था, Everest पे चड़ने जा रहा था तो मैंने वहाँ पे camp लगाया पर तुफान जैसे ही आया मैं decamp हो गया यानि कि वहाँ से भाग गया अपना camp वगएरा उखाड करके flee का मतलब भाग जाना आपको पता है flee means क्या होता है भाग जाना और remain का मतलब ठहरना होता है जो किसका opposite word है next is deliberately deliberately का मतलब होता है जान बुजकर और ये भी मैंने आपको बहुत बार Yas करवा या है कि deliberately है न वह अपना क्या करतías है daily daily trading rate बढ़हा देता है सबुआ का गोगा क्या करतreet रेट बढ़हा देता है तो deliberately का मतलब क्या हो जाएगा तो जान मुझी का बढ़ा दे ना इंट מאली टीकिस नश्यमृत बनाए STEPHAN से बनाए और इंटेंसिन का मतलब होता है जान बुझ लबाएब जिसका मतलब होता है अनजाने में डेको दिलाइट का भगवान light दे दे और जब light आ जाती थी तो बहुत ज़दा हम खुस हो जाते थे क्योंकि हमें cartoon वगरह देखना होता था तो delight का मतलब प्रसन्न होगा joy, joy का मतलब भी आनन्द होता है और opposite होगा sorrow sorrow का मतलब उदास या फिर दुखी next delusion delusion का मतलब होता है भ्रहम होना illusion से याद रखेंगे illusion का मतलब होता है भ्रहमित हो जाना भ्रहम हो जाना illusion और delusion दोनों same word है same meaning होता है और reality इसका opposite word है जिसका मतलब होता है हकीकत होना असलियत होना next है demented demented का मतलब होता है पागल डिमेंटेंड मिस्क्राहोता है पागल होता है याद करेंगा मैंटल से निया थे करेंगा देखो मैंटल मैंटल मैंटेड मैं यहत Sonny है एडियोग मिंस कर जाएगा इडियोट ológ दिवाइड होना और को आपको मैंने इडियम जी याद करवाया था नल एंड वाइड जिसका मतलब क्या होता है जीरो है ना बिल्कुल खाली तो यह डिवाइड उसी से बना हुआ है डिवाइड का मतलब क्या रखना खाली होना इंपटी इसका शिरणुनम से और फुल फुल जो है इसका आन्टोनेम से जिसका मतलब होता है भरा हुआ तो नल एंड वाइड से याद रखेंगे दे वाइड को दक्ष्थी का मतलब होता है निपुन थी अना अस्किल थी और एड्रोइट को ऐसे याद रखेंगे कि रोहित रोहिसर्टी क्या है तो रोहिसर्टी जो है खतरनाक अस्टंड करवाने में एक्सपोर्ट है आपने खतरों के खिलाडी देखे होंगे उसमें रोहिसर्टी जो है तो खतरनाक अस्टंड करवाने में एक्सपोर्ट है तो देख्टर्टी और इधर एड्रोइटनेस दोनों सेम वर्ड याद कर लेना आप इसी तरीके दे बागे इग्नॉरेंस का मतलब होता है जो अग्यानी हो अपोजिट है इसका इग्नॉरेंस नेक्स्ट है डिजास्टर डिजास्टर का मतलब होता है आपदा ठीक है और सिनुरेंस इसका है मिस्फोर्चन मिस्फोर्चन का मतलब भी होता है आपदा तो डिजास्टर तो असान सा वर्ड है डिजास्टर का मतलब भुकाम पाना सुनामी आना यह सब क्या है डिजास्टर है और सकसेज का मतलब सफल जो है इसका opposite word है जिसका मतलब होता है अवयवहारी next देखें disperge disperge का मतलब होता है छित्रा आ जाना disperge मिन छित्रा आ जाना तो dispersion of light आपने पढ़ा है जब एक light क्या है 7 part कर divide हो जाती है जब हम ऐसे prism से एक light को ऐसे divide करवाते हैं 7 part में divide हो जाती है God be you or में तो इसका हम कहते हैं disperge Lord like और इंट का मतलब होता है Acee का сィनुनयम से जिसका मतलब होता है project हो जाना यहीं भी जत्रा जाना और गैदर tehdirगल का मतलब होता है gathering एक जवर्ड़ा पर dt का मतलब होता है मना करना मन जब हो जानाना लेना dissuade dissuade मैंने आपको याद करवाया था dissuade का मदब रोकना परस्वेड मैंने याद करवाया था आपको राजी करना कि जो add है यानि कि जो actor है वो क्या करते है add करते हैं ताकि हम वो add देख करके अपने पर्स से पैसे निकाल सके या मतलब हमें मनाने का काम करते है फुसलाने का काम करते है तो उसी का आपोजिट क्या है dissuade है ठीक है persuade का dissuade आपोजिट है और इसके जो synonym से वो है courage discourage का मतलब होता है क्या हतोसाहित कर देना रोक देना और persuade इसका opposite word है बाकि जो है divulgence divulgence का मतलब होता है पर्दा फास कर देना क्या कर देना पर्दा फास कर देना ठीक है तो इसके जो है कोई trick नहीं बनी है divulgence की इसको जो है आपको याद रखना है इसका जो synonym से वो है revelation reveal करना और reputation का मतलब होता है इंकार कर देना जो कि इसका opposite word है next हमारा dollful dollful का मतलब होता है दुख भरा dollful means दुख भरा याद करने का तरीका बस ऐसे है कि dolly और full याद रखेंगे dolly और full तो जब घर से लड़की की dolly उठती है जब घर से लड़की की dolly उठती है तो full family जो है रोती है और दुखी होती है देखो यहाँ पर दो word मैंने आपको याद करवाया है तो दो word dolly से मैंने आपको याद करवाया है तो दोनों में confused नहीं होना है जैसे मैंने आपको याद करवाया थे indolent टेके indolent मैंने याद करवाया था जिसका मतलब होता है आलसी होना क्या होना आलसी होना तो हर मा अपने बेटी को कहती है कि तेरी सास का सस्वाल में डोली लगा के रखेगी जो आलसी की तरह पड़ी रहती है तो इन सस्वाल में से याद रखेंगे इन और यहाँ पर क्या है डोली और फुल यानि कि फुल फैमिली रोती है जब डोली विदा होती है लड़की की तो ऐसे और इसके जो सिर्नेम से वह है मौन फुल और अपॉजिट वर्ड है चीर फुल ठीक है याद रखिएगा इसे विंडल ड्विंडल का मतलब होता है घटना इसको ऐसे याद रखो डी वि तो आजकल विंड क्या होते जा रहा है जो हवा है हवा से जो है प्योर नेस यानि कि प्योर क्वाल्टी जो है घटते जा रही है आजकल प्योर विंड तेजी से क्या होती जा रही है डिक्रीज होते जा रही है और पॉलिशन जो है इंक्रीज होते जा रहा है तो डिविंड है यानि कि अच्छी हवा घठते जा रही है कि यानि इसका बढ़ा घठना हो जाएगा और ईंक्रीज जो है इसका पॉजिट वर्ड हो जाएगा जिसका मतलब होता है बढ़ना next elaborate elaborate का मतलब होता है विस्तृत करना तो questions आते थे exam में कि elaborate the answer elaborate the statement यानि कि statement को क्या करो विस्तृत करो बढ़ा करके लिखो तो आसान सा वर्ड है detail इसका सिर्मन से minimal का मतलब होता है कम से कम तो mini सियाद रखेंगे minimal को next एक लोक्वा जहां पर वड़ा है लो क्यू यू इजहां पर भी वड़ा है तो समझना talking की बात होगी लोक्वेंट का मतलब होता है सुवक्ता फ्लुएंट और इन आर्टिकुलेट मैंने आपको आर्टिकुलेट याद करवाया था उसी का पॉजिट है इन क्या है इनकंटर का मतलब होता है सामना करना इनकंटर से याद रखेंगे की कुछ गुंड़े जो है फुलिस Government में यान्टिक आमने सामने होने से मारें कोई भी फिल पुलिस के आमने सामने होता है तब ही जाता है तो उसी को बोलते हैं encounter और faced इसका synonym से और avoid का मतलब होता है टालना बहुत बार हमने देखा एक वर्ट को next ए इंडेवर का मतलब होता है प्रयत्न करना तो देखो क्या है इंड और वार में इसको प्रयत्न करना बहुत ज़्यादा प्रयत्न करने के बाद second world war खतम हुआ इसकॉंस का मतलब होता है छिपना ठीक हाइड होना याद करेंगे ऐसे कि इसकॉंड टेमपल ठीक इसकॉंस से याद खेला करते थे इसकॉंस का मतलब हो जाएगा हमारा क्या तो छिपना नेक्ट है एंथ्विज्म एंथ्विज्म आसान सा वर्ड है जिसका मतलब होता है उत्साही ठीक है उत्साह से भरा हुआ वैक्ती जील इसका जील हो लेदार्जी आपोजिट वेड़ है पहले भी हमनी याद किया है दिन भर लेटा रहता है एक्ट इपीडेमिक आपको वन वर्ड में भी याद करवाया है जिसका मतलब होता है रोग व्यापक रोग ठीक है तोपैंडेमिक से याद रखेंगे कि Corona pandemic रोक के वज़े से हुआ याना जो है क्या है Corona के वज़े से pandemic आया था ना यानि कि worldwide था पूरा पूरे वर्ल्ड में ये Corona हुआ था तो worldwide क्या है ये भीमारी है widespread है पूरा और limited का मतलब होता है सीमित जो कि अपोजिट है इसका नेक्स्ट है epitomy epitomy का मतलब होता है प्रतीक या फिर सारांस ठीक है तो टाइप आप इसको यहाद जहर्ण रखेंग कि example देखो यहाँ पे क्या है नहुक WATS आपको यहाद रखना है आप यह तो होता है तो आप यह तमी अपनी कम क्यों नहीं करते एसे भी आएगा और या फिर दो इसके मीनिंग होते हैं एक तो होता है एक्जाम्पल होना और दूसरा होता है कम करना ठीक है इपिटमी का दो मीनिंग होता है एक होता है कम करना दूसरा होता है एक्जाम्पल देना किसी का तो यह हम ऐसे दोनों को ऐसे याद करेंगे कि आप ये टमी क ताज महल तो यहाद करेंगे जिसका मतलब होता है विस्तारण करना तो वहाँ पर आपको देखना है कि ऑप्सन में क्या है next error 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 Osteric का मतलब हो जाएग गुभ्त या फिर जटल, याद करेंगे हिस्टोरिक से, तिक है कैसे याद करना हमें, हिस्टोरिक से याद करना है कि अभी अभी कई हिस्टोरिक जिनके बारे में हम अभी नहीं जानते हैं उनको अभी घूरना है गुपथ है भूवा भी तो बस ट्रस पहले भी आपको मैंने याद करवा है कि आप जो है अल्टिमेटली हम बोलता है ना eventually देखो इसका सिनोंस भी क्या दिया हुए ultimately दिया हुए eventually, ultimately यानि कि अंतिम में या फिर आखिरकार और initial का मतलब होता है प्रारंभिक next है evidence का मतलब होता है व्यक्त करना, evidence को आप ऐसे याद कर लो कि evidence evidence, evidence, evidence evidence, same लग रहा है तो जजज सहाब ने कहा कि अगर आपके पास कोई evidence है तो उसे क्या कीजिए उसे sow कीजिए उसे क्या कीजिए, evidence कीजिए sow कीजिए उसे, तो evidence का मतलब क्या होता है, sow करना, व्यक्त करना evidence से आपको याद रखना है और conceal इसका opposite word है जिसका मतलब होता है छिपाना और conceal को हम पहले भी याद कर चुके हैं कि seal से आपको याद करना है कि किसी भी चीज़ पर अगर seal मारी हुई है तो समझे छुपी हुई है next है एक्जस पैरेटिंग एक्जस पैरेटिंग का मतलब होता है तंग करने वाला परहसान करने वाला इरिटेट करने वाला और इसकी कोई ट्रिक नहीं बनी है तो इसका जो सिनोनिम से होई frustrating और इसका जो opposite word है वो है soothing यादि परसंद करने वाला तो इसको आप copy पर लिख लेना और रट जाना उसी तरह से exotic जो है exotic का मतलब होता है आसाधारन और इसकी विजो है कोई trick नहीं बनी है जल्दी बाजी में अगर थोड़ी मेहनत करता जादा अगर मैं time देता है इस पर तो बन सकती थी लेकिन इसका नहीं बना तो इसको भी आपको रट लेना है और synonym से इसका strange और opposite वर्ड है वो ordinary है साधारन next है false का मतलब होता है ब्रह्म तो यह false से याद रखेंगे तो जो ब्रह्म होता है वो false होता है जोटा होता है bias इसका synonym से और truth इसका क्या है opposite है जिसका मतलब होता है सच्चाई next है fidelity fidelity का मतलब होता है वफादारी इसको याद करेंगे मैं ऐसे कि फिदा और दिल फिदा और दिल दो पार्ट में डिवाइट करो फिदा और दिल तो उसकी इमानदारी पे मैं तो दिल से फिदा हो गया उसकी इमानदारी पे मैं तो दिल से फिदा हो गया आना तो loyalty असान सा वड़ा लोयल्टी का मतलब होता है वफाधारी ट्रीचरी का मतलब होता है दगाबाजी तगा करने वाला परसन प्रेंडिस का मतलब होता है क्रूर व्यक्ति क्रूर ठीक है तो आप याद रखेंगे इसमें क्या होगा इसमें क्या होगा इसमें क्रूरता होगी और अपॉजिट क्या है अभी तुरंद मैंने याद करवाया है मित्रता पुर्ण नेख्ट एफ फ्राग्रेंस का मतलब होता है सुगंध आसां सा वर्ड है फ्रेग्मेंट फ्राग्रेंस यह सब क्या है जिसका मतलब होता है जो कियाती है खाने वगरा से बदबुदार खाने विए रसको अस्टेंच बोलते हैं नेस्ट एफ फ्रीजिट का मतलब होता है बहुत थंडा फ्रीज से याद रखेंगे कि अगर आप किसी भी चीज को फ्रीज में डाल दोगे तो थंडा हो जाएगा और अपॉजिट वडेस का वाम वाम का मतलब होता है गर्म नेस्ट कि या करती हैं कि फ्रीज परसेंट बोलकर यहां कि ऐसे मिल रही है और उस reimburse से जो है सिननोनिम से सिब्अ मतलब होता है विद्वान और बुद्धि मान टो अब है ने व्यो ज्याद होना आसां सा यह !! गोहिस इन्टलेक्ट इसका सीन्यूम से और डंब का मतलब होता है बहूकूफ हम बोलते है न यूऊर डंब तुम बहुत जब जब क्या भशू बहुत बहुत्य बहुत पॉटम हो buried भीयोकूफ हो बाकी जो है graceful graceful का मतलब गरीमा पूल ग्रेजुवल ग्रेजुवल भी आसान सा वड़ है पहले भी आपको याद करवाया है मैंने ग्रेजुवली से हैना कि ग्रेजुवली वो जो है धीरे-धीरे gradually कम होता चला गया मतलब क्या हुआ धीरे-धीरे कम होता चला गया ऐसे याद करेंगे तो वही हो जाएगा और continuous का जो है वो क्या है सिनुनिम से gradual का और abrupt जो है एका एक होता है तो यह भी मैंने याद करवाए आपको इसी वीडियो में कि अब रूप बदलना अब लोग क्या करते है sudden रूप बदल लेते हैं मेकप की सहाईता से तो abrupt का मतलब होता है एक आए एक next is gruesome gruesome का मतलब होता है कुरूप ठीक है तो गुरूर याद रखेंगे गुरूर सम तो क्या था कि चंद्रमा को चंद्रमा को स्राप मिला था चंद्रमा को क्या मिला था स्राप मिला था कि तुझे बहुत गुरूर है अपनी सुन्दर्ता पर आज से तू क्या हो जाएगा कुरूप हो जाएगा और तब से आप देखी रहे हो चंद्रमा में क्या है दाग है लगता है चंद्रमाँ में तो ग्रूसाम का मत्लब हो जाएगा कि रुप और इसके जो सिनुनिम से याद रखेंगे वह है है का मतलब भी होता है कुरूप और ग्रेसियस अभी तुरंत हमने याद के जिसका मतलब होता है सुन्दर उसके चेहरे पर क्या है ग्रेस है उसके बाद ग्लीबल का मतलब होता है भोला भाला ग्लबल का मतलब होता है क्या भोला भोला भाला इसको याद करेंगे गुली बल्ला ख भोजिट वर्ड जिसका मतलब होता है समझधार होना हमझे हम भी जब समय थाइं तो हमने भी छोड़ दिया गुली बल्ला खेन नेक्स्ट गम्सम का मतलब होता है बुद्ध्धी मानी कि याद करेंगे गम से ठीके रोर्ण से याद करेंगे जो बुद्धिमान वक्ती होते हैं बुद्धिमान इंसान बीती बातों का गम नहीं मनाते हैं या फिर ऐसे याद करेंगे दूसरा ट्रिक जो है कि बुद्धिमान इंसान गलत ऑप्सन नहीं चुनते हैं बुद्धिमान इंसान क्या नहीं करते हैं तो गलत ऑ रखेगा याद करने का तरीका ऐसे है कि गजल गजल से याद रखेंगे कि और खाने पीने के बाद और खाने पीने के बाद गजल की महफिल जमाई गए किसकी महफिल जमाई गए गजल की महफिल जमाई गए और यहाँ पर जो इसका जो सिनोनेम से जैसे इंबाइब इंबाइ ठीक है गजल का मतलब बहुत अधीक पीना भी होता है तो इंबाइब इसका सिर्णिम्स हो जाएगा और श्ट्राफ का मतलब भूखा रहना होता है यह भूखा मलना भूखा हेस्टी असांसा वर्ड हेस्टी का मतलब होता है जल्दी बाजी करना जल्दी बाजी होना हेस्ट कर करना तुए किसका सिनुनियम से और कॉस्स का मतलब होता है सतर्क सावधानी से करना है असान सा वर्ड है हेजिटेशन से बना हुआ है जिसका मतलब होता है है कि चाना पाउस का मतलब होता है अग्रसर जो कि इसका आपॉजिट वर्ड है honest है honest का मतलब होता है इमानदार और इसका जो synonym से वो है upright और इसका opposite जो वर्ड है वो होता है corrupt यानि कि भरस्ता चार यह सब आसान से वर्ड है hospitable hospitable का मतलब होता है सौहाद पुर्ण यानि कि बहुत अच्छे से welcome करना तो hospitality से याद रखेंगे इसको ठीक है hospitality यानि कि इस hotel की बहुत अच्छी hospitality है और congenial जो है इसका सिर्मन से पहले भी हमने याद किया जनेलिया से और route का मतलब assist होता है जो कि इसका क्या है opposite word है next है hostility hostility का मतलब होता है दुस्मनी यह भी हमने याद किया देख रहे हो आप बार बार कितने word repeat हो रहे है तो यह repeatness जो है इसी से हमें फाइदा पहुचता है ताकि बार बार repeat हो तो वह word हमें याद हो जाए क्योंकि वह आपके आखोर के साम कि मेरे दुस्मन मुझे से कहते हैं कि तुम्हारा जो host है ना तिल्ली की तरह उड़ा दूँगा मैं तो host तिल्ली की तरह उड़ा दूँगा है ना ऐसा मेरे दुस्मन मुझे कहते हैं इनमिटी दुस्मन इनमिस याद रखेंगे और friendship का अंतर मित्रता जो कि इसका opposite word है humble humble का opposite है जिसका मतलब होता है घमंडी वक्ति नेक्ट है illuminate illuminate का मतलब होता है उजाला करना इसको आप luminous से याद रखेंगे l-u-m-i-n-a-t-e luminous battery से याद रखेंगे जिसका परचार कौन करते हैं जिसका add जो है सचिन तेंदुल करसर करते हैं यानि कि luminous battery लगाईए और घर को चमकाईए यानि कि उजाला कीजिए तो वही illuminate word है यहाँ पर brighten चमकाना और darken का मतलब अंधेरा करना next है impetuous impetuous का मतलब होता है जल्दी बाजी में तो ऐसे याद करेंगे I am pay two तो मैं pay two हूँ क्योंकि मैं जल्दी जल्दी खाता हूँ और ना चबाने से मेरा पेट क्या हो गया है निकल गया है तो impetuous का मतलब क्या होता है जल्दी बाजी में हैस्टी हैस्टी इसका synonym से और cautious cautious का opposite जिसका मतलब होता है सावधानी से नेस्ट है incapacitate जिसका मतलब होता है और समर्थ होना तो incapacitate से याद रखेंगे capacity का मतलब क्या होता है सामर्थ है और इसका opposite क्या हो गया incapacity यानि कि और समर्थ होना और cripple इसका synonym से और facilitate facilitate का मतलब होता है स्विधा देना इसका opposite word हो जाएगा यह और Sinonim से Creple Next है Incessant Incessant का मतलब होता है निरंतर तो आप ऐसे आप किजाएगा कि Incessant को निरंतर चलने देना Incessant को यानि कि ये जो word है जो हमारी वीडियो चल दिये वोकेब की तो आप बोल सकते हो कि Incessant को सर जो है Continue चलते रहने देना याद हो जाएगा आपको बाकि ट्रिक जो लिखी हुए याद के लिजए ऐसे कि इंसान कंटिन्यू प्रोग्रेस करता जा रहा है और परसेस्टेंट इसका सिनोनिम से और अपोजिट है इंटरमिट्रमिट्रमिट्रमिट्रमिट्रमिट्रमिट्रमिट्रमिट्रमिट्रमिट्रमिट्रमिट्रमिट्रमिट्रमिट्रमिट्रमिट्रमिट्रमिट्रमिट्रमिट्रमिट्रमिट्रमिट्रमिट्रमिट्रमिट्रमिट्रमिट्रमिट्रमिट्रमिट्रमिट्रमिट्रमिट्रम करना बहुत बार हमने याद किया है आल्टर को इल्टर मिन्स चेंज करना लेकिन इन आ्ल्टर लग गया जКन्या अउन मतलब दिससे चैंज नहीं कर सकते है और यह अगला जो यह है इंडीलेबल इंडेबल का आप ignore करेंगे तो जिसे delay नहीं किया जा सकता उसे क्या कहेंगे indelable कहेंगे जिसे delay नहीं किया जा सकता उसे क्या कहेंगे indelable कहेंगे तो वही हो जाएगा और इसका जो synonym से वो है inirisable erase का opposite हो गया जिसको आप हटा नहीं सकते temporary का मतलब होता है temporary अस्थाई ना होना जो कि इसका अपोजिट है यहाँ पर फस्ट वाले में वो हटा देंगे next indict indict का मतलब होता है अभियोग लगाना याद करेंगे इन दिक्कत से तो जब किसी पर चार्ज लगाया जाता है और उसे जेल भेजा जाता है तो उनको जेल में बहुत ज्यादा दिक्कत होती है खेंगे कि case generate ना होने के वज़े से उसे क्या कर दिया गया तो exonerate कर दिया गया next है inevitable inevitable का मतलब होता है अब परिहारे, अटल यानि जिसको आप avoid नहीं कर सकते जो बहुत ज़ादा जरूरी है तो हम ऐसे याद रखेंगे कि in vitamin के tablets को in vitamin E के tablets को आप क्या नहीं कर सकते avoid नहीं कर सकते यह बहुत जरूरी है आपके life के लिए अपने आपकी body के लिए unavoidable है और avoidable इसका opposite हो जाएगा जिसका मतलब होता है परिहारे next है invade invade का मतलब होता है आत्रमन करना तो हम इसको याद करेंगे in भेद से इन भेद यानि के भेद का मतलब होता है secret हिंदी में हिंदी में बोलता है भेद तो विभीसन जी ने रावन के सभी भेद बता दिये विभीसन जी ने रावन के सभी भेद बता दिये इसलिए वानर सेना लंका पर attack कर दिया इसलिए वानर सेना ने पूरी लंका पर क्या कर दी अटैक कर दी तो आकरमन कर दिया इनवेड कर दिया रैविज इसका सिनोनिम से और सरेंडर जिसका मतलब होता है आत्म समर्पन करना next है irrescible irrescible का मतलब होता है चिड़ चिड़ा होना तो इसको ऐसे याद करेंगे e, रसी और बल e, रसी और बल तो जब मैंने कहा रसी जल गई पर बल नहीं गया जब मैंने कहा i का मतलब i याद रखेंगे ठीक है मैं जब मैंने कहा कि रसी जल गई पर बल नहीं गया इतने में ही वो मेरे पर क्या हो गया चिड़ चिड़ा गया मैं इस गुसा हो गया इरिटेट हो गया मेरे से तो इरिटेबल और इमियेबल इसका पॉजिट वड़ है जिसका मतलब होता है सुसील और पहले भी हमने याद किया है फ्रेंड्शिप इमियेबल को next हमारा isolation isolation का मतलब होता है एकांथ तो हमने याद किया है Corona में हमने याद किया इसे मतलब याद किया किया इसे हमने feel किया है isolate किया जाता था लोगों को Corona के टाइम में अलग रखा जाता था तो यह isolation है एकांथ रखना, separate करके रखना separation इसका synonyms हो जाएगा और association होता है group संग जो किसका opposite word है next is just, just का मतलब होता है न्याय, justice से याद रखेंगे, justice से ही बनाए justice जो है, वो just से बनाए तो justice का मतलब न्याय संगत होता है, fair होता है और corrupt इसका opposite word है, जिसका मतलब होता है भरस्ट next, lassitude, lassitude का मतलब होता है थकान, तो याद रखेंगे, lassi थोड़ा tude थोड़ा, today थोड़ा, ना तो लसी थोड़ा, तो पंजाब में कोई guest आता है तो उसे कहते है, थोड़ा लसी पीलो, ना थकान मिट जाएगी क्या मिठ जाएगी थकान मिठ जाएगी थोड़ा लसी पीलो तो लसी ट्यूट का मतलब क्या होता है थकान सलगिस्नेस जिसका सिनोनेम से इसका मतलब भी थकान होता है और एंथ्विज्म का मतलब होता है उत्सा से भरा होना एनर्जी से भरा होना नेस्ट लेविटी लेविट यार, लिव इट, यार, तो जब मैंने अपने friends को अपनी problem बताई तो उसने मेरी बातों को हलके में लिया यानि कि funny way में लिया और कहा leverage यार, लिव इट, यार, लिव इट, यार लिव इट, यार, यार, तो वही हो जाएगा funny, liberty, funny, लूइनि, ग्रेवटी का मतलब होता है घंभीरथा नेक्स्ट लॉजिकल, आसानसा वड़े लॉजिकल का मतलब होता है तर्ग संगत। और र मसेскा इसका सिनोनेम Д मैंसे है क्या गत्ट्राय। कुछ त्याग दिया छोड़ दिया मेल वाल पाइड कहो बैनिनि वालेंट हम ने यद किया कि मेरी बेटी बीनी जो में है बहुत जद भोली है और परोपकारी है और उसी का ए यह पाइडी य출 मेल वालेंट याद करने olie despiteful जो है, despiteful इसका synonym से और kind इसका antonym से है next है meek, meek का मतलब होता है आध्याकारी होना, विनर्म होना तो meek को याद करेंगे छीक से, कि जब मैंने उस पे छीक दिया, फिर भी उसने मुझे कुछ नहीं किया जब मैंने उस पे छीक आ, तो उसने मुझे कुछ नहीं किया, क्योंकि वो क्या है, meek है, विनर्म है तो वो इतना meek है, इतना विनर्म है, कि मैंने उस पे छीक दिया, फिर भी उसने मुझे कुछ नहीं किया Submissive, पहले भी हमने याद किया है कि सब में सही, सब में सही, कौन करता है, जो आग्याकारी होता है, और Assertive का मतलब होता है, हड़दर्मी, पहले भी हमने याद किया है, Assertive का. Next है, Melancholy. Melancholy का मतलब होता है, उदासी, तो इसको ऐसे याद करेंगे, मेला ना चली, ठीक है, मेला नहीं चलिएगा, तो जब बच्पन में हम पापा से पूछते थे, कि मेला नहीं चलिएगा, तो पापा बोलते थे नहीं नहीं चलेंगे, तो हम क्या हो जाते थे? उदास हो एसे याद कर लेंगे और यह पिर दिखो इसका दूसरा ट्रिक है ऐसे देखो याद रखेंगे मिला ठीक है m-e-l-m और चोली एनि की ब्लाउज ठीक है तो आप ऐसे याद करेंगे कि मानलों किसी की बीवी की जो है मतलब लहंगा उसने पहन लिया है और चोली उससे नहीं मिल देए और पार्टी में जाना ही है लेकिन चोली ना मिलने के वाइसे जो है वो पार्टी में नहीं जा पाई तो फिर वो क्या हो गई उधास हो गई तो दोनों ट्रिक्स से आप याद रखेंगे जो भी आपके माइंड में आ जाए एक्जाम में और सौरफुल इसका क्या है स्टिनुनियम से जिसका मतलब होता है उदास और चियर्फुल का मतलब ह somehow जो कि इस आप उड्वर्ट है successor नेक्ट है melodious, melodious को melody से याद रखेंगे, कि melody बहुत ज़्यादा melodious उसका sound, यानि उसका voice है, singer की voice है, बहुत ज़्यादा melodious है, हम melody सुनते रहते हैं tuneful और tuneless का मतलब बेसुरा होते हैं, next है miniature, miniature का मतलब होता है, लग हूँ, छोटा, तो mini से याद रखेंगे miniature, और diminutive जो है इसका synonym से, और large का मतलब इसका बड़ा है, opposite word है, modest, modest भी आसान सा word है, बहुत बार हमने देखा इसको इसी वीडियो में, modest का मतलब विनर्म होता है, और humble इसका synonym से, और opposite word है, when, when का मतलब ह होता है, एहंकारी, next है murder, murder का मतलब होता है, और वैवस्ता, इसको murder से याद रखेंगे, कि नेता जी का murder होने से, पूरे state में और वैवस्ता फ्याल गई, और police को difficulty भी public को handle करने में, तो difficulty भी याद कर लेंगे, जो कि इसका synonym से, और order इसका opposite है, जिसका मतलब होता है, सही करम होना, next, nascent, nascent का मतलब होता है, आरम होना, keyword बनेगा क्या, कि new soul sent, ठीक है, new soul sent to earth, यानि कि जब earth पे कोई new soul, यानि कोई बच्चा आता है, तो उसका भी जीवन का आरम होता है, तो nascent, इसका कोई trick नहीं बन रहता, बस आपको इसी तरह से किसी तरह लेट कर लेना है, मैंने क process कि यहाँ पे, कि new soul sent to earth, nascent, ठीक है, तो याद कर लिदेंगा, बाकि आपको जैसे भी याद हो जाए, budding, budding इसका synonym से, जो bird आता है, फूलों का कली आती है, और withering का मतलब होता है, nest होना, next, nebulous, nebulous का मतलब होता है, धुन्दला, इसको याद करेंगा, आप निम्बू का रस से, कि जब आखों में निम्बू का रस सक चला जाता है, तो धुनला दिखता है, कैसा दिखेगा, जब आखों में किसी के निम्बू का रस चला जाए, तो धुनला ही दिखेगा, हम ऐसे आखों में डालता है, निम्बू का रस, और वेग, वेग हमने पहले भी याद किय कि वो गाड़ी इतने वेग में निकली कि हम उसको असपष्ट देखी नहीं पाएं और क्लियर इसका अपोजिट वर्ड है जिसका मतलब होता है असपष्ट नेक्स्ट है न्यूगेट्री न्यूगेट्री का मतलब होता है निरर्थक तो याद करेंगे नो गैरंटी से नो गैरंटी नो गैरंटी नो गैरंटी नो गैरंटी तो जो निरर्थक चीज होती है जो बेकार चीज होती है जो फुटाइल चीज होती है या फिर जो फूटी चीज होती है उसकी कोई भी गैरंटी नहीं होती याद कर लेंगे ऐसे next is obedient, obedient आसान सा वर्ड जिसका मतलब आग्याकारी होता है लिखते है थे ना हम your obedient people यह पूपिल, your obedient pupil मिन्स आपका आग्याकारी बालक तो वह है devoted, obedient, आग्याकारी सिनोनिम से इसका अडिज, obedient इसका opposite word है next is obvious sequence, obvious sequence का मतलब होता है चापलूस होना, तो इसकी कोई trick नहीं बनिये, इसको आप रट जाना survival इसका सिनोनिम से और oppositor domineering next is ostentation, ostentation का मतलब होता है आडंबर होना, यानि कि दिखावा करना, तैसे याद करेंगे ओ, astent, ओ, astent, तो वो बस astent कर रहा है means क्या कर रहा है, दिखावा कर रहा है, ताकि लोग क्या हो, उससे attract हो, है न, ताकि लोग उससे क्या हो, attract हो, इसलिए वो क्या कर रहा है ostentation कर रहा है, यानि कि astent कर रहा है, वो astent कर रहा है याद हो जाएगा, pump, pump का मतलब दिखावा होता है, आगे हम याद करेंगे पॉंपस को जभी आएगा मेन वर्ड की तरह मोडस्टी का मतलब विनर्म होता है जो कि इसका अपोजिट वर्ड है नेक्स्ट है आउट रेगस आउट रेगस का मतलब होता है सर्मनाग या फिर बहुत ज़्यादा क्रोधित होना तो देखो आर एजी आर एजी यहां पर जी होना चाहिए था आर एजी का मतलब क्या होता है और रेग जो है उसका मतलब होता है गुस्सा होना तो इसी में वर्ड आ रहा है आउट रेगस या करके कोई गलत काम कर देते हैं तो बाद में आपको उसका क्या होता है यानि यानि कि आपको कि अप Brant इसका मतलब होता है विनोत्पुन या फिर खोसी नेक्स्ट है पैंडेमोनियम पैंडेमोनियम का मतलब होता है कोला हाल होना हला होना याज करेंगे जहां पे पांडे और मुनी होते हैं जहां पे पांडे जी और मुनी लोग होते हैं वहाँ पे साउंड आती ही है पूजा विरोधा भास होना पजलिंग होना अलाकि मैंने इसको याद करवा सकता था इसको कि पारा ठीक है पैरा और डॉक्स है तो पैरा कमांडो के जो डॉक्स होते हैं पैरा कमांडो जो होते हैं जो आर्मी होते हैं मिलिट्री होते हैं उनके जो डॉक्स होते हैं क्या होते हैं तो व तो para commando के dogs जो उनकी dogs जो train dog होते हैं वो क्या करते हैं सारा puzzle solve कर देते हैं तो इस तरह से याद रखेंगे paradox के similar puzzle और evidence का मतलब होता है परमान नेक्ट है penitence penitence का मतलब होता है अपसोस करना तो देको repent r शिर्प लगा दो ब्रेजन निसी बिसर्मी याद रखेंगे देखिए यहां पर आपको याद रखेंगे चाहिए आप जोड़ी यह लिए आप समझ के लिए क्या बोलने को सिस्ट कर रहा हूँ बस वहाँ से आप इसको याद कर लेंगे चलेथे नेकर पहनि यूरी का मतलब होता है गरीवी तो याद रखेंगे पेनी पेनी के लिए वो तरस गया पेनी का मतलब होता है सिक्का तो एक एक पेनी के लिए क्या हो गया तरस गया है ना तो गरीब था इसले तो पावर्टी इसका स्रीनियम से और वेल्ड इसका क्या है अपोजिट है और देल को हुआता है संकट ययाद करेंगे इसको ऐसे कि पैर और इल तो उसका पैर इल है यानि उसका पैर क्या हो गया बिमार हो गया क्यों हो मगया है हाथी पाओं होता है एक बीमारी है तो ब्रसंक्ट वाली बात होगी उसके लिए ना क्योंके संक्ट होगी वो चल फिर नहीं पाएगा तो डेंजरिस बात होगी उसके लिए और स्यप्टी का मतलव पर सिरक्षा जो कि इसका पोजिट वर्ट है next is pious, pious का मतलब होता है पवित्र होना, तो इसको याद रखेंगे प्यास से, कि गंगा, जो गंगा रीवर है, जो की बहुत ज़्यदा पवित्र रीवर है, वो हमारी प्यास बुझाती है, मिंस हमें मीठा जल देती है, तो pious का मतलब पवित्र हो जाएगा, religious हो जाएगा, औ इन का मतलब क्या पापी, next है pompous, अभी हमने कुछ दिर पहले option में देखा था, इसको pomp से, कहाँ पर pompous है, पॉंप देखा था, जिसका मतलब होता था, दिखावा करना, याद करेंगे pompous है, वो पो, पॉंपस है ना, पॉंपो, तो traffic में पोपो वही करता है, यानि कि siren वही बजाता है, जो दिखावा करता है कि मेरे पास इतनी महेंगी गाड़ी है, बाकि सबसांती से खड़े रहेंगे, लेकिन जो महेंगी गाड़ी वाला होगा, जो दिखावा करने वाला होगा, वो पो, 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 बजाते रहेगा, तो pompous का मतलब क्या होता है, दिखावा करना, आडंपन पूल बोस्ट फुल है ना बोस्ट फुल का मतलब हवापानी मारना हवापानी देना और हम्बल का मतलब विनर्म जो कि इसका आपोजिट वर्ड है नेक्स्ट है porese, porese का मतब 6 दर्युक्त होता है, छेद होता है, तो यह तो आसान सा वड़ा है है, हमारे भी body में पहलत ज्यादा पोर्स है, तो यह यह permeable इसका synonym नेन से हैं, और opposite है impermeable, यानि कि अभेद्य होना, नेक्स्ट है देखेंगे, praise, praise का मतब तारीप करना होता है, असान सा वड़े प्रसंसा करना, प्रेज करना और कॉंप्लिमेंट देना ये भी असान सा वड़े और एक क्यूज का मतलब आरोपी होना next है हमारा proficient ये भी असान सा word है जिसका मतलब होता है kusal तो इसको आपको professional से याद रखना है या फिर professor से याद रखना है जो कि kusal ही होता है अपने काम में adapt हमने पहले भी याद करवाया depth में वही जाता है जो कि kusal होता है या फिर kusal होने के लिए आपको उसके depth में जाना पड़ेगा कलम जी भी हमने याद किया अनाड़ी वेक्ति होता है next है radiance radiance का मतलब होता है चमक तो radiance से याद रखेंगे radiance कैसा होता है तो चमकीला होता है sparkle होता है dullness इसका opposite word है जिसका मतलब होता है धुनलापन next है rampart rampart का मतलब होता है कीले की दिवार तो याद करेंगे इसको की राम जी की वानर सेना ठीक है राम पार्ट में दो पार्ट में डिवाइट करेंगे और ऐसे याद करेंगे की राम जी की वानर सेना ने रावन के कीले के हर पार्ट पे अटेक कर दिया तो रैंपट का मतलब हो जाएगा कीले की दिवाद पैर पैड़्पै इसका इसनोनिम से अदिच अपोजिट है जिसका मतलब होता है खाई गैस्ट रेसिनल कमता है विसंगत होना र今天 याद रखेंगे आप यहां पर संगत होना चाह्याँ से त्रक संगत और और यह अपोजिट हो गया, इलोजिकल तर्क संगत, देखो क्या हो गया, उल्टा लिख दिया मैंने, उल्टा लिख दिया और टाइप हो जाता है, जब कुछ बोल करके टाइप करो तो उल्टा हो जाता है, यह जो तर्क संगत है, यह उपर होना चाहिए था, रैसनल में होना और illogical मेंुंआ होना चाहे था V संगत इसलिए पिड 예प नदेने का मनदंने करता कि कुछ घ्लतियां होती है उसमें यहां पे क्या हो जाएगा हमारा तर्क संगत हो जाएगा ठीक है पहले वाला में 대स्ट थर्क संगत होता है और e-logical का मतलब होता है v-sangat होना ठीक है तो इसको ध्यान में रखेंगे तो देखें क्या है rational, rational number मतलब तर्व-sangat होना और logical इसका synonym से और e-logical इसका क्या हो जाएगा opposite word हो जाएगए इसका मतलब होता है v-sangat होना थिक है यह हिंदी अप उल्टा लिख दिया गया है नेट रविस का मतलब होता है मोहले न तो रवीज जी से याद रखेंगे आप रवीज जी जो की एक सच्चे पत्रकार है नहीं तो याद रखेंगे कि रवीज जी की सच्ची पत्रकारिता डिक है रवी जी की सची पत्रकारिता मन मोह लेती है तいます तो अन। इसका स्यूनिनिंम से और रिपेल इसका अपोजिट है जिसका मतब होता है फीछहटना किया ने करी रिसीव-जिसे अषान perde-जिसका मतब होता है प्राप्त करना और गेट का मतर्डब पाना प्राप्त करना इसका होना चाहेए आप कोणीट मेंटि भलता है तो में देख लोते हैं क्या होगा रीघड याल नहीं स泛ू सर मुझे लगा और रिपेंट इसका सिर्मिन से जिसका मतलब होता है पश्टावा लेकिन कॉंटेनमेंट का मतलब होता है संतुष्ट होना क्या होना संतुष्ट होना यानि कि मैंने पहले भी आपको याद करवा है कि आप मेरे कॉंटेंट से क्या हो संतुष्ट हो तो content, content, contentment यहां पर contentment आगे हैं इसलिए confused हो गया, content और comment तो याद रखी गए इस तरह से जिसका मतलब होता है संतोस्ट, next word है हमारा remember, remember का मतलब होता है, याद रखना और recall इसका synonym से और forget है भूल जाना, next हमारा remorse, remorse का मतलब होता है अपसोस करना, और more से याद रखेंगे इसको more जाना, तो मरने के बाद सब अफसोस करते हैं, मरने के बाद सब अफसोस जताते हैं कि अच्छा आदमी था चला गया, है ना, तो remorse का मतलब होता है, regret करना, और indifference का मतलब होता है उदा सीनता, जो कि इसका opposite word है, next है resolute, resolute का जो है कोई trick नहीं बना, dread होता है इसका मतलब, determine इसका सिननेम से और agreeable इसका opposite word है, जिसका मतलब होता है स्विकार रेड, next है retain, retain का मतलब होता है, बनाए रखना, और maintain करना, maintain रखना तो retain, maintain, दोलों सेम वर्ड है, retain और maintain, release का मतलब मुक्त करना होता है, जो कि इसका opposite word है, next है revel, revel का मतलब होता ह है आनंद लेना और खुस होना हैपी होना और इसका सिरुनिम से वह है मेक मेरी और अपोजिट वर्ड है मौन मौन हमने अभी तुरंत याद किया तो रेवल याद रखेंगे रेवल का मतलब क्या आनंद लेना देखते हैं अपना अगला वर्ड हमारा जो नेक्स्ट वर्ड है वह है रॉबस्ट रॉबस्ट का मतलब होता है मजबूत होना बहुत ज़्याद मजबूत होना उसको हम रॉबस्ट कहते हैं याद करने का तरीका इसका ऐसे है कि रॉबोट से आप याद करेंगे तो रॉबोट कैसा होता है तो रॉबोट बहुत ज़्याद मजबूत होता है strong होता है Robust होता है healthy होता है तो robot जो कि बहुत ज़ाद क्या होता है strong होता है तो healthy से याद रखेंगे इसको और feeble, पहले भी मैंने आपको याद करवाया है feeble, यानि कि fever होने से जो है वो क्या हो गया, बिलकुल कमजोर हो गया याद रखेंगे, robust का मतलब मजबूत होना, है न, उसके बाद second word है, वो है, sangwin, sangwin का मतलब होता है, आसावादी, याद करने का तरीका आपको है, कि sang और win, win का मतलब जीतना, और sang का मतलब साथ होता है, तो माधव, माधव का मंदब क्रिश्न भगवान के उलेख की जा रही है आपे माधव मुझे आसा है कि आप मेरे साथ अगर है तो युद्ध जो है कौन जीतोगा मैं ही जीतोगा अगर माधव आप अगर मेरे साथ है तो युद्ध मैं ही जितूँगा ऐसे मुझे आसा है क्योंकि जिधर आप रहेंगे मतलब जिधर सच्चाई होगी जिधर जीत होगी तो सैंग्विन का मतलब आसावादी बायंट इसका सिनोनिम से और होपलिस का मतलब होता है निरासा जनक जो कि इसका अपोजिट वर्ड है मतलब निरासा वादी नेक्स्ट एसकेर्स एसकेर्स का मतलब होता है कमी होना एसकेर्सिटी से ये वर्ड बना है असान सा वर्ड है एसकेर्सिटी का मतलब कमी ठीक है square का मतलब क्या होता है कमी वही same word है limited और ample का मतलब होता है प्रचूर मात्रा में जो किसका opposite word है to ample मैंने आपको temple से भी याद करवाया था यह भारत में बहुत सरे temples है और मैंने आपको apple से भी याद करवाया था कि भारत में apple की कोई कमी नहीं है next word is siege, siege का मतलब पकड़ना होता है, बंद कर देना होता है, असान सा word है, उसे siege कर दिया गया, siege कर दिया मिंस क्या, बंद कर दिया गया, जकर लिया गया, वह यह पकड़ना, और catch इसका synonym से allusion, allusion का मतलब धीला, धीला छोड़ देना, next है, shrink हो जाना, shrink के भी बहुत सान सा word है, जिसका मतलब होता है, says record जाना, shrink हो गया, तो कोई भी的ie shrink हो गई, मतलब क्या हो गई, छोटी हो गई, shrink हो गई, तो shrink का मतलब कम होना, luminous, dimness, पहले भी मैंने आपको याद करवाया है, कि minus, कोई भी चीज़ अगर minus होगे, d minus, कोई भी चीज़ अगर minus होगे, तो वह कम हो जा इनञे कूरह से हमने याद करना इन्फ है याद करना इसर già colleg जाब नहीं लगती है या फिर हम क्या करते हैं जब जौद्स होते हैं तो लंक! व्लास हमारे सब्वे जया झूद संमन्ने हमारेEd हमारे परोथ और करना मजाक उड़ा आते हैं तो यह हो जाएगा smear next है solicit solicit का मतलब होता है क्या विंती करना, request करना तो आप ऐसे याद करेंगे कि soli, ठीक है जैसे समझो कि आप कहीं पर bus में जा रहे हैं bus में जा रहे हैं और bugle में कोई बैठा हुआ है तो आप उसको बोलेंगे soli क्या यह seat खाली है, मैं यहाँ पर बैठ सकता हूँ तो आप इसको क्या कर रहे हो, request कर रहे हो कि soli, क्या यह seat खाली है मैं यहाँ पर बैठ सकता हूँ तो solicit का मतलब होता है विंती करना, request करना अब prohibit का मतलब होता है मना कर देना, रोक लगाना स्ठीर तो Цतीर कहेंगे तो आपको यार रषने का तरीका ऐसा है क्या थे स्टेशनरी और दुकान जो की एक ही जगह पर होती है और अई कि आज जो है यहाँ पर मोड़ पर है तो कल हो करके कहीं और चली जाएगी या परसो वहीं कहीं और चली जाएगी एक जहाँ पर stable होती है stationary की दुकान क्योंकि उतनी सारी copy किताबे वो बेजता है तो अब वो टेंट में तो बेचेगा नहीं कि आज यहाँ पर लगा लिया कल वहाँ पर वो कोई रूम लेके ही बेचेगा तो रूम जो है एक जगा पर स्थीर होता है तो stationary का मतलब हो जाएगा स्थीर, stable, fixed और moving इसका opposite word है जिसका मतलब होता है गतिमान होना next is sterile, sterile का मतलब होता है बांज, यानि कि एक ऐसे इस्तरी जिसका बच्चा ना होता हो इसको sterile कहेंगे देखेंगे, यहाँ पर इस्तरी लगा हुआ है word, इस्तरी, तो एक बांज इस्तरी आई है मंदिर में भगवान से बालक मांगने एक बांज इस्तरी, यानि कि जो बच्चा ग्रो करने में और समर्थ है वैसे इस्तरी जो आई है भगवान से बालक मांगने याद हो जाएगा sterile, इस्तरी आई है और baron, पहले भी मैंने आपको याद करवा है बिना ran के, तो baron ही होगा ना, सूखा होगा और fertile का मतलब उपजाओ होता है, तो यह तो असान सा वर्ड है fertility, fertile next is strange, असान सा वर्ड है strange का मतलब अजीब होता है, बोलता है na very strange, यानि कि बहुत जाला अजीब हो तुम you are very strange, यानि कि अजीब, abnormal, और familiar का मतलब होता है परिचित होना, जो कि इसका opposite word है next is stretch, stretch का मतलब होता है विस्तार करना, लंबा करना, तो stretching से याद करेंगे, stretchable pant, stretching करना, stretch कर देना, यानि खीच करके expand कर देना, लंबा कर देना, extend कर देना, यह इसके synonym से, और compress, compress का मतलब होता है संचेप कर देना, ठीक है मिन्स छोटा कर देना, जैसे हम भी वीडियो बनात करते हैं, तो क्या करते हैं, जो वीडियो लंबी होती है, उसको compress करके उसको छोटा करते हैं, तो यह हो जाएगा संचेपन करना, next है, sustenance, sustenance भी असान सा वर्ड़ है, sustain से याद रखेंगे आप, जिसका मतलब होता है जीवी का, हम बोलते हैं ना, कि इतने पैसों में हम sustain न भुख मरी, next है swift, swift का मतलब होता है तेज, और swift car से इसको याद रखेंगे, कि swift car जो है, बहुत स्पीड भागती है, swift car कैसी चलती है, तो बहुत ज़्यदा स्पीड में चलती है, next word है, synthetic, synthetic का मतलब होता है, fake या फिर नकली, इसको याद रखेंगे, synthetic fiber से, यानि कि जो कपड बनते हैं, आज कल देखा होगा आपने, वो क्या होता है, synthetic होता है, जो कि नकली है, lab में बनाए होता है, उसी को बोलता है synthetic, और natural का मतलब जैसे cotton का कपास है, cotton के कपरे natural होता है, तो natural का मतलब प्राकिर्टिक और synthetic का मतलब कृत्म, next है tedius, tedius का मतलब होता है, गैर दिल्चस् पी नालो, उसको हम बोलता है tedius, याद करेंगे teddy और us, teddy का मतलब teddy भी है, और us का मतलब हम, तो अब हमें teddy से खेलने में कोई interest नहीं है, अना मतलब क्या है, गैर दिल्चस्पी है हमें, अना हमें क्या है गैर दिल्चस्पी है क्योंकि अब हम बच्चे नहीं रहें, हम बड़ हो गए तो हम जो है टैडी से नहीं खिलते हैं so टैडी अस यानि की गैर दिलकस्प डल इसका सिनोनम से और इंट्रेस्टिंग इसका epoxy है जिसका मतलब होता है दिलकस्पी लेना नेक्स है toxic toxic आसां सावड है toxic कह मतलब होता है हम भोलता है overxic friend टीक है कि हमारे सारे ऐसे तेराल का है टॉक्सिक यानि कि जहरील्य है तो टॉक्सिक का स्वास्ते वर्धक स्वास्तेवर्धक या-ंट करते हैं इसको होता है तरह से याध रखेंगे तो निछ मतलब करते हैं करता है वो गददारी करते हैं ठर्रेस्ट बन करके ठीसीवर का मतलब धोका देने वाला गदार और पैट्रीओट का मतलब होता है देश भगत जो अपने देश से क्या करें प्यार करें! next is trepidation, trepidation का मतलब घबराहाट होता है, इसको आप याद करने है, trepidation को, घबराहाट को, इसकी कोई trick नहीं बनी है, nervous ने से जो है, इसका synonym से, और calm का मतलब सांथ होता है, जो कि इसका opposite word है, next is trivial, trivial का मतलब होता है, मामूली, तो ऐसे जाद करें, इसको दो पार्ट में divide करें, तेरी वाली, trivial, तेरी वाली, तो अरे तेरी वाली तो कुछ नहीं है मेरे के सामने, अरे तेरी वाली तो मेरी वाली के सामने कुछ भी नहीं है, तेरी वाली तो तुक्ष है, मामूली है, तो superficial इसका synonym से, profound होता है, परम प्रा ट्रक का मतलब ट्रक और यू का मतलब तुम और लेंड से लेन याद रखेंगे तो जब ट्रक वाले लेन में गाड़ी नहीं चला कर ट्रक बीच में घुसा देते हैं तो तुम क्या करते हो तुम उनसे लड़ पड़ते हो कि भाईया बीच में जो है तुमने क्यों घुसा दिय है न हम क्या थे हम लाइन में लगे वे तो तुम कहीं से ट्रक लेकर क्या आगए और बीच में घुसा दिये तो ट्रकुलेंट का मतलब क्या हो जाएगा फिर जगड़ा हो जाएगा फेरोसियस यह भी मैंने आपको याद करवाया है चुलूल पांडे वाले वी ट्रक से फेरे वाले दिन चुलूल पांडे क्या हो जाते हैं उग्र हो जाते हैं और जो चुन्नी या कोई भईया होते हैं गेंदा भईया होते हैं उनका गर्दन पुरा मलोड देते हैं दबंग टू में तो एमिनेबल इसका पॉजिट वड़ है जिसका मतलब होता है मिलन सार यह भी हमने याद किया था एमिनेबल फ्रेंड से फ्रेंड है न जो कि am I able to your friend वैसे याद किया था हमने नेक्स्ट है ट्यूमिलेंट ट्यूमिलेंट का मतलब होता है हंगामा करना हल्ला करना याद करेंगे कि तुम उल्टा देखिए इसका जो है मैं लिखना भूल गया कीवर्ड तुम उल्टा ठीक है तुम उल्टा तो एक तो तुमने उल्टा हैना मुझे धक्का मार दिया एक तो तुमने मुझे उल्टा धक्का मार दिया उपर से हंगामा कर रहे हो उपर से उल्टा क्या कर रहे हंगामा कर दियो तो ट्यूमिलेंट का मतलब क्या होता है हंगामा करना अब और का मतलब होता है तीवर इच्छा होना ठीक है क्या होना तो अर्ज अगर मैं हिंदी में ऐसे लिखूं और हिंदी में इसको पढ़ूं तो आसानी से जो है ट्रिक बन जाएगा और हम याद कर सकते हैं कहते हैं मेरी टीवर इच्छा हो रही एख मैं एक साहिरी सुनाओ और उसी तरह से याद करनेंगे और शिर्ण से वह है इंपल्स का मतलब होता है तीवर इच्छा, इंपल्स का मतलब क्या होता है, तीवर इच्छा होता है, और डेटर, डेटर का मतलब रोकना पहले भी हमने याद किया है, डेटर, डेटर का मतलब क्या होता है, रोकना होता है, चलिए आगे देखेंगे, अगला जो वर्ट है हमारा, वह है वेग, वेग का म निकली ऐसे याद रखेंगे कि कार इतने वेग में निकली कि मैं उसका नंबर प्लेट ही नहीं देख पाया मिंस और पस्ट रहे गया प्लेट है तो वेग का मतलब क्या हो जाएगा और पस्ट होना unclear इसका synonym से और clear इसका opposite word है next देखेंगे valiant का मतलब होता है बहादूर होना याद करेंगे इसको बाली से देखेंगे इसको दो पार्ट में डिवाइट करो बाली और अन्त बाली का मतलब मैं रामायनकाल की बात कर रहा हूँ ठीक है यानि जो रामायनकाल में बाली थे तो बा बहुत बहादूर थे यह बात राम जी ने भी कही थी कि बाली जो है क्या है बहुत बहुत बहादूर था राम भगवान ने भी कहा था कि बाली क्या था बहुत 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 है तो वह वैलियंट का मतलब हो जाएगा बहादूर वाली और अन्त से याद रखेंगे तो courageous यानि कि क्या होता है साहसी वेक्ति, cowardly पहले भी हमने देखा है, कायरता, डरपोक, next है vanquist, देखें vanquist का मतलब होता है पराजित करना, तो देखो vanquist को याद कर लो, vanquist का मतलब होता है मिट जाना, तो vanquist होने से अच्छा है, यानि कि vanquist का मतलब से vanquist का पराजित करना, और surrender, surrender का मतलब होता है हार मान लेना, जो किसका opposite है, next है venial, venial का जो है कोई trick नहीं बना, इसको आप लिख लेंगे, कहीं पर note कर लेंगे, और pardonable जो होता है, इसका synonym जिसका मतलब होता है छमा योग्य, और unpardonable का मतलब होता है अच्छम में, जिसको ज याद रखेंगे, विस से याद रखेंगे, तो cruel लोग जो कि जहर ही उगलते हैं, विसस का मतलब होता है अनाथिक, या पर निर्दर्र, निर्दई, तो आप बोलेंगे कि cruel लोग जो होता है, मुह से जहर ही उगलते हैं, ठीक है, मुह से क्या उगलते हैं, जहर ही उगलते है ठीक है तो विसस का मतलब क्या हो जाएगा तो अनैति क्या फिर निर्दाई और कुर्वेल इसका सिनोनिम से और वर्चुआसों का मतलब होता है अनैतिक नेक्ट विंटेज, विंटेज का मतलब होता है प्राचीन, कीवर्ड बनेगा विंटेज वाइन से, ठीके कीवर्ड बनाएगा विंटेज वाइन, आप सर्च किजेगा विंटेज वाइन, तो आएगा आपका, और उसमें दिखाया जाएगा कोई एक ऐसी सराप जो बहुत तो विंटेज वाइन से याद रखेंगे, कि विंटेज वाइन, जो की काफी पुरानी है और क्लासिक भी है, विंटेज वाइन कैसी है, तो काफी पुरानी है और क्लासिक भी है, तो क्लासिक हो जाएगा, और मॉडर्न इसका अपॉजिट हो जाएगा, जिसका मतलब होता है सब्सक्राइब का मतलब हो जाएगा जो सब्सक्राइब को याद रखेंगे विरू से विरू यानि की विरंदर सहवाग तो तो विरंदर सहवाग जो है क्या करते हैं बॉलर्स के लिए क्या हो जाते हैं घातक सावित होते हैं जो जितने पहले देखा और आपने विड्यंदर सहवाग को खेलते हुए है तो वह 10 मैच क्यों कियो है क्योंकि भी पीटते हैं ईपालरों नेक्ट है वालियेशन, वालियेशन का मतलब होता है और सुरक्षित, इसकी भी जो है कोई ट्रिक नहीं बन पाई है, तो इसको भी आप नोट कर लेंगे, ठीक है, लेको क्या है कि जल्दी वाजी में वीडियो अपलोड कर रहा हूं, इस वज़े से जो है, कुछ-कुछ और इतने टाइम में देखे क्या है कि कुछ बोलना और चाह रहा हूं, मुह से और निकल रहा है क्योंकि नीन भी आ रही है, तो अभी जाग करके ही बना रहा हूं वीडियो, तो आप देख सकते हैं टाइमिंग इसकी, तो आप इसको याद कर लेंगे, च्वाइस का मतलब ज बूलने की बिमारी किसे रहती है, तो गजनी को रहती है, और वो क्या रहता है, असुरक्षित रहता है, क्योंकि उसके पीछे जो है, गजनी को नहीं रहती है, मतलब गजनी मुवी के अमीर खान को रहती है, बूलने की बिमारी, और जो गजनी होता है, मेन विलन होता है, उ तो फिर क्या होता है जो अमीर खान उता है उसको असुरक्षित हिर उता है next is wholesome wholesome का मतलब होता है positive तो दि زेखो wholesome 하고 food हमें खाना चाहिए जो खड़े अनाज होते हैं wholesome food होते हैं उन्हें हमें खाना चाहिए वह हमाले lepsych होते हैं ज两 Volks Oreo पास्टिक एसे भी यात कर सकते हो आप और sound, sound का मतलब होता है positive और impure का मतलब असुद होता है जोब teaches का opposite word है इस वीडियो का हमारा last word है वह है एल लास्ट वर्ड है इसके बाद खतम हो जाएगा आपका sign on to L का मतलब होता है क्या चिलना अल को अगर आप well से याद कर ले वैल का मतलब क्या होता है और अगर कोई कुए में गिर जाता है ता देखते के चिलना चिल्लाता है लाते इंगर उसे आकर याद रखेंगे वैल और उसका सिनन्स होता होता है अब विश्पर का मतलब होता है भुनी भुनाना धीरे ध driven बोलना विस्परिंग करना до को कोई भी विस करता है भगवान से तो चिला चिला के थोड़ी करता है धीरे धीरे ही करता है तो यह इसका अपोजिट हो जाएगा ल का तो इस तरह से आपके 434 साइनो एंटो जो है वो कम्प्लीट हो गया और इससे बाहल जो है आपके एक्जाम में नहीं आने वाला आप अगर अगर इसको अच्छे से रट जाएंगे सभी वर्ट्स को तो ठीक है तो देखो अभी रात में जाकर यह वीडियो बना रहा हूं तो आपको क्या करना है जाकर ही जो है इस वीडियो को पूरा कम्प्लीट करना है और आपको खतम कर देना है बिल्कुल कहीं पर भी जो है आप अगले वीडियो में तब तक लिए बाय थैंक्यू धन्यवाद वीडियो देखने के लिए